हेलो जी डब्ल्यू सोल्जर्स, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope कि आप सब मज़े में होंगे और आपकी जो तैयारियां है वो फुल स्विंग के साथ में चल रही होगी, ठीक है। और आपकी तैयारी को और ज़्यादा अच्छा बनाने के लिए हम लोग Crash Course लेके आए थे। अभी हम लोग power system का Crash Course कर रहे थे, जिसके चार चैप्टर हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। आज हम लोग पांचवा चैप्टर डिस्कस करेंगे। आज हम लोग डिस्कस करेंगे cable और transient को। क्लियर है? इससे पहले मेरे को आप बता दीजिए, क्या मैं ऑडिबल और विजिबल हूँ? क्या मेरी आवाज़ आपको प्रॉपर तरीके से आ रही है? लास्ट टाइम में प्रॉब्लम हो रही थी आवाज़ को लेकर, तो आप एक बार बता दीजिए क्या मेरी आवाज़ एग्जैक्टली सही आपको मिल रही है? Am I audible and visible completely? So good evening everyone, very very good evening. तो बाकी लोगों को भी, बच्चों को खबर कर दीजिए कि जो power system की क्लास है वो रिज्यूम हो गई है, ताकि वो लोग भी अपनी क्लासेस को आगे से कंटिन्यू कर पाएँ। <clears throat> देखो बच्चों, आज मैं स्टार्ट करूंगा cable और transient, लेकिन मेरे को पता है मैंने जहां पर छोड़ा था, जब हमने पिछली क्लास के अंदर हमारा कुछ Insulator वाला पार्ट रह गया था, तो पहले हम लोग Insulator वाले पार्ट को कंप्लीट करेंगे, उसके बाद cable पे आएंगे और cable के बाद then we move to the transient. हाँ देखिए, वो एक दिन में दो बार क्लासेस ले लेंगे, उसकी कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्लासेस को हम लोग इंक्रीज़ कर लेंगे। तो आज का हमारा गोल क्या है, आज हम लोग नेक्स्ट थ्री आवर्स के अंदर क्या करने वाले हैं, let me discuss this first thing. पहले मैं Insulator वाले चैप्टर को कंप्लीट करूंगा, वहां पर हमारा स्ट्रिंग एफिशिएंसी वाला पार्ट अभी रह गया था कि स्ट्रिंग एफिशिएंसी क्या होती है और हम लोग स्ट्रिंग एफिशिएंसी को कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं। उसके बाद हम लोग केबल्स पे आएंगे, कितनी तरीके की cable हम लोग यूज़ करते हैं, cable के अंदर ग्रेडिंग कैसे करते हैं ताकि जो पोटेंशियल ग्रेडियंट हो वो Insulator के ऊपर यूनिफॉर्म बन जाए, cable के अंदर इंसुलेशन रेजिस्टेंस कैसे फाइंड आउट करते हैं और हम लोग cable के अंदर कैपेसिटेंस कैसे निकालते हैं उसको डिस्कस करेंगे। कितनी तरीके के लॉसेज हो सकते हैं, लॉसेज को हम लोग कैसे फाइंड आउट करेंगे उसको डिस्कस करेंगे। उसके बाद हम लोग Transient वाले फिनोमिना पर आएंगे कि सिस्टम के अंदर Transient कैसा होता है, ट्रांसमिशन लाइन में Transient के रीज़न क्या हैं और Transient की वजह से जो हमारी वोल्टेज और करंट वेव बनती हैं वो ट्रेवल करती है, ट्रेवल करने के बाद उनका किस तरह रिफ्लेक्शन और रिफ्लेक्शन होता है उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। संडे को क्लास रख रखी है शिवम मैंने, तो एक्चुअली क्या होगा, अगर बीच बीच में क्या करेंगे, मॉर्निंग और इवनिंग दोनों टाइम पे क्लास रख लेंगे, या जो बीच में ऑफ आ रहा था उस पर हम लोग क्लास रख लेंगे। चलिए तैयार हैं आप लोग? तो सबसे पहले मैं Insulator वाले पार्ट को कंप्लीट कर देता हूं। Insulator पार्ट जो मैंने छोड़ा था पहले हम लोग उसको कंप्लीट करेंगे, उसके बाद then we move to the cable. 3 और 4 को मैंने पब्लिक करने के लिए मॉर्निंग में बोल दिया था, पता नहीं अभी तक पब्लिक क्यों नहीं हुआ। मैं एक बार उनको दोबारा रिमाइंड करवा दूंगा कि जो लेक्चर नंबर 3 और 4 को वापस से पब्लिक बना दें, ताकि जो आपका भी छूट गया हो कुछ लोगों का वो भी उसको देख पाएंगे। <clears throat> नहीं नहीं, वो अभी आपको मिल जाएगा, लेक्चर 3 और लेक्चर 4 अभी पब्लिक हो जाएगा, आज नहीं हो पाया तो कल हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है इसके अंदर। देखिए स्ट्रिंग एफिशिएंसी पर आते हैं। मैंने उस टाइम पे थोड़ा बहुत आपको आइडिया दिया था कि स्ट्रिंग एफिशिएंसी क्या होती है। <clears throat> String का मतलब है हम लोग डिस्क Insulator यूज़ करते हैं ट्रांसमिशन लाइन के अंदर। डिस्क Insulator के ऊपर जो होता है वो मेटल की कैप होती है और नीचे की तरफ मेटल की पिन होती है, ठीक है। पिन को कैप के अंदर लगाकर हम उसकी एक स्ट्रिंग बना देते हैं, एक माला टाइप की बना देते हैं, ठीक है। तो उसमें बहुत सारे डिस्क Insulator लगे होते हैं। हर डिस्क को हम लोग 11 केवी की रेटिंग का लेके चलते हैं। 11 11 केवी की रेटिंग का डिस्क होता है ताकि वो यूनिफॉर्म हमारी डिस्क बने। लेकिन क्या होता है कि जो भी Insulator कंडक्टर के पास में है, जो आपका वायर है कंडक्टर के पास में है, उसके अक्रॉस ज़्यादा वोल्टेज मिलता है, और जैसे जैसे हम लोग कंडक्टर से दूर जाते जाएंगे टावर की तरफ, तो डिस्क के अक्रॉस वोल्टेज डिक्रीज होने लगता है। इसका मतलब क्या होता है, जितनी रेटिंग का मैंने डिस्क यूज़ किया हुआ है उस डिस्क की पूरी रेटिंग को मैं यूटिलाइज नहीं कर पा रहा हूँ, यानी मेरी जो डिस्क है वो अंडर यूटिलाइज्ड है। तो आप डिस्क की कितनी रेटिंग को यूज़ कर पा रहे हैं, इसको हम बोलते हैं स्ट्रिंग की एफिशिएंसी। क्लियर है? मतलब आप यहाँ पर एकदम सिंपल सी बात समझना, एक बार दोबारा समझा रहा हूँ आपको। सपोज करिए यहाँ पर हमने 3 डिस्क यूज़ कर रखी है। हर डिस्क के अंदर एक कैपेसिटेंस बनता है मेटल पिन और मेटल कैप के बीच में। इस जगह पर एक कंडक्टर जा रहा है, यहाँ पर कंडक्टर है, ठीक है, कंडक्टर है, ये कंडक्टर जा रहा है। तो इसके अक्रॉस जो वोल्टेज है वी वन, इस, इस Insulator डिस्क के अक्रॉस वोल्टेज वी टू और इस Insulator डिस्क के अक्रॉस है voltage V three. Generally V one, V two, V three equal होने चाहिए, लेकिन इक्वल नहीं होने के पीछे रीजन है कि यहाँ पर एक एक्स्ट्रा कैपेसिटेंस बनता है। रीजन समझिए इस चीज़ को कि ये जो कैपेसिटेंस बनता है क्रॉस आर्म और मेटल जॉइंट के बीच में, इसकी वजह से ये इक्वल नहीं हो पाता। अगर मैंने यहाँ पर सपोज करिए 11 केवी की डिस्क ले रखी है, तो यहाँ पर तो सपोज करिए 11 केवी लग रहा है, लेकिन यहाँ पर 11 केवी नहीं लगकर यहाँ पर सपोज करिए 10 केवी लग रहा है और इसके अक्रॉस आपको 9 केवी मिल रहा है।
जबकि मैंने 11 11 11 यानी 33 केवी की डिस्क यूज कर रखी है। ध्यान रखिए मेरी जो डिस्क की रेटिंग है वो 33 केवी है, 11 केवी, 11 केवी, 11 केवी। तो टोटल कितनी रेटिंग की डिस्क मैंने यूज कर रखी है? 33 केवी की डिस्क मैंने यूज कर रखी है। लेकिन रियल में इसके अक्रॉस वोल्टेज कितना मिल रहा है? वोल्टेज मिल रहा है 11, 9 एंड 10, 11, 9 एंड 10, ठीक है। यानी मेरी 33 केवी की जो डिस्क की रेटिंग है मैं पूरी का पूरा उसको यूटिलाइज नहीं कर पा रहा हूँ, उसको मैं कितना यूटिलाइज कर पा रहा हूँ, इसको हम बोलते हैं string efficiency. Basically string efficiency आपको ये बताती है कि आप उस स्ट्रिंग के अंदर जो भी डिस्क लगी हुई है उसकी रेटिंग को आप कितना परसेंट यूटिलाइज कर पा रहे हैं। समझ में आ रहा है आपको? नहीं नहीं, जो अनहाइड नहीं, मतलब वो बेसिकली वो प्राइवेट हो गए हैं, प्राइवेट से वो पब्लिक हो जाएँगे, वो हो जाएँगे, ठीक है। <clears throat> अब आप समझ गए, पहले आप समझिए स्ट्रिंग एफिशिएंसी का मीनिंग आपको समझ में आ गया कि अगर मैंने 33 केवी की डिस्क की रेटिंग यूज़ कर रखी है, इतनी रेटिंग की डिस्क यूज़ कर रखी है, लेकिन अगर सपोज करिए मेरे को यहाँ पर 30 केवी इसके अक्रॉस मिल रहा है, तो कितना परसेंट मैं इसकी रेटिंग को यूज़ कर पा रहा हूँ वो आपको बताता है स्ट्रिंग एफिशिएंसी। स्ट्रिंग एफिशिएंसी आपको डिग्री ऑफ यूटिलाइजेशन के बारे में बताता है। यहाँ तक क्लियर है? आप ध्यान रखिए, हाँ नो डाउट। देखिए अगर मैं यहाँ पर इसकी बात कर रहा हूँ तो ये आपका फेज है, फेज का वायर है और ये आपका ग्राउंड है, यानी फेज टू न्यूट्रल वोल्टेज की हम लोग बात कर रहे हैं। स्ट्रिंग एफिशिएंसी हम लोग यूज, हम लोग एक टर्म यूज करते हैं पावर Electronics के अंदर भी। वहाँ पर आप क्या करते हैं, बहुत सारे थायरिस्टर को सीरीज में लगाते हैं, जैसे ये सीरीज में लगे हुए हैं, इसको अगर छोड़ दें तो सीरीज में लगे हुए हैं, या बहुत सारे थायरिस्टर को पैरेलल में लगाते हैं। तो हमने बहुत रेटिंग के थायरिस्टर लगा रखे हैं, बट उसकी रेटिंग का हम लोग कितना यूज़ कर पा रहे हैं वो आपको बताता है स्ट्रिंग एफिशिएंसी। यानी string efficiency is nothing but it is the degree of utilization of the rating. मतलब अगर सपोज करिए किसी भी स्ट्रिंग की एफिशिएंसी 90% है, इसका मतलब है मैंने जितनी रेटिंग के डिस्क Insulator यूज़ कर रखे हैं मैं उसकी रेटिंग का खाली 90% ही यूज़ कर पा रहा हूँ। बताइए यहाँ तक क्लियर है? Anuj Sharma good evening. Line to line, line का मतलब दो लाइन के बीच में है। यहाँ पर लाइन एक ये लाइन है, ये आपका ग्राउंड है, क्योंकि ये जो टावर होता है वो ग्राउंड के साथ में कनेक्टेड है। बताइए यहाँ तक क्लियर है? स्ट्रिंग एफिशिएंसी का मीनिंग समझ में आ गया आपको? ठीक है, तो स्ट्रिंग एफिशिएंसी निकालने का मतलब कैसे निकालते हैं? वोल्टेज अक्रॉस स्ट्रिंग, जैसे मैंने आपको बताया था इनके तीनों का अक्रॉस वोल्टेज निकाल लिया, यानी पूरी स्ट्रिंग के अक्रॉस मैंने वोल्टेज निकाल लिया। Voltage across string divide by number of disc multiply by voltage of lower most disc. देखिए आप इस चीज को समझिए, ये 11 है, लोअर मोड डिस्क के अक्रॉस वोल्टेज कितना है 11, इसको मैं 3 से मल्टीप्लाई कर दूंगा मतलब 33, क्योंकि आप हर जगह पर सेम रेटिंग की डिस्क यूज़ कर रहे हैं। यहाँ पर भी 11 केवी की डिस्क यूज़ करोगे, यहाँ पर भी 11 केवी की और यहाँ पर भी 11 केवी की, ठीक है। स्ट्रिंग एफिशिएंसी क्या होती है, जितनी ज़्यादा डिस्क आप यूज़ करते जाएंगे, ठीक है, जितनी ज़्यादा disc number of disc use करते जाएंगे, स्ट्रिंग एफिशिएंसी वहाँ पर कम होती जाएगी। String efficiency decrease if distance between tower and conductor is decrease. मतलब आप यहाँ पर समझिए, अगर ये मेरी स्ट्रिंग है, अगर मैं इसको टावर के पास में ले आऊँगा, टावर से पास में लाने पर क्या हो जाएगा, ये वाला जो कैपेसिटेंस बन रहा है वो कम हो जाएगा, और ये वाला कैपेसिटेंस ही रेस्पॉन्सिबल होता है जिसकी वजह से स्ट्रिंग एफिशिएंसी 100% नहीं होता। मतलब आपको ये समझना है कि ये जो स्ट्रे कैपेसिटेंस बनता है इसकी वजह से ही स्ट्रिंग एफिशिएंसी हमारी 100% नहीं हो पाती। तो अगर आप इसको इसके पास में ले आओगे तो इस कैपेसिटेंस की वैल्यू कम होती जाएगी, इसका मतलब स्ट्रिंग एफिशिएंसी आपकी अच्छी हो सकती है, ठीक है। <clears throat> अब आप यहाँ पर आइए, इस क्वेश्चन को करते हैं। एक Insulator स्ट्रिंग है, 66 केवी की लाइन में लगा हुआ है। 66 केवी का मतलब थ्री फेज के अंदर कभी भी वोल्टेज दी होती है तो हमेशा लाइन वोल्टेज होती है, ये ध्यान रखना। थ्री फेज के अंदर जब भी वोल्टेज दी होती है तो हमेशा लाइन टू लाइन वोल्टेज होती है। अब power system की क्लास तो अभी शायद अप्रैल में जाकर स्टार्ट होगी। नंबर ऑफ डिस्क वोल्ट, हाँ वो मैं अभिषेक में ये चीज़ पहले वाली क्लास में बता चुका हूँ कि कितने वोल्टेज की लाइन में हम लोग कितनी डिस्क यूज़ करते हैं। बेसिकली एक डिस्क की रेटिंग 11 केवी की होती है, तो जितने केवी की लाइन है, जैसे सपोज करिए अगर आप 132 केवी की लाइन की बात कर रहे हैं तो 132 यहाँ पर फेज वोल्टेज होता है, सॉरी लाइन वोल्टेज होता है, तो आप इसको पहले फेज वोल्टेज में कन्वर्ट कर लीजिए। एक डिस्क की रेटिंग 11 केवी है तो आपको इतने नंबर ऑफ डिस्क यूज़ करनी चाहिए, ठीक है। लेकिन ये तो आपका नॉर्मल कंडीशन पर होता है। अब लाइटिंग सर्ज भी आता है, स्विचिंग सर्ज भी आता है, जिसकी वजह से वोल्टेज कभी-कभी इंक्रीज हो जाता है। तो हम यहाँ पर जितना ही डिस्क निकलती है ना, उससे 2-3 डिस्क हम लोग ज़्यादा ही लेकर चलते हैं। <clears throat> हाँ देखिए, हम हमेशा 11 केवी की डिस्क क्यों यूज़ करके चलते हैं, उसके पीछे हमने 11 केवी एक स्टैंडर्ड बना दिया है। स्टैंडर्ड बनाने का मतलब है आप खाली 11 11 केवी की डिस्क को मैन्युफैक्चर कर रहे हैं। अगर आप खाली एक जैसी चीज़ को बहुत ज़्यादा मैन्युफैक्चर करते हैं तो उसकी मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट रिड्यूस हो जाती है। अगर आप अलग-अलग रेटिंग की डिस्क बनाएं, कोई 11 केवी की, कोई 12 केवी की, कोई 13 केवी की, उसके दो डिसएडवांटेज हैं। एक तो क्या होगा, आपकी जो मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट है वो इंक्रीज हो जाएगी, ठीक है।
उसके अलावा दूसरी बात होगी, आपको अलग अलग रेटिंग की डिस्क को अपने स्टोर में रखना पड़ेगा। कि अगर ट्वेल्व केवी की डिस्क खराब हो गई तो आपको ट्वेल्व केवी की डिस्क लगानी है, फोर्टीन केवी की डिस्क खराब हो गई तो फोर्टीन केवी की डिस्क लगानी है। तो बहुत तरीके की डिस्क को आपको स्टोर में लग, रखना पड़ेगा। जबकि अगर आपने स्टैंडर्ड बना दिया है कि मेरे को इलेवन केवी की डिस्क ही लगानी है, तो आप खाली एक तरह की डिस्क बनाएंगे और एक ही तरह की डिस्क को आप स्टोर में लगाओगे, ताकि एक जगह पर ख़त्म होने पर हम लोग उसको ख़राब होने पर उसको लगा दें। नहीं नहीं, सर्ज आज हम लोग डिस्कस करेंगे। अब देखिए जो शंट कैपेसिटेंस बन रहा है बिटवीन मेटल जॉइंट और मेटल वर्क, ये हम बात करें स्ट्रे कोफिशिएंट, स्ट्रे कैपेसिटेंस की, वो टेन परसेंट है कैपेसिटेंस ऑफ ईच डिस्क। जो डिस्क का कैपेसिटेंस का टेन परसेंट स्ट्रे कैपेसिटेंस बन रहा है। आपको वोल्टेज डिस्ट्रीब्यूशन बताना है और स्ट्रिंग एफिशिएंसी बतानी है। मतलब मैं यहाँ पर एक बार ये बना के बता रहा हूँ, फिर आप इसको बत-, करना। देखिए ये चीज़ जो मैंने बताया है, ये मैं टावर को बता रहा हूँ, ये टावर है आपका, ठीक है, जो आपका ग्राउंड पोटेंशियल पर होता है, ये टावर है, ठीक है। क्रॉस आर्म को भी मैंने खाली ऐसे रिप्रेजेंट कर दिया है। आप यहाँ पर कितने यूज, डिस्क यूज़ कर रहे हैं? थ्री डिस्क यूज़ कर रहे हैं। थ्री डिस्क का मतलब आपके पास में तीन कैपेसिटेंस बन रहे हैं, सी, सी और सी। थ्री डिस्क आपने यहाँ पर यूज़ की और यहाँ पर अल्टीमेटली कंडक्टर लगा हुआ है। अब यहाँ पर जो इन बीच में मेटल वर्क और इसके बीच में एक कैपेसिटेंस बन रहा है, जिसकी वजह से स्ट्रिंग एफिशिएंसी हंड्रेड परसेंट नहीं होती। ये कैपेसिटेंस रेस्पॉन्सिबल है स्ट्रिंग एफिशिएंसी को कम करने के लिए। ये इस कैपेसिटेंस का टेन परसेंट है। टेन परसेंट का मतलब सी का टेन परसेंट हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट वन इंटू सी, इसका ten percent zero point one into C. अब आपको क्या बताना है यहाँ पर, इनके अक्रॉस वोल्टेज का डिस्ट्रीब्यूशन कितना होगा। सपोज करिए इसको मैंने यहाँ पर वी वन मान लिया, इसको अगर मैंने वी टू मान लिया, इसको मैंने वी थ्री मान लिया, तो V one, V two, V three की वैल्यू बतानी है। इसके साथ में आपको स्ट्रिंग एफिशिएंसी की वैल्यू भी फाइंड आउट करनी है। जेई वाला जो बैच ध्यान रखिए, जेई एसएससी जेई और एई जेई शायद इस मंथ तक लॉन्च हो जाएगा, ध्यान रखिए। एसएससी जेई वाला चैनल और जो क्लासेज हैं और एई जेई वाली क्लास, वो मोस्ट प्रॉब्ली इस मंथ तक लॉन्च हो जाएगा। मैं आपको बता रहा हूँ, वो मोस्ट प्रॉब्ली इस मंथ तक लॉन्च हो जाएगा। तो आपको आपका जो इंतज़ार है वो अब ख़त्म होने वाला है, अब डरने की बात नहीं। अब आप बहुत अच्छी तरीके से और बहुत कम पैसों में, ध्यान रखिए, एई जेई और एसएससी जेई की तैयारी कर सकते हैं।
बताइए, पहले आप कैलकुलेट करिए फिर मैं कैलकुलेट करता हूँ, क्योंकि ध्यान रखिए ए ई जे ई और एस एस सी जे ई के बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो बहुत दिनों से वेट कर रहे हैं अपने अलग चैनल के लिए। अच्छा, तुम आई आई टी जे ई की बात कर रहे हो क्या? मैं आई आई टी जे ई की ब-, मैं, मैं जे ई और ए ई की बात कर रहा हूँ, जूनियर इंजीनियर और असिस्टेंट इंजीनियर की बात कर रहा हूँ। <clears throat> चलिए बताइए, स्ट्रिंग एफिशिएंसी कितनी होगी? देखिए इसमें मैं Insulator के जो क्वेश्चन होते हैं ना वो सबसे इजी हैं, सबसे इजी ये मान के चलिए। खाली आपको एक चीज़ पे ध्यान में रखना है, कोई फॉर्मूला याद नहीं रखना है, सिर्फ आपको किरचॉफ करंट लॉ लगाना है। किरचॉफ करंट लॉ लगाना आपको याद होना चाहिए। अब देखिए कैपेसिटर के अक्रॉस अगर आपको करंट निकालनी होती है, कैसे निकालते हैं? वी अपॉन कैपेसिटर का रिएक्टेंस, और कैपेसिटर का रिएक्टेंस होता है वन अपॉन जे ओमेगा सी। इसका मतलब कैपेसिटर के अक्रॉस करंट की वैल्यू होती है जे ओमेगा सी वी। ये क्लियर हो गई? जे ओमेगा सी वी कैपेसिटर के अक्रॉस वोल्टेज होता है। सबसे पहले मैं इस जगह की बात कर रहा हूँ। देखिए इस जगह के ऊपर सपोज करिए मैंने इस क-, करंट को मान लिया कैपिटल आई वन, इस करंट को मैं मान रहा हूँ कैपिटल आई टू, और इस करंट को मैं मान रहा हूँ कैपिटल आई थ्री। यहाँ पर करंट को हम स्मॉल आई वन मान लेते हैं और इस करंट को मैं मान लेता हूँ स्मॉल आई टू। ठीक है, अब आप किरचॉफ करंट लॉ जब लगाते हैं इस जगह के ऊपर, ठीक है, तो आई वन की वैल्यू, आई वन यहाँ पर आने वाला करंट है, आई टू कैपिटल आई टू भी जा रहा है और स्मॉल आई वन भी जा रहा है, तो capital I one is equal to capital I two plus small I two. So पहली चीज़ ये हो गई capital I one capital I two plus small I one. यहाँ तक क्लियर है? खाली किरचॉफ करंट लॉ आपने अप्लाई किया हुआ है सबसे लोअर मोस्ट वाले लोड के ऊपर। अब बताइए यहाँ पर वोल्टेज कितना है, इसके अक्रॉस वोल्टेज वी वन है, J omega C V, J omega C into V one, तो ये हो जाएगा J omega C into V one, J omega C into V one. I two बताइए, <clears throat> बताइए यहाँ पर इसके अक्रॉस वोल्टेज वी टू है, तो J omega C into V two, तो ये हो जाएगा J omega C into V two. अब स्मॉल आई वन बताइए, इसके अक्रॉस वोल्टेज बताइए मेरे को, इसके अक्रॉस वोल्टेज आपको कितना मिल रहा है, ये समझ पा रहे हैं इसके अक्रॉस वोल्टेज? देखिए अगर आप नहीं समझ पा रहे तो मैं एक बार ऐसे बना के बता रहा हूँ, आप समझना, खाली मैं इसको बना के बता रहा हूँ आपको।
खाली मैं इसको बना रहा हूँ, ध्यान रखिए। जीरो, इस वाले को मैंने बनाया 0.1 सी को, ठीक है। मेरे को इसके अक्रॉस वोल्टेज फाइंड आउट करना है, मतलब अभी समझ लेना मैं यहाँ पर कुछ नहीं बना रहा, मेरे को खाली इनके अक्रॉस वोल्टेज निकालना है, ये और इसके अक्रॉस वोल्टेज। अब देखिए ये और ये तो आपस में क-, कनेक्टेड है ना, ये तो इसका मतलब इसके अक्रॉस वोल्टेज ये पूरा का पूरा वोल्टेज होता है, इसके अक्रॉस वोल्टेज ये पूरा का पूरा वोल्टेज होता है, समझ रहे हैं। ये वोल्टेज, ये पूरा का पूरा वोल्टेज, तो ये वोल्टेज ये वोल्टेज कितना है, ये V two plus V three, दिख रहा है, V two plus V three, तो यहाँ पर ये हो जाएगा V two plus V three, तो ये हो गया जे ओमेगा सी की जगह वहाँ पर किसका कैपेसिटेंस 0.1 सी है, V two plus V three. बताइए यहाँ तक क्लियर है। जे ओमेगा जे ओमेगा आप सब में कैंसिल आउट कर सकते हो, J omega J omega C भी कैंसिल आउट कर दीजिए, जे ओमेगा ये सी यहाँ पर कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहाँ पर फाइनली वैल्यू आएगी वी वन की वैल्यू वी टू प्लस यानी one point one V two plus zero point one V three. ये आपकी पहली इक्वेशन मिल गई, ठीक है। वी वन आपको वी टू और वी थ्री की टर्म में मिल गया है। <clears throat> अब आप क्या करोगे, अब इसके अक्रॉस यहाँ पर आप किरचॉफ करंट लॉ लगा दीजिए इस नोड के ऊपर, तो capital I two is the capital I three plus small I two, ठीक है। तो आपने दूसरी जगह किरचॉफ करंट लॉ लगाया, capital I two is nothing but the capital I three plus small I two, ये दूसरा किरचॉफ करंट लॉ लगा दिया। कैपिटल आई टू अभी निकाला था J omega C into V two, J omega C into V two, capital I three J omega C into V three, देखिए वी थ्री। अब इसके अक्रॉस वोल्टेज बताइए, ये मैंने बताया था ये वाला वोल्टेज ये वोल्टेज इक्वल होता है क्योंकि ये आपस में कनेक्टेड है, ध्यान रखिए। तो ये वी थ्री है, तो J omega zero point one C into V three, J omega zero point one C into V three, J omega C J omega C सब जगह पर कैंसिल आउट हो जाएँगे, तो अल्टीमेटली आ जाएगा V two is nothing but the one point one V three. ये इक्वेशन नंबर टू हो गई। बताइए इस पॉइंट तक सब कुछ क्लियर है?
अब हमें V1, V2, V3 की वैल्यू निकालनी है। हमारे पास में कितने वेरिएबल हैं? We have a three variable, V1, V2, V3, और इक्वेशन है आपके पास में दो ही, लेकिन तीसरी इक्वेशन आपको मिल जाएगी। तीसरी इक्वेशन कैसे मिलेगी? ये आपको पता है कि ये 66 केवी की लाइन है। ये लाइन क्या होती है, हमेशा थ्री फेज में लाइन वोल्टेज ही गिवन होता है। अब ये वोल्टेज बताइए, ये वोल्टेज लाइन वोल्टेज या फेज वोल्टेज है? क्योंकि देखिए ये लाइन है, एक लाइन, और ये आपका न्यूट्रल, न्यूट्रल मतलब ये बेसिकली ग्राउंड है। तो V1 plus V2 plus V3, ये 66 नहीं है, 66 बाई रूट थ्री है एग्जैक्टली। सो तीसरी इक्वेशन हमारे पास मिल जाएगी V1 plus V2 plus V3, it is 66 by root three, क्योंकि ये आपका फेज वोल्टेज है एक लाइन और उसके बीच में। यहाँ पर कभी-कभी लोग बहुत बच्चा गलती कर दिया जाता है, इसको 66 नहीं लेना है। थ्री फेज में कहीं पर भी अगर आपको वोल्टेज दी हुई होती है आप उसको हमेशा लाइन वोल्टेज मानेंगे, लेकिन यहाँ पर ये वोल्टेज मेटल वर्क और कंडक्टर के बीच में आ रहा है तो ये फेज वोल्टेज होगा, तो ये 66 बाई रूट थ्री करनी है। अब तीन इक्वेशन हो गए, तीन वेरिएबल हो गए, अब खाली आपको इनको क्या करना है, सॉल्व करना है, सिर्फ सॉल्व करना है और कुछ नहीं करना है। अब देखिए यहाँ पर we to we three है, we to की वैल्यू अगर मैं यहाँ पर पुट करूँ तो मेरे को वी वन भी वी थ्री की टर्म में आ जाएगा। देखिए V one is equal to one point one into V two, V two की जगह मैंने पुट कर दिया one point one V three, ठीक है, वी टू की जगह मैंने पुट कर दिया one point one V three plus zero point one V three, कितना आ गया one point two one V three plus zero point one V three, तो ये आ जाएगा one point three one V three, ठीक है। वी वन को भी आपने वी थ्री की टर्म में निकाल लिया, वी टू मेरा ऑलरेडी वी थ्री की टर्म में था, अब इनको यूज़ करके आप वी थ्री की वैल्यू निकाल लोगे। अब आप यहाँ पर आ जाइए इस जगह पर, वी वन, वी वन मेरा one point three one V three है, ठीक है, V one, V two, V two है one point one V three plus V three. अब देखिए खाली वी थ्री मिल गया ना आपको, sixty six by root three, sixty six को अगर आप रूट थ्री से डिवाइड करोगे, sixty six by root three, ये आता है thirty eight point one zero. So one point three one plus one point one plus one, ये आ गया three point four one. V three is the thirty eight point one zero five. इससे आप वी थ्री निकाल लीजिए।
कितना आ रहा है? 11.17 वोल्ट। वी थ्री की वैल्यू आई है 11.13 वोल्ट। क्लियर है? <clears throat> वी थ्री की वैल्यू आपने निकाल ली है। वी थ्री की वैल्यू अगर आप यहाँ पर पुट करोगे तो आपको वी वन मिल जाएगा। वी थ्री की वैल्यू अगर आप यहाँ पर पुट करोगे तो आपको वी टू मिल जाएगा। सिंपल सी बात है ना। तो देखिए इक्वेशन नंबर टू से निकाल देता हूँ मैं वी टू। देखिए V two one point one into V three, one point one into V three, V three की वैल्यू पुट कर दीजिए। वी थ्री अभी हमने निकाला है 11.17, ये हो जाएगा 11.17 इंटू 1.1, 12.29। ठीक है, अब वी वन देख लीजिए, वी वन है वी थ्री का 1.31 टाइम, 1.31 इंटू वी थ्री, तो 1.31, 11.17 को आप 1.31 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये आ जाता है 14.63। ठीक है, यहाँ तक सबका क्लियर आया, करेक्ट आया था। अब हमें क्या निकालना है, फाइनली हमें स्ट्रिंग एफिशिएंसी निकालनी थी। And what is the string efficiency? <clears throat> String efficiency मैंने आपको बताया था कि तीनों string V one plus V two plus V three, यानी स्ट्रिंग के अक्रॉस वोल्टेज कितना है, वो है आपका V one plus V two plus V three, V one plus V two plus V three. ठीक है, total number of disc 3 multiply by जो सबसे लोअर मोस्ट यूनिट है उसके अक्रॉस वोल्टेज, उसके अक्रॉस वोल्टेज है वी वन, जो सबसे मैक्सिमम होगा, ध्यान रखिए वी वन सबसे मैक्सिमम होगा। अब वी वन की वैल्यू 14.63, ये 12.29 और वी थ्री हमारा निकला था 11.17, 3 इंटू 14.63। कैलकुलेट करिए कितना आ रहा है ये, 14.63 प्लस 12.29 प्लस 11.17 को अगर मैं डिवाइड करूं 3 इंटू 14.63 से, ये आ जाएगा 0.86।
678, दैट मीन्स 86.78%। ठीक है, इसका मतलब मीनिंग क्या निकल रहा है कि जितनी रेटिंग की मैंने, मतलब मैंने टोटल इतनी रेटिंग के Insulator यूज़ कर रखे होंगे, उसको मैं इतना यूटिलाइज कर पा रहा हूँ। स्ट्रिंग एफिशिएंसी आपको बताती है द डिग्री ऑफ यूटिलाइजेशन। अच्छी बात है तरुण, अगर आपको समझ में आ रहा है, मैं अपनी ओर से पूरी मेहनत करता हूँ, बाकी आपको भी अपनी ओर से थोड़ी मेहनत करनी है। देखिए आप, आप समझिए इस तरह के क्वेश्चन में कहाँ पर गलती होती है, कुछ भी याद नहीं करना है, खाली किरचॉफ करंट लॉ याद करना है। एक तो चीज़ ये आपको ध्यान में रखना है कि कैपेसिटर के अक्रॉस वोल्टेज कितना होता है। दूसरा ये ध्यान में रखना है कि जब भी ये वोल्टेज दिया होगा ये हमेशा लाइन वोल्टेज होगा, और हम ये जो वोल्टेज लेके चलेंगे ये फेज वोल्टेज होगा। ठीक है, <clears throat> एक इनके अक्रॉस वोल्टेज निकालते वक्त ध्यान रखें ये वाला वोल्टेज और ये वोल्टेज, मतलब ये और ये एग्जैक्टली सेम पॉइंट है, तो ये वोल्टेज और ये वोल्टेज सेम है, ये वोल्टेज और ये वोल्टेज आपका सेम है। ये अगर आपको समझ में आ गया, वोल्टेज कंट्रोल भी लेके चलेंगे, ये अगर आपको समझ में आ गया, ध्यान आ, उसकी चिंता मत करो शिवम, अगर कुछ मतलब अगर क्लासेस कम होगी तो हम लोग एक्स्ट्रा ऐड कर लेंगे, तो उसमें कोई चिंता वाली बात नहीं है। ये अगर आपको समझ में आ गया तो आप Insulator के ऊपर पूरे के पूरे क्वेश्चन कर सकते हो, कोई भी इसमें प्रॉब्लम नहीं आएगी। बताइए <clears throat> यहाँ तक क्लियर है? अब हम क्या चाहते हैं कि हम चाहते हैं कि स्ट्रिंग एफिशिएंसी इंप्रूव हो। स्ट्रिंग एफिशिएंसी इंप्रूव क्यों करना चाहते हो? क्योंकि हम चाहते हैं कि जितनी रेटिंग का मैंने यूज़ कर रखा है मैं पूरा का पूरा यूज़ कर पाऊँ। अगर आप पूरा का पूरा यूज़ कर पाओगे तो वो ज़्यादा इकोनॉमिकल होगा ना, क्योंकि मैंने इतनी मेहनत से इतनी रेटिंग की Insulator डिस्क बनाई है, लेकिन आप उसको पूरा का पूरा यूज़ नहीं कर पा रहे हैं, इसलिए आपको ज़्यादा खर्चा करना पड़ रहा है। ठीक है, तो आप उसको कम करना चाहते हो <clears throat> तो आप स्ट्रिंग एफिशिएंसी को कैसे इंप्रूव करोगे? तो पहली चीज़ आपको क्या ध्यान में रखना है कि स्ट्रिंग एफिशिएंसी कम बनाने के लिए कौन रेस्पॉन्सिबल है? ये स्ट्रे कैपेसिटेंस। तो आपको किसी भी तरह इनके इफेक्ट को ख़त्म करना है। ये जो स्ट्रे कैपेसिटेंस बनता है इसके इफेक्ट को आपको किसी तरह कम करना है। अगर आपने इसके इफेक्ट को कम कर दिया तो आप स्ट्रिंग एफिशिएंसी को इम्प्रूव कर दोगे। अब देखिए कैसे कर सकते हैं हम लोग। देखिए स्ट्रे कैपेसिटेंस को आपको कम करना है, क्या करोगे? By increasing the cross arm size but it increase the cost. आप ये जो टावर है इसका क्रॉस आर्म की साइज को इंक्रीज कर दीजिए, ठीक है। इससे क्या हो जाएगा, यहाँ पर जो डिस्क है इनके बीच का डिस्टेंस बहुत ज़्यादा हो जाएगा। डिस्टेंस ज़्यादा होने की वजह का मतलब है ये वाला कैपेसिटेंस रिड्यूस हो जाएगा, सिंपल सी बात है ना।
कैपेसिटेंस किसके प्रोपोर्शनल होता है? एप्सिलॉन ए अपॉन डी। अगर आपने डिस्टेंस की वैल्यू को इंक्रीज कर दिया तो कैपेसिटेंस की वैल्यू कम हो जाएगी। पर उसका डिसएडवांटेज क्या हो गया भाई, आपको क्रॉस आर्म बनाना पड़ेगा बड़ा बड़ा, ठीक है। और क्रॉस आर्म बढ़ाने का मतलब क्या होगा, अल्टीमेटली ये आपकी ट्रांसमिशन लाइन की कॉस्ट को इंक्रीज कर देगा। तो ये जो है ज़्यादा वाइबल नहीं है। थ्योरेटिकल हो सकता है, थ्योरेटिकल एक, अ, ये सॉल्यूशन है, बट ये रीजन में प्रैक्टिकल सॉल्यूशन नहीं है। <clears throat> दूसरा देखिए, ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ है, कैपेसिटेंस ग्रेडिंग में कर दूं। कैपेसिटेंस ग्रेडिंग का मतलब है अभी तक हम लोग क्या कर रहे थे, बिल्कुल एक तरह की डिस्क यूज़ कर रहे थे। आप सेम तरह की डिस्क मत यूज़ करिए, आप अलग-अलग तरह की डिस्क को यूज़ करिए। ग्रेडिंग का मतलब आप सेम नहीं यूज़ कर रहे, अलग-अलग तरह की डिस्क यूज़ कर रहे हैं। अब आप किस तरह डिस्क यूज़ करेंगे कि जो भी कंडक्टर के पास में है उसका कैपेसिटेंस ज़्यादा हो, और जैसे जैसे हम कंडक्टर से दूर जाते जाएंगे उसकी कैपेसिटेंस की वैल्यू कम होती जानी चाहिए। बट ये प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। मतलब आप देखिए, आप क्या चाह रहे हैं, आप समझिए इस चीज़ को। जैसे यहाँ पर ये बन रहा है ना, मैं सपोज करिए तीन कैपेसिटेंस बन रहे हैं, तो अगर ये सी है तो सपोज करिए ये सी पॉइंट, ये 1.1 सी हो, ये 1.2 सी हो, इस तरह मतलब आप चाह रहे हैं कि कैपेसिटेंस सबका सेम नहीं हो। सेम नहीं होने का मतलब है आप जो डिस्क बना रहे हो वो अलग-अलग तरह के बना रहे हो। प्रैक्टिकली क्यों नहीं पॉसिबल है? क्योंकि आपको बहुत अलग-अलग तरह की डिस्क बनानी पड़ेगी, समझ रहे हैं। और अगर आप अलग-अलग तरह की डिस्क को बनाओगे तो उनकी मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट ज़्यादा आती है। आप हमेशा ये सोचिए, जब भी मार्केट में एक नया मोबाइल आता है ना, वो महंगा आता है, कुछ टाइम के बाद उस मोबाइल की कॉस्ट अपने आप रिड्यूस होना स्टार्ट हो जाती है। उसका रीज़न आपको पता है कि जब कोई भी चीज़ मास स्केल में बनती है तो उसकी प्रोडक्शन कॉस्ट कम होने लगती है। बट यहाँ पर आप मास स्केल में नहीं बना रहे हो, क्योंकि आप अलग-अलग वैरायटी के बना रहे हो। इसका मतलब हर तरह की डिस्क कम क्वांटिटी में बनेगी, उनकी प्रोडक्शन कॉस्ट यहाँ पर ज़्यादा हो जाएगी। पहली चीज़ हो गई। दूसरा यार, देखने में भी बढ़िया नहीं लगेगा। आप देख रहे हो ट्रांसमिशन लाइन को, कोई इतनी मोटी डिस्क, कोई इतनी छोटी डिस्क, कोई इतनी बड़ी डिस्क, कोई इतनी छोटी डिस्क, अलग-अलग तरह की डिस्क आपको नज़र आ रही है, तो देखने में भी आपको बढ़िया नहीं दिखती, मतलब एक यूनिफॉर्म नहीं होगा। और जो थर्ड सबसे इम्पोर्टेंट है वो ये है कि ये डिस्क ख़राब भी होती है ना, फ्लैश ओवर से वजह से ख़राब हो जाती है, ये पंचर हो जाती है, ख़राब हो जाती है। ख़राब होने पर क्या होता है, हम इसको निकाल देते हैं, दूसरी डिस्क लगाते हैं। डिस्क Insulator का यही फ़ायदा है कि आपको पूरा घटाने नहीं पड़ता, जो भी डिस्क ख़राब हो गई उसी को हटा के आप दूसरी डिस्क लगा दीजिए। बट अगर आप अलग-अलग तरह की डिस्क यूज़ करोगे तो आपको स्टोर में अलग-अलग तरह की डिस्क रखनी पड़ेगी। सपोज करिए आपने, आपने स्टोर बना रखा है और आपने सी वाली डिस्क रखना भूल के खाली 1.1 सी और 1.2 सी और 1.3 सी वाली डिस्क रख ली है, तो फिर आपको फिर लानी पड़ेगी। लेकिन अगर ये सब एक ही तरह की होगी तो सिर्फ एक तरह की डिस्क आपको रखनी पड़ेगी, ठीक है।
आईफोन भी सस्ता हो जाता है भैया, ये भी आप ध्यान रखिए। टाइम के साथ आप कभी भी देखिए, जब नया आईफोन निकलता है वो महंगा होता है, लेकिन उसके बाद आईफोन अपने आप सस्ता हो जाता है। हाँ, लास्ट के दो वीडियो हो जाएंगे पब्लिक, मैं उनको बोल चुका हूँ, ए, और आज नहीं हो पाए तो हो सकता है कल तक वो हो जाएंगे, ठीक है। ये चीज़ क्लियर हो गई कि प्रैक्टिकली पॉसिबल क्यों नहीं है, लेकिन थ्योरेटिकल अगर हम ध्यान रखें, मतलब ध्यान रखना कैपेसिटेंस ग्रेडिंग का मतलब है कि अलग-अलग कैपेसिटेंस की रिंग यूज़ करना, जो भी ये आपको याद में रखना है, जो कंडक्टर के पास में है उसका कैपेसिटेंस ज़्यादा होना चाहिए। ये क्यों होना चाहिए, ये मैं अभी आपको प्रूफ करके बता रहा हूँ। देखिए सपोज करिए ये मेरा जो स्ट्रे कैपेसिटेंस बन रहा है ये केसी वैल्यू का बन रहा है, ठीक है। मैं यहाँ से स्ट्रिंग को काउंट कर रहा हूँ, डिस्क को काउंट कर रहा हूँ, जो क्रॉस आर्म के पास में वो पहले नंबर वन होगा, फिर नंबर टू होगा, फिर नंबर थ्री होगा, नंबर फोर होगा। इस तरह ये मेरा एन नंबर का डिस्क है, सेकंड नहीं है, ध्यान रखिए ये एन नंबर का है, ये मैंने ये फर्स्ट नंबर है, फर्स्ट के बाद टू थ्री फोर होगा, उसके बाद ये एन नंबर का डिस्क आ गया, ठीक है। एन नंबर के बाद ये एन प्लस वन नंबर का डिस्क हो जाएगा, सिंपल सी बात है ना। वन टू थ्री फोर के बाद एन हो गया, फिर एन प्लस वन हो गया। इधर करंट फ्लो हो रहा है, ये I N plus one current मैंने मान लिया इसके अंदर, इसमें करंट मैं मान रहा हूँ I N, ये करंट I N N वाले के अंदर, एन प्लस वन वाले के अंदर I N plus one. अब आपको ये अलग-अलग कैपेसिटेंस यूज़ करने हैं। जैसे मैंने मान लिया कि इस कैपेसिटेंस की वैल्यू सी एन प्लस वन है और इसकी वैल्यू सी एन है। अब आप अलग-अलग लेके चल रहे हो, अलग-अलग डिस्क यूज़ करके चल रहे हो, ये मैंने मान लिया, ठीक है। अब आपका एम क्या है? आपका एम है कि हर जगह पर हर डिस्क के अक्रॉस यूनिफॉर्म वोल्टेज मिल जाए। क्योंकि अगर यूनिफॉर्म वोल्टेज मिल जाएगा तो मेरी स्ट्रिंग एफिशिएंसी क्या हो जाएगी, हंड्रेड परसेंट हो जाएगी। जैसे V plus V plus V, ये आपका थ्री वी हो गया, total number of disc three, lower most आपके पे वी वन मतलब हंड्रेड परसेंट हो जाएगी। तो सबके अक्रॉस वोल्टेज मेरे को वी बनानी है, इस वजह से मैंने इस कैपेसिटेंस को सी एन प्लस ले लिया, इसको मैंने सी एन प्लस वन ले लिया है, C N plus one C N. अब यहाँ पर आप किरचॉफ करंट लॉ लगा रहे हैं, देखिए जे ओमेगा, ये capacitance C N plus one, voltage है we, clear हो गया। ये वाला करंट, ये करंट और इस करंट के इक्वल होगा। ये वाला करंट देखिए J omega C N, J omega C N, इसके अक्रॉस वोल्टेज वी, ठीक है। यहाँ पर आइए जे ओमेगा के सी, ये वोल्टेज मैंने एन वी क्यों लिखा हुआ है, वन टू थ्री फोर, ये वाला वोल्टेज मैंने आपको बताया था इस वोल्टेज के बराबर होता है, याद है।
ये वाला वोल्टेज इस वोल्टेज के बराबर होता है। और यहाँ से लेकर यहाँ तक कितनी डिस्क है, एन नंबर ऑफ डिस्क है, दो नहीं, दो तो मैंने बना रखे हैं यहाँ पर, बट वन टू थ्री फोर इस तरह ये आपकी डिस्क है, एन नंबर ऑफ डिस्क है, one two three four N disc. तो एक के अक्रॉस वोल्टेज वी है, तो एन डिस्क के अक्रॉस वोल्टेज कितना हो जाएगा, एन इंटू वी, तो ये हो जाएगा एन इंटू वी। अब देखिए इसको जब सॉल्व करोगे तो ये आ रहा है C N plus one C N plus N into K C. N की वैल्यू कोई पुट करिए, ठीक है, वन पुट करोगे तो ये हो जाएगा C two C one plus K थी, यानी जो सी टू की वैल्यू इससे पता लग रहा है जो सी टू है वो सी वन से ज़्यादा है, सी थ्री है वो सी टू से ज़्यादा है, सी फोर है वो सी थ्री से ज़्यादा है। मतलब जो भी कंडक्टर के पास में होना चाहिए उसका कैपेसिटेंस ज़्यादा होना चाहिए। जैसे जैसे दूर जाते जाएँगे कैपेसिटेंस की वैल्यू कम होती जानी चाहिए। क्लियर है? <clears throat> मतलब सपोज करिए अगर ये केसी को आप सो, सोचिए, अगर मैं इस केसी की वैल्यू को 0.1 सी ले लेता हूँ ना, 0.1 सी के, तो यहाँ पर आप देखिए जो सी टू की वैल्यू आएगी वो 1.1 सी आ जाएगी, सी थ्री की वैल्यू सी टू, सी टू का मतलब 1.1 सी, 0.2 सी, यानी हो जाएगा 1.3 सी। ठीक है, बट याद करने की जरूरत नहीं है, फॉर्मूला भी याद करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि देखिए अलग-अलग बुक में मैंने इसको के सी माना है, कुछ बुक इसको के सी मान लेती है, इसको सी मान लेती है, तो कभी कंफ्यूज मत होना कि उस बुक में कुछ अलग तरह का फॉर्मूला दे दिया। यहाँ पर मैंने इसको के सी माना हुआ है, कुछ बुक इसको के सी मान लेते। कुछ भी नहीं किया मैंने, खाली आपने किरचॉफ करंट लॉ अप्लाई किया है। बस ये समझना है कि अगर आपको स्ट्रिंग एफिशिएंसी इंप्रूव करके वोल्टेज डिस्ट्रीब्यूशन को इक्वल बनाना है तो जो भी डिस्क कंडक्टर के पास में है उसका कैपेसिटेंस ज़्यादा होना चाहिए। बट ये सॉल्यूशन खाली प्रैक्टिकल सॉल्यूशन है, <clears throat> थ्योरेटिकल सॉल्यूशन है, प्रैक्टिकल सॉल्यूशन नहीं है। अब बताइए, इससे पहले वाला क्रॉस आर्म को बड़े करने वाला भी प्रैक्टिकल सॉल्यूशन नहीं था, कैपेसिटेंस ग्रेडिंग भी प्रैक्टिकल सॉल्यूशन नहीं है, तो फिर प्रैक्टिकल सॉल्यूशन आखिर है क्या, हम कैसे इसको इक्वल बना सकते हैं? चलिए उससे पहले ही वाला क्वेश्चन करिए आप, ये gate का ही क्वेश्चन है। थ्री फेज फिफ्टी हर्ट्स इलेवन के वी की लाइन है, Insulator स्ट्रिंग है जिसके अंदर दो आइडेंटिकल, आइडेंटिकल है, ध्यान रखिए आइडेंटिकल का है। Self capacitance of the insulator is 5 times of the shunt capacitance, यानी ये वाला कैपेसिटेंस इस कैपेसिटेंस का 5 गुना है। तो ये अगर सी मान लिया तो आपने इसको फाइव सी मान लिया। आपको बताना है इनके अक्रॉस कितना वोल्टेज रहेगा, ई वन ई टू की वैल्यू आपको बतानी है। gate का क्वेश्चन है, बस सिर्फ किरचॉफ करंट लॉ लगाना है। इस जगह पर खाली किरचॉफ करंट लॉ लगा दीजिए और V one plus V two को जो आपकी लाइन है, ये मैंने आपको क्या बताया था, ये वोल्टेज कौन सा वोल्टेज होता है, ये वोल्टेज होता है हमेशा लाइन वोल्टेज, लेकिन यहाँ पर ये लाइन और न्यूट्रल या लाइन और कंडक्टर के बीच का वोल्टेज है जो फेज वोल्टेज है। कहाँ पर लिख दिया मैंने, अच्छा सी थ्री सी टू। चलिए निकालिए कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, ए बी सी और डी। अब देखिए कितनी कम कैलकुलेशन वाला क्वेश्चन आपको gate एग्जाम में पूछा है, खाली एक सिंगल जगह पर आपको किरचॉफ करंट लॉ लगाना है। <clears throat> Sai Tama is saying B is the correct answer. Sajid Hussain मैंने बोल दिया है वो हो जाएँगे, पब्लिक हो जाएँगे, आज हो जाने चाहिए थे, अगर आज नहीं हो पाए तो कल तक हो जाएँगे, ठीक है। 99% केस में वो कल हो जाएँगे। बी सिर्फ सिंगल जगह पर आपको किरचॉफ करंट लॉ अप्लाई करना है, कुछ नहीं करना है। चलिए <clears throat> अगर मैं यहाँ पर इसको कैपिटल आई वन मान लेता हूँ, इस करंट को मैं कैपिटल आई टू मान लेता हूँ, ये वाला करंट मैं मान लेता हूँ स्मॉल आई वन, तो आई वन की value capital I two plus small I one, capital I one की value capital I two plus small I one. I one देखिए J omega five C E one voltage, ठीक है, J omega five C E one voltage. I two J omega five C E two voltage, अब स्मॉल आई वन बताइए, यहाँ पर ये वोल्टेज और ये वोल्टेज सेम होगा और ये वोल्टेज है ई टू, तो जे ओमेगा सी वोल्टेज है E two, J omega C E two, ये भी ई टू था। तो आप जब यहाँ पर इसको सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा five C E one six C E two, ठीक है, यानी ई वन की value six upon five times of E two है। ये इक्वेशन आपको मिल गई। अब आपको पता है कि ओवरऑल जो लाइन है वो इलेवन के वी की लाइन है, तो E one plus E two कितनी है, E one plus E two eleven K V by root two, क्योंकि ये लाइन और न्यूट्रल के बीच का वोल्टेज है, लाइन टू ग्राउंड वोल्टेज है, इलेवन बाई रूट थ्री। इन दोनों को आपको सॉल्व करना है। सॉल्व कैसे करोगे, ई वन की वैल्यू आप यहाँ पर पुट कर दीजिए, ये हो जाएगा six upon five E one E two plus E two, eleven K V है, ध्यान रखिए, तो eleven upon five E two, eleven by root three. Solve करिए, eleven by root three, two point eight eight, E two की value two point eight eight K V आ रही है, मतलब डायरेक्ट अगर देखोगे तो यही आंसर मिल रहेगा। दूसरा आप निकाल लेना, ठीक है, इसमें वैल्यू पुट कर दोगे ई वन मिल जाएगा, E one is six upon five into E two, two point eight eight into six upon five, three point four six. बताइए यहाँ तक क्लियर है? सिंपल सा क्वेश्चन है, GATE एग्जाम में आया हुआ है, मैंने आपको बता दिया कितना इजी तरह का क्वेश्चन GATE एग्जाम में आता है जिसमें सबसे मिनिमम से मिनिमम कैलकुलेशन हो। अब हम आते हैं कि इस, जो हम लोग बात कर रहे थे कि स्ट्रिंग एफिशिएंसी को इम्प्रूव कैसे करें, दो मेथड मैंने बताए थे, बट दोनों के दोनों मेथड प्रैक्टिकल सॉल्यूशन नहीं थे। तो प्रैक्टिकल सॉल्यूशन हम लोग कैसे निकालेंगे, उसको बोलते हैं Static shielding.
ये रियल में हम लोग यूज करते हैं Static shielding. अभी Static shielding क्या होता है इसको समझना एक बार। It use a large metal ring surround the bottom unit. एक जो हमारा कंडक्टर के पास में एक ऐसे रिंग जैसा होता है, ध्यान रखिए, एंड कनेक्टेड टू कंडक्टर। ये लाइन के साथ में कनेक्टेड होता है, एक रिंग की फॉर्म में होता है, जहाँ पर कनेक्ट जब जो बॉटम यूनिट होता है उसके बाद कंडक्टर जा रहा है, वहाँ पर एक रिंग जैसा बना देते हैं, ठीक है। It is also called the guard ring और द ग्रेडिंग रिंग। इसको हम लोग गार्ड रिंग और ग्रेडिंग रिंग भी बोलते हैं। अब ये कैसे स्ट्रिंग एफिशिएंसी को इम्प्रूव करता है, अभी मैंने आपको बताया था कि अगर मैं लोअर मोस्ट यूनिट की कैपेसिटेंस बढ़ा दूं, अगर मैं जो कंडक्टर के पास में है उसकी कैपेसिटेंस में इंक्रीज कर दूं तो आपकी स्ट्रिंग एफिशिएंसी इंक्रीज हो जाती है। तो ग्रेडिंग रिंग यही काम कर रहा है। ग्रेडिंग रिंग क्या कर रहा है, ये इफेक्टिव कैपेसिटेंस को बढ़ा देता है बॉटम वाली यूनिट की जो आपकी कंडक्टर के पास में है। इट इंट्रोड्यूस, ये लास्ट में लाइन ध्यान रखना, ये स्पेशली है, ये बेसिकली क्या करता है, it introduce the capacitance between line, line मतलब transmission line and the different metal joint, ठीक है। जो स्ट्रे कैपेसिटेंस था वो मेटल जॉइंट और क्रॉस आर्म के बीच में कैपेसिटेंस बना रहा था, लेकिन ये लाइन और मेटल जॉइंट के बीच में कैपेसिटेंस को बना रहा है। अब मैं आपको दिखाता हूँ ये कैसा होता है। देखिए ये आपकी वायर दिख रहा है, ये कंडक्टर है, ये आपको कंडक्टर नजर आ रहा है, ये डिस्क है, डिस्क में लोअर मोस्ट डिस्क के पास में एक ऐसा डिस्क रिंग जैसा बन रहा है, दिख रहा है आपको? ये जो रिंग जैसा दिख रहा है आपको, ये जो रिंग सबसे लोअर मोस्ट डिस्क के पास कंडक्टर से लगा हुआ है, ध्यान रखिए कंडक्टर से लगा हुआ है ये, मतलब यहाँ पर करंट फ्लो हो सकता है, कंडक्टर से लगा हुआ है ये, इस तरह का है ये, ठीक है, कंडक्टर के पास में। इसका दूसरा एक और तरीके का होता है, यह ऐसा हो सकता है, देखिए <clears throat> इस तरह का, इस तरह की आर्किंग हॉर्न की फॉर्म में भी ले सकते हैं, इस तरह का भी हो सकता है। अब ये क्या काम कर रहा है जो मैंने आपको बताया था, ये समझना। It introduce the capacitance between line and different metal joint. ये जैसे आपका इनके बीच में, जैसे ये मेरा डिस्क है, ये डिस्क की बात कर रहा हूँ, डिस्क के बीच में मेटल जॉइंट होता है ना, मेटल जॉइंट, मेटल जॉइंट और ये जो लाइन है इसके बीच में कैपेसिटेंस बना रहा है, क्योंकि ये भी मेटल का है बीच वाला, ये भी मेटल का है, और बीच में क्या है, डायलैक्ट्रिक मटेरियल है। आ गया समझ में ये?
Static shielding, static shielding मतलब ग्रेडिंग रिंग या गार्ड रिंग को यूज करके स्ट्रिंग एफिशिएंसी की वैल्यू को इम्प्रूव करना। आ रहा है समझ में? ये इन डिस्क के बीच में एक मेटल है और ये भी आपका मेटल है, तो इन दोनों के बीच में एक कैपेसिटेंस बन रहा है। ये कैपेसिटेंस बनाता है, अगर ये नहीं होता तो ये एक वाला कैपेसिटेंस यहाँ पर नहीं बनता। देखिए अगर आप इसको सिंपल से डायग्राम में देखो तो इस तरह का होगा। अगर ये मैं यहाँ पर नहीं लेता हूँ, सोचिए अगर मैं यहाँ पर नहीं ले रहा हूँ, <clears throat> ये अब तीनों कैपेसिटेंस को समझिएगा। ये वाला कैपेसिटेंस डिस्क का कैपेसिटेंस है, जो आप डिस्क यूज़ कर रहे हैं, डिस्क में एक तरफ मेटल पिन होती है, एक तरफ मेटल कैप होता है, तो मेटल कैप और मेटल पिन के बीच में कैपेसिटेंस बनता है। ये मेरा डिस्क का कैपेसिटेंस है, सिंपल हो गया। अब जहाँ पर जैसे ही आपका ऐसा डिस्क बना होता है, ठीक है, ये आपका ऐसे कैप होता है और यहाँ पर ऐसे पिन बनी होती है, मेटल की बनी होती है। दूसरा वाला मेरा यहाँ से स्टार्ट होता है, वो इसके साथ में कनेक्ट हो जाएगा, ध्यान रखिए इसके साथ कनेक्ट हो जाता है ये, ठीक है। तो ये आपका मेटल का जॉइंट है, इसको हम बोलते हैं मेटल जॉइंट। दो डिस्क के बीच में मेटल कैप और मेटल पिन जहाँ आपस में कनेक्ट होते हैं, ठीक है, मेटल कैप और मेटल पिन जहाँ आपस में कनेक्ट होते हैं उसको हम लोग बोलते हैं, क्या बोलते हैं उसको हम लोग, मेटल जॉइंट। तो मेटल का जॉइंट और क्रॉस आर्म, क्योंकि ये भी मेटल का बना हुआ है, क्रॉस आर्म या जो टावर है ये भी मेटल का बना हो रहा है, इन दोनों के बीच में एयर है, तो एक कैपेसिटेंस बन जाता है, इसको बोलते हैं स्टेटिक स्ट्रे कैपेसिटेंस। ये डिस्क का कैपेसिटेंस है, ये स्ट्रे कैपेसिटेंस है। यहाँ तक तो आपने पढ़ा था। अब यहाँ पर ये एक एक्स्ट्रा कैपेसिटेंस और क्रिएट कर रहा है ये वाला। अब ये सोचिए ये कैसे क्रिएट हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर एक कंडक्टर है, मैंने आपको बताया ना कंडक्टर को ये पास में ले आया है, जैसे ये आप लेके चलना है, ये है ना, ये ये कंडक्टर के साथ में टच है, तो ये आपकी गार्ड रिंग और इनके मेटल जॉइंट के बीच में एक कैपेसिटेंस और बन रहा है। समझ में आ रहा है? गार्ड रिंग और मेटल जॉइंट के बीच में कैपेसिटेंस एक और बन रहा है। तो मेटल जॉइंट और गार्ड रिंग ऐसे ऐसे रिंग जैसा है, ये रिंग जैसा है ना, तो इनके बीच में इसने कैपेसिटेंस और बना दिया, यानी ये लाइन और मेटल जॉइंट के बीच में कैपेसिटेंस बना रहा है। ये आपकी लाइन वाला वोल्टेज है और ये मेटल जॉइंट वाला वोल्टेज है। बताइए यहाँ तक आपको समझ में आया नहीं आया? तीन कैपेसिटेंस, ये डिस्क का कैपेसिटेंस है, स्ट्रे कैपेसिटेंस मेटल जॉइंट और टावर के बीच में ये कैपेसिटेंस बनाया है गार्ड रिंग ने, जो मेटल जॉइंट और लाइन के बीच में, ध्यान रखिए लाइन है, क्योंकि आपका जो ये ऐसा रिंग बन रही है ना, वो रिंग ऐसे ऐसे जा रहा है, रिंग ऐसा रिंग है, तो इसके साथ में का कनेक्टेड रहता है वो।
<laughs> अच्छा, बहुत थोड़ा है बचपन में। उस टाइम में तुम्हें ये पता नहीं होगा ना कि ये कितना इंपॉर्टेंट है। उस टाइम में तुमने कभी सोचा भी नहीं होगा कि ये इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तुमने पत्थर से तोड़ा है उस टाइम पर। ये चीज़ क्लियर है? अब आप सोचिए, एक सेकंड में आपको बता रहा हूँ ये कैसे इंप्रूव करता है, मतलब ये स्ट्रिंग एफिशिएंसी को कैसे बढ़ा सकता है, सो समझना एक बार। देखिए, ये टावर और क्रॉस आर्म को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये डिस्क का कैपेसिटेंस है। सपोज करिए मैंने तीन डिस्क बना लिया ऐसे, ठीक है। अगर सपोज करिए यहाँ पर कैपेसिटेंस नहीं बन रहा होता तो मैंने क्या बता रहा था कि ये कंडक्टर से जो करंट फ्लो होगा सब जगह करंट सेम रहेगा ना, ये करंट इधर भी जाएगा, ये करंट इधर भी जाएगा। तो मैंने बताया था कि कैपेसिटर में जो करंट फ्लो होता है उसकी वैल्यू होती है जे ओमेगा सी वी। तो कैपेसिटर के अक्रॉस जो वोल्टेज होता है वो करंट के प्रोपोर्शनल होता है और कैपेसिटेंस के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। अगर तीनों डिस्क के अंदर करंट की वैल्यू सेम हो और तीनों डिस्क का कैपेसिटेंस भी सेम हो, समझ रहे हैं, अगर तीनों डिस्क में सेम करंट फ्लो रहा हो और तीनों का कैपेसिटेंस भी सेम हो तो तीनों के अक्रॉस वोल्टेज सेम हो जाता। ये आइडियल कंडीशन है, ठीक है। तब अगर तीनों के अक्रॉस वोल्टेज सेम हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, स्ट्रिंग एफिशिएंसी आपको हंड्रेड परसेंट मिलेगी। बट ऐसा क्यों नहीं हो पाता? देखिए, इसके पीछे ये रीज़न है कि यहाँ पर एक ऐसा कैपेसिटेंस बन रहा है जिसको बोलते हैं स्ट्रे कैपेसिटेंस। इसकी वजह से नहीं हो पाता। इसकी वजह से क्यों नहीं हो पाता है? देखिए, क्योंकि ये जो करंट अब आपने यहाँ पर दी है आई, ये यहाँ पर नहीं जा पा रही है, बल्कि इसका कुछ पार्ट यहाँ पर भी यहाँ चला गया और यहाँ पर ये आई टू आ गया। तो आप ये कह सकते हैं कि जो आई टू की वैल्यू है वो I one से कम है, क्योंकि I one I, I one में स्मॉल I one यहाँ पर चली गई तब आपको आई टू मिली। क्लियर है? तो आप ये कह सकते हैं जो आई टू करंट है it is less than I one, और करंट के प्रोपोर्शनल वोल्टेज है, इसका मतलब जो वोल्टेज होगा we to वो we one से कम हो जाएगा। मतलब यहाँ पर जो वोल्टेज आपको मिलेगा V two, it will be less than V one voltage. आ गया? ये चीज़ आपको क्लियर हो गई?
कि इस कैपेसिटेंस की वजह से वोल्टेज का डिस्ट्रीब्यूशन अनइक्वल होता है। ये कैपेसिटेंस आपका मेन कल्प्रिट है जो इस कैपेसिटेंस की वैल्यू को अनइक्वल कर रहा है। क्यों कर रहा है? क्योंकि पूरा का पूरा करंट यहाँ पर नहीं जा पा रहा, बल्कि कुछ करंट इधर भी चला गया, तो आई टू की वैल्यू I one से कम हो गई है। अब सोचिए, अब आपने इसका क्या उपाय किया, आप चीज़ को एक चीज़ को समझना। अब देखिए मैं तीसरे उससे बना रहा हूँ कैपेसिटेंस। <clears throat> अब आपने लाइन, ये जो लाइन है ध्यान रखिए, लाइन और मेटल वर्क के बीच में एक कैपेसिटेंस और बना दिया ग्रेडिंग रिंग को यूज करते हुए, समझना, ग्रेडिंग रिंग को यूज करते हुए। अब सोचिए, लाइन से करंट पहले इधर भी जा रहा था, तो लाइन है ना, तो लाइन से करंट इधर भी जाएगा, करंट इधर भी जाएगा, ठीक है। अब इस जगह पर दो करंट आ रहे हैं, एक ये भी आ रहा है, एक ये भी आ रहा है। अब सपोज करिए ये करंट भी अगर मैं स्मॉल I one के बराबर बना दूँ, सपोज करिए, इसका मतलब ये वाला करंट, ये वाला करंट, मतलब आप सोचिए इसको भी मैंने स्मॉल I one बना दिया, तो इस पर एंटर होने वाला करंट हो गया capital I one plus small I one, यहाँ से जाने वाला करंट हो गया capital I two plus small I one. ये दोनों करंट मैंने सेम कर दिए, क्या हो जाएगा, I one और आई टू सेम हो जाएँगे, इसका मतलब we one और we to यहाँ पर सेम हो जाएँगे, तो वोल्टेज आपने सेम बना दिया। आया इसको, इसके पीछे का फंडा समझ में आ गया आपको? मतलब आप अगर ऐसा एग्जैक्टली बना दें कि ये करंट और ये करंट बिल्कुल सेम हो जाए, तो स्ट्रिंग एफिशिएंसी आपकी एकदम हंड्रेड परसेंट हो जाएगी। नो डाउट बिल्कुल एग्जैक्टली सेम तो नहीं हो सकते, तो स्ट्रिंग एफिशिएंसी हंड्रेड परसेंट नहीं होगी, लेकिन पहले से थोड़ी ज़्यादा बेटर हो जाएगी, पहले से थोड़ी ज़्यादा बेटर हो जाएगी। इसको देखिए, इसको मैं एक तरह से और समझा रहा हूँ। अब आप ये सोचिए, इन दो के बीच में ये वाला कैपेसिटेंस है, इन दो के बीच में ये वाला कैपेसिटेंस भी आ गया, तो इस कैपेसिटेंस से आने से यहाँ पर ओवरऑल वैल्यू बढ़ गई ना, क्योंकि ये C प्लस ये C हो जाएगा। दो कैपेसिटेंस अगर पैरेलल में कनेक्टेड हों तो वो ऐड हो जाते हैं, तो रियल में इसका इफेक्टिव कैपेसिटेंस बढ़ गया, इसका सपोज ये इसका इफेक्टिव कैपेसिटेंस बढ़ गया क्योंकि अब इन दोनों का सम ये होगा। और अगर लाइन के पास ज़्यादा कैपेसिटेंस वैल्यू का डिस्क है, इसका मतलब स्ट्रिंग एफिशिएंसी पहले से ज़्यादा होती है। Hello Sameer, how are you? बताइए, यहाँ तक किसी का कोई डाउट है? <clears throat> इस पॉइंट तक किसी को डाउट है? दो तरीके से समझा दिया, या तो ये लोअर मोस्ट यूनिट का इफेक्टिव कैपेसिटेंस को इंक्रीज कर रहा है, या आप इसको ऐसे समझ सकते हैं कि करंट अगर सेम होने से, करंट अगर सेम हो जाएगा तो ये करंट दोनों सेम हो जाएगी, तो इनके अक्रॉस वोल्टेज की वैल्यू सेम हो जाएगी। वो लेक्चर पब्लिक हो जाएगा आज या कल के अंदर, उसकी चिंता मत करिए, वो पब्लिक हो जाएगा। अब आप यहाँ पर सोचिए, ये देखिए वन टू थ्री फोर, ये मेरा ऐसा यूनिट है। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, unit number one, unit number two, unit number three, ऐसे हम लोग लेके जा रहे हैं, ठीक है। तो ये आपकी एन यूनिट हो गई, वन टू थ्री फोर जाते जा रहे हैं, और ये एन प्लस वन हो गई, ठीक है। इसके अंदर करंट मैंने आई एन प्लस वन मान लिया, एन वाले में मान लिया आई एन, ये वाला जो करंट आपने आई एन डैश मान लिया, और ये वाला करंट अभी मैंने इक्वल नहीं माना है, ध्यान रखिए, इधर मैंने आई एन डैश माना है, इधर मैंने आई एन डबल डैश मान लिया, ठीक है, आई एन डबल डैश मान लिया। ये सब सी वैल्यू का है, ये आपका के सी वैल्यू का है। अब आप इसके ऊपर किरचॉफ करंट लॉ लगाकर कैसे निकाल रहे हैं सोचिएगा। ये तो मैं आपको बता चुका हूँ कैसे ये होती है, ये मैंने आपको बता दिया था कि without grading I N one की वैल्यू आई एन से ज़्यादा होती है, तो V N plus one V N से ज़्यादा होगा। तो हम लोग ग्रेडिंग करते हैं, किसी भी तरह हम लोग आई एन वन को आई एन वन के बराबर बनाने के लिए ट्राई करते हैं। अगर ये हो जाएगा तो दोनों वोल्टेज आपका इक्वल हो जाएगा और स्ट्रिंग एफिशिएंसी ज़्यादा आएगी। इसके लिए क्या करना पड़ेगा, देखिए किरचॉफ करंट लॉ मैंने लगाया I N plus one plus I N double dash. देखिए यहाँ पर ये वाला करंट आ रहा है आई एन, ये I N double dash current आ रहा है, इन दोनों का सम इन दोनों करंट के बराबर होगा। ये करंट है आई एन और ये आई डैश, ये ठीक है, किरचॉफ करंट लॉ। अभी मैंने आपको बताया अगर ये दोनों करंट सेम होंगे तो डिस्क के ऊपर करंट की वैल्यू सेम हो जाएगी। ये अभी मैं आपको बता रहा था कि जितना करंट यहाँ से आ रहा है, ये पूरा का पूरा करंट यहाँ पर चला जाए तो ये करंट और ये वाला करंट इक्वल हो जाएगा, अगर ये और ये करंट इक्वल हो। हमारा प-, पर्पस क्या है कि किसी तरह इन दो करंट को इक्वल बना दें, स्ट्रिंग एफिशिएंसी हंड्रेड परसेंट हो जाएगी। इन दो करंट को इक्वल बनाने के लिए क्या करोगे, आई एन डबल डैश को मैं आई एन डैश के बराबर बनाना चाहता हूँ, इनके कैसे बनाऊंगा बताइए।
इस करंट की वैल्यू बताइए, <clears throat> इसके अक्रॉस वोल्टेज कितना है? पहले इसके अक्रॉस वोल्टेज बताइए। ये वाला वोल्टेज और ये वाला वोल्टेज सेम है, सिंपल है ना। ये वाला वोल्टेज इस वोल्टेज के बराबर होता है। यहाँ से लेकर यहाँ तक कितनी डिस्क है, एन नंबर ऑफ डिस्क है, हर डिस्क के अक्रॉस वोल्टेज वी है, तो एन डिस्क के अक्रॉस वोल्टेज कितना हो जाएगा, एन इंटू वी। क्लियर है? टोटल एन डिस्क है, हर डिस्क के अक्रॉस वी है, तो टोटल वोल्टेज हो जाएगा एन वी। तो ये आप डायरेक्ट निकाल सकते हैं, J omega K C into N V, J omega K C into N V I N dash. बताइए यहाँ तक क्लियर है? J omega K C into N V. नहीं देखिए ये अलग से मैंने रिप्रेजेंट नहीं कर रखा, ये मैं बता रहा हूँ, ये चलता जाएगा। 1 2 3 4 एन, ये एन प्लस वन है, फिर ये एन प्लस टू होगा, ये एन प्लस थ्री होगा, इस तरह बहुत सारे हमने डिस्क हैं। अभी हम लोग एक पर्टिकुलर को लेके चल रहे हैं, एन और एन प्लस वन के बीच में जो नोड है उसको लेके चल रहे हैं। अब मेरे को ये यहाँ बताइए, जे ओमेगा ये कितना कैपेसिटेंस मैं यूज़ करूँ, ये हमें निकालना है। अब इसके अक्रॉस वोल्टेज बताइए, इसके अक्रॉस वोल्टेज बताइए। ये वाला वोल्टेज देखिए, ये आपस में कनेक्टेड है, तो ये दोनों वोल्टेज ये वोल्टेज के बराबर है, क्लियर कट है ना, क्योंकि ये इधर किसके साथ में कनेक्टेड है। अब सपोज करिए टोटल यूनिट एम है, एम, तो टोटल वोल्टेज कितना होगा एम यूनिट के अंदर, एक के अक्रॉस वी है तो एम के अक्रॉस हो जाएगा एम इंटू वी, ठीक, एन के अक्रॉस एन वी, एम के अक्रॉस एम वी, तो ये वोल्टेज कितना हो जाएगा M V minus N V, ये हो जाएगा M V minus N V. बताइए यहाँ तक क्लियर है, कोई डाउट है इसमें? एम वी माइनस एन वी, तो इसके अंदर करंट को निकालने के लिए जे ओमेगा, ये कैपेसिटेंस, इसके across voltage M V minus N V, देखिए M V minus N V, तो जे ओमेगा इस कैपेसिटेंस की वैल्यू मैं निकालना हूँ, कितना कैपेसिटेंस आप बनाओगे यहाँ पर, ये सी एक्स, तो सी एक्स की वैल्यू ये आनी चाहिए। अगर सी एक्स की वैल्यू ये आ गई तो आपको स्ट्रिंग एफिशिएंसी एग्जैक्टली 100% मिल जाएगी। के सी एन, एन एम यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ Total number of disc. N आप कोई भी लेके चलिए, वन टू थ्री, अगर वन के अक्रॉस निकाले तो वन ले लीजिए, टू के अक्रॉस निकालें तो टू के निकाल लीजिए, थ्री के अक्रॉस निकाले तो थ्री के निकालिए। ठीक है, क्लियर है ये चीज़। एक छोटी चीज़ और समझिए, जब भी हम लोग ग्रेडिंग रिंग यूज़ करते हैं ना, तो ग्रेडिंग रिंग के साथ हम लोग आर्किंग हॉर्न भी लगाते हैं। वो हो जाएगा बच्चे, वो हो-, होने वाला है। थर्ड और फोर्थ वीडियो प्राइवेट कर दिया था, वो पब्लिक हो जाएगा, ठीक है, कल तक वो पब्लिक हो जाएगा। <clears throat> आप चीज़ समझिए, ये, ये आपको दिख रहा है, ये क्या चीज़ है, कंडक्टर है। कंडक्टर के ऊपर हमने लगा रखा है Insulator, ठीक है। ये आपका ज़ीरो वोल्ट के ऊपर होगा, ज़ीरो वोल्ट, और ये जिस वोल्ट की भी लाइन होगी उसकी फेज वोल्टेज होगा। तो अगर सपोज करिए अचानक से हाई वोल्टेज आया, किसके अंदर आया, लाइन में। लाइन में हाई वोल्टेज कैसे आता है, लाइटिंग क्रिएट करता है, स्विचिंग क्रिएट करता है। लाइटिंग और स्विचिंग की वजह से हाई वोल्टेज क्रिएट होता है। तो अगर यहाँ पर हाई वोल्टेज होगा तो क्या हो जाएगा, जो इलेक्ट्रिकल फील्ड है वी अपॉन डी, ठीक है, हाई वोल्टेज से इलेक्ट्रिकल फील्ड भी ज़्यादा हो जाएगा। अगर ये एयर की ब्रेकडाउन स्ट्रेंथ से ज़्यादा हो जाएगा तो यहाँ पर आपको क्या देखने को मिलेगा, आर्क। यहाँ पर आपको आर्क देखने को मिलेगा, समझ रहे हैं, ये आपका आर्क देखने को मिलेगा। इसको बोलते हैं फ्लैश ओवर वोल्टेज, जिससे क्या होता है, जो Insulator है वो कभी-कभी डैमेज हो जाता है। तो उसकी वजह से हम लोग यहाँ पर एक ये यूज़ करते हैं, इसको बोलते हैं arcing horn. Arcing horn, horn का मतलब होता है सिंग, जैसे गाय के सिंग होते हैं ना, ऐसे सिंग हैं ये। आर्क के लिए आपने स्पेशली सिंग बनाए हुए हैं ताकि आर्क आपका इसी सिंग के अक्रॉस बने। अब देखिए यहाँ पर आर्क की जगह यहाँ पर आर्क क्यों बनेगा, ये मैं आपको ये बता देता हूँ, आप इसको समझ जाइए। देखिए यहाँ पर मैंने एक सिंग जैसा बना दिया, ये सिंग है, हॉर्न बना दिया, हॉर्न। अब कंडक्टर और ये ध्यान रखिए, ये आपका जीरो वोल्ट पर ही है ना, ये जीरो वोल्ट के साथ में कनेक्टेड ही है ये, और ये कंडक्टर का लाइव वोल्टेज है, इसके बीच का डिस्टेंस ये डी है। अब देखिए ये वाला डिस्टेंस तो ज़्यादा है, ये वाला डिस्टेंस क्या है, कम है, समझ में आ रहा है। यहाँ पर डिस्टेंस की वैल्यू ज़्यादा है और यहाँ पर डिस्टेंस की वैल्यू कम है। तो जहाँ पर डिस्टेंस की वैल्यू लो होती है, सपोज करिए जहाँ पर डिस्टेंस की वैल्यू लो होगी वहाँ पर इलेक्ट्रिकल फील्ड ज़्यादा होगा। इधर इलेक्ट्रिकल फील्ड की बजाय यहाँ पर इलेक्ट्रिकल फील्ड ज़्यादा होगा, और यहाँ पर अगर इलेक्ट्रिकल फील्ड ज़्यादा हो गया तो यहाँ का एयर पहले आयोनाइज हो जाएगा और जो आर्क मिलेगा वो यहाँ की जगह इस जगह पर आपको आर्क मिलेगा। उससे क्या होगा कि आपका Insulator के अक्रॉस आर्क नहीं मिलेगा तो Insulator डैमेज नहीं होगा, बल्कि जो भी आर्क बनेगा वो यहाँ पर बन जाएगा। बताइए क्लियर है? तो आर्किंग हॉर्न अल्टीमेटली क्या कर देगा, इसको प्रोटेक्ट करने के काम में आ जाएगा। पीके वो हो जाएँगे, दो लेक्चर पब्लिक हो जाएँगे। बताइए ये चीज़ क्लियर है? आर्किंग हॉर्न का फंडा समझ में आ गया? जो सींग लगा रखे हमने वो किस लिए बना लगा रखे हैं? जैसे आपने यहाँ पर देखा होगा, एक चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ इस जगह पर <clears throat> देखिए ये, ये देखिए, आपने ट्रांसमिशन लाइन में ये देखे हैं ना, ये इस तरह के कभी लगे हुए, ठीक है। अब आप देखिए इन, इनके बीच का डिस्टेंस लो है और ये वाला डिस्टेंस ज़्यादा है, तो जो स्पार्किंग आपको यहाँ पर होनी चाहिए थी, अगर यहाँ पर स्पार्किंग होती तो कि, किसके थ्रू होती? ये यहाँ पर डिस्क के थ्रू होती, तो पूरा का पूरा डिस्क आपका खराब हो जाता। लेकिन उसकी बजाय अब स्पार्किंग कहाँ पर हो रही है? उसकी बजाय स्पार्किंग यहाँ पर हो रही है, तो आपकी इंसुलेटेड डिस्क बच गई है। स्पार्किंग वहाँ पर क्यों हो रही है? क्योंकि जो आपका इलेक्ट्रिकल फील्ड है वो डिस्टेंस के इन्वर्स होता है, तो जहाँ पर डिस्टेंस कम होगी वहाँ पर इलेक्ट्रिकल फील्ड ज़्यादा होगी, वहाँ पर एयर पहले आयोनाइज हो जाएगी, ठीक है। स्पार्क होगा, मतलब अगर कंटिन्यूस स्पार्क बना रहेगा तो नो डाउट ग्राउंड हो जाएगा, तो क्लियर कट बात है। बट ये स्पार्क होता है, मतलब जो हमारा हाई वोल्टेज क्रिएट होता है ना लाइटिंग की वजह से या सर्ज की वजह से, वो Transient नेचर का होता है। Transient का मतलब कुछ टाइम पर आता है। जैसे अगर आपका आया, आपने बोला कि जो वायर है वो ग्राउंड हो गया, इसका मतलब मेरा जो वायर है वो ग्राउंड के साथ में कनेक्ट हो गया, यही फॉल्ट होता है। जब फॉल्ट पे आते हो ना, लाइन टू ग्राउंड फॉल्ट, कैसे हुआ? एक लाइन आपका ग्राउंड से टच हो गया, जैसे आपने यहाँ पर मैं बता रहा था, ये आपका लाइन टू ग्राउंड फॉल्ट ही है। सबसे बड़ा रीजन यही है। <clears throat> ये आपकी लाइन है, ये ग्राउंड हो गया, ये ग्राउंड के साथ कनेक्ट हो गई, लाइन टू ग्राउंड फॉल्ट हो गया। सबसे मेन जो फॉल्ट का रीजन है that is the lightning stroke, lightning and switching stroke जो सबसे ज़्यादा फॉल्ट को क्रिएट करता है।
बताइए आर्किंग हॉर्न समझ में आ गया आपको? ये मैंने आपको डिटेल में लिख के दे दिया कि जब भी हाई वोल्टेज क्रिएट होती है, कौन क्रिएट करता है? लाइटिंग और स्विचिंग हाई वोल्टेज को क्रिएट करती है, सर्जेस क्रिएट करते हैं। तो हॉर्न के बीच का डिस्टेंस कम होता है then the distance between line and cross arm. तो डी कम होने की वजह से हॉर्न के बीच इलेक्ट्रिकल फील्ड ज़्यादा हाई होगी। तो जो भी आपका जैसे इलेक्ट्रिकल फील्ड डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ से ज़्यादा हो जाएगी, एयर आयोनाइज हो जाएगा और फ्लैश ओवर होगा हॉर्न के बीच में। अगर ये हॉर्न नहीं होता तो फ्लैश ओवर हमारा जो Insulator लगा रखा है उसके ऊपर से होता और Insulator वहाँ पर डैमेज हो जाता। बताइए यहाँ तक चीज़ क्लियर है? एवरीथिंग इज क्लियर? <clears throat> अब Insulator के ख़राब होने के, Insulator के फेल होने के बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं, जिसमें मैकेनिकल स्ट्रेस है, क्रैक हो सकता है, पोरोसिटी आने का, बट जो सबसे जो दो मेन चीज़ें वो ये हैं, सबसे मेन रीज़न, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ फ्लैश ओवर हो जाना और पंचर हो जाना। पंचर का मतलब पूरा का पूरा Insulator डैमेज हो गया, अब तो आपको नया ही लगाना पड़ेगा, चेंज करना पड़ेगा। फ्लैश ओवर मैंने अभी आपको बताया था, एक इस तरह स्पार्क को क्रिएट करेगा, वो आपका फ्लैश ओवर होता है। पंचर का मतलब पूरी तरीके से वो डैमेज ही हो जाएगा, ठीक है। दोनों को मैं यहाँ पर लिख में लिख दिया है, ठीक है। फ्लैश ओवर वोल्टेज क्या होता है? Flash over voltage is the voltage which cause arc surrounding the insulator. <clears throat> No doubt अगर आपने आर्किंग हॉर्न लगा रखे हैं तो फिर आर्किंग हॉर्न पर होगा, तब आपका Insulator के सराउंडिंग नहीं होगा। तो जिस वोल्टेज के ऊपर ये आर्क बनना स्टार्ट हो जाता है इसको हम बोलते हैं फ्लैश ओवर वोल्टेज। अब ओवर वोल्टेज क्यों क्रिएट होती है? मैंने आपको बताया था सर्जेस की वजह से, lighting and switching surges create the over voltage. Flash over voltage से ज़्यादा वोल्टेज होती है पंचर वोल्टेज। पंचर वोल्टेज तो वो वोल्टेज है जो पूरे के पूरे उसको ब्रेक डाउन ही कर देती है। Insulator का मटेरियल पूरी की तरीके से डैमेज हो जाता है। ब्रेक डाउन का मतलब है वो अपनी डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ को लूज कर चुका है। समझ में आ गया? अब वो डायलेक्ट्रिक मटेरियल नहीं रहा, वो पूरा का पूरा उस मटेरियल का ब्रेक डाउन हो गया, डायलेक्ट्रिक ब्रेक डाउन, कहते हैं ना, डायलेक्ट्रिक ब्रेक डाउन। विक्रम क्या बोल रहे हैं sir? Capacitance between every metal link to ground, okay, how taken same. Current के ऊपर थोड़ी कैपेसिटेंस बनता है भाई। ये मेरा देखिए, आप समझिए, ये है ना, आप जब डिस्क को लटकाते हो ना तो इसकी तो डिस्टेंस सब जगह से सेम ही रहती है ना। अगर हवा आ रही होती तो अलग बात है, हवा में स्विंग कर रहा है। अब इसको डिस्टेंस देखिए, इसकी डिस्टेंस, ये आपका मेटल वर्क है, मेटल वर्क है, इसके बीच में कैपेसिटर बन रहा है, कैपेसिटर बन रहा है, ठीक है। किन चीज़ों के ऊपर डिपेंड करेगा, किन चीज़ों पर डिपेंड करेगा, इस डिस्टेंस के ऊपर डिपेंड करेगा, ठीक है। और यहाँ पर इन दोनों के बीच में कितना वोल्टेज डिफरेंस है, तो ये वोल्टेज तो ऑलमोस्ट सेम ही है ना भाई, थोड़ा बहुत डिफरेंस हो सकता है कि आप वोल्टेज ड्रॉप को लेके चल रहे हो, बट ऑलमोस्ट हम लोग इसको सेम मान के चलते हैं, थोड़ा बहुत डिफर कर सकता है नो डाउट, बट क्योंकि डिस्टेंस आपका यहाँ पर सेम रहता है तो हम इसको ऑलमोस्ट सेम लेके चलते हैं। अरे ये भैया वीडियो प्राइवेट हुए हैं, ये मैं कितनी बार मैं इसको एक्सप्लेन कर चुका हूँ। ये चीज़ समझ में आ गई, फ्लैश ओवर से Insulator मेरा परमानेंट डैमेज नहीं होता, पंचर से परमानेंट डैमेज होता है। Flash over voltage puncture voltage से कम होती है, फ्लैश ओवर वोल्टेज पर इसके अक्रॉस स्पार्किंग होनी स्टार्ट होती है, बट अगर आपने आर्किंग हॉर्न लगाए हैं तो भी आप उससे इसको प्रोटेक्ट कर सकते हैं। चलिए ग्रेडिंग रिंग के ऊपर एक ये वाला क्वेश्चन करिए, पता लग जाएगा स्ट्रिंग एफिशिएंसी आपकी इंप्रूव होती है नहीं होती। उसके बाद देखते हैं। थ्री Insulator की स्ट्रिंग है, ठीक है, यहाँ पर आपने गार्ड रिंग भी लगा रखी है। Capacitance line pink and metal work and guard ring, समझ रहे हैं, is assumed to be 15% and 5% of the capacitance of each unit. Her unit का कैपेसिटेंस आपने क्या मान रखा है, सी मान रखा है, सी सी सी, ठीक है। अब यहाँ पर लाइन लिंक और पिन के बीच में मेटल पिंक और ग्रेडिंग रिंग उसके बीच का है ये 15% और 5%, यानी ये तो आपका 15% हो गया और ये 5% हो गया। मेटल वर्क और टावर के बीच, मेटल वर्क और ग्रेडिंग रिंग या लाइन के बीच में आपको क्या बताना है, इसकी स्ट्रिंग एफिशिएंसी बतानी है। बताइए, इन दो जगह पर आप क्या लगाओगे, किरचॉफ करंट लगाओगे, बट अब यहाँ पर ये करंट, दो करंट ऐसे आएँगी, ये वाली करंट भी और ये वाली करंट भी, ऐसे लाइन से, ठीक है। ये लाइन है ना, लाइन से करंट आती है, ऐसे करंट आ रही है और दो करंट यहाँ से जाएगी। <clears throat> बताइए, ठीक है। अब आप मान लीजिए इसको मैंने कैपिटल, इसको मैंने स्मॉल आई वन मान लिया, इसको मैंने स्मॉल आई टू मान लिया, ये capital I one, capital I two, capital I three, और इसको आप लेके चलोगे, इसको ले लीजिए आप आई थ्री और आई फोर, ठीक है। वी वन मान लिया आपने, इधर वी टू मान लिया, इसके अक्रॉस आप इसको वी थ्री मान लीजिए। तो I one plus I three, ठीक है, पहले चीज़ हो गई capital I one plus small I three, small I one plus I two, ठीक है। ये बताइए capital J omega C C V three, J omega C into V three, इसके अक्रॉस वोल्टेज, ये वोल्टेज सेम है, यानी कितना है ये वी थ्री, तो हो जाएगा जे ओमेगा सी की जगह zero point zero five C into V three. बताइए ये वाला वोल्टेज इस वोल्टेज के बराबर होता है, ये मैंने आपको बताया था कितना है V one plus V two, ये हो जाएगा जे ओमेगा सी कितना है इसका जीरो पॉइंट वन फाइव और वोल्टेज है V one plus V two, ठीक है। किरचॉफ करंट लॉ यहाँ तक क्लियर है। तो यहाँ पर इसकी वैल्यू हो जाएगी, देखिए वी थ्री वी थ्री दोनों है, यानी one point zero five into V three, J omega C, J omega C, J omega C को आप यहाँ पर कैंसिल आउट कर दीजिएगा, यहाँ पर zero point one five V one plus zero point one five V two, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर वन तक क्लियर है, कैसे निकालते हैं। चंदन झा सर ने भी बोल दिया कि सभी के सभी वीडियो पब्लिक हो जाएँगे, आज हो जाने चाहिए थे लेकिन आज नहीं हुए तो कल तक हो जाएँगे, इसलिए कोई भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, <clears throat> ठीक है। उन वीडियो को सोचकर अपनी नींद हराम करने की ज़रूरत नहीं है। जो वीडियो अभी चल रहा है आप अभी उसकी तरफ ध्यान दीजिए, कल तक इससे पहले वाले वीडियो ज़रूर पब्लिक हो जाएँगे। ये चीज़ आपको क्लियर हो गई, बताइए।
चलिए अब नेक्स्ट इसके ऊपर आ जाइए, इधर मैं लगा रहा हूँ तो आई टू करंट और आई फोर करंट आ रही है, I two plus I four, ठीक है, आई टू और आई फोर करंट जा रही है I three और आई टू। आई टू ये current J omega C into V two, V two है, ये हो जाएगा J omega C into V two. I four, अब बताइए ये वाला वोल्टेज, ये वोल्टेज, ये वोल्टेज, ध्यान रखिए जब इधर के लेके चलते हो तो ये वोल्टेज ऐसे आता है, इसको लेके चलते हो ये वोल्टेज ऐसे आता है। कितना वोल्टेज हो गया, वी टू वी थ्री, तो हो जाएगा जे ओमेगा सी है आपका zero point zero five C, कितना वोल्टेज है, V two plus V three, ठीक है। I three J omega C into V one, ये, ये हो गया वी वन ही है, जे ओमेगा सी की जगह zero point one five C into V one. J omega C, J omega C आप कैंसिल आउट कर दोगे तो यहाँ पर हो जाएगा one point zero five V two plus zero point zero five V three V one, one point one five V one. ये इक्वेशन नंबर टू आ गई, ठीक है। यहाँ तक कोई डाउट है किसी को? आई टू की वैल्यू नहीं निकली। अच्छा मैंने यहाँ पर निकालना भूल गया क्या, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, आई टू की वैल्यू तो निकालना भूल ही गए। J omega C into V two, सही है ना, J omega C into V two, यानी ये हो जाएगा one, one point one five V two. बताइए अब सही है, अब करेक्ट है। <clears throat> Zero point one five V one, one point one five into V two, दो इक्वेशन हमें मिल गई है।
अब बताइए कितने वेरिएबल हैं आपके पास में? We have a three variable V one, V two, V three, जिनकी वैल्यू आपको निकालनी है, वी वन की, वी टू की, वी थ्री। बट हमारे पास में इक्वेशन कितनी आ रही हैं? सिर्फ दो। जबकि मैथमेटिक्स ये बोलता है कि जितनी ही वेरिएबल हैं उतनी ही इक्वेशन चाहिए होती हैं उनको सॉल्व करने के लिए। तो हमें एक और इक्वेशन चाहिए। वो इक्वेशन कैसे निकलेगी? वो इक्वेशन निकल जाएगी V one plus V two plus V three. ये आपका सप्लाई लाइन है। सप्लाई लाइन कितने का है ये? एक चीज़ एक्चुअली इसने ये इसने लाइन वोल्टेज देना भूल गया है। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ लाइन वोल्टेज 11 केवी, ठीक है, 11 केवी की लाइन है, एक सही नहीं आ रहा। तो तीसरी इक्वेशन आप निकाल लोगे V one plus V two plus V three, V one plus V two plus V three. Eleven K V का मतलब eleven divide by root three. Equation number three आ गई। इन तीनों इक्वेशन को सॉल्व कर लेना, वी वन मिल जाएगा, वी टू मिल जाएगा, वी थ्री मिल जाएगा। उसके बाद आप क्या निकाल लोगे? स्ट्रिंग एफिशिएंसी निकाल लोगे, ठीक है। ये मैं पूरा सॉल्व नहीं कर रहा हूँ, आप सॉल्व कर लेना। तीन इक्वेशन को सॉल्व कर लोगे from equation one two and three. V one की वैल्यू निकाल लेना, वी टू की वैल्यू निकाल लेना, वी थ्री की वैल्यू निकाल लेना, ठीक है। खाली इक्वेशन को सॉल्व करना है। स्ट्रिंग एफिशिएंसी कैसे निकालेंगे? V one, V two, V three का sum, total number of string three है और लोअर मोस्ट स्ट्रिंग के अक्रॉस वोल्टेज है वी थ्री, इसमें वैल्यू पुट करना और आपको स्ट्रिंग एफिशिएंसी की वैल्यू मिल जाएगी। 1.918, 1.984, 2.447। अंजलि ने निकाला है। और भी आप एक बार कंफर्म कर दीजिए, यही आंसर यही आ रहा है या और कुछ आ रहा है? अगर एक और बता देगा तो मैं मान लूँगा, फिर लिख लूँगा, नहीं तो आप अपने आप निकाल के इसको कर सकते हैं। <clears throat> ठीक है, कोई डाउट है इसके अंदर? ये वाला क्वेश्चन कैसे करेंगे जस्ट मैं आपको बता देता हूँ, बहुत उसके बाद आप घर पे कर लेना। सस्पेंशन Insulator के अंदर तीन यूनिट हैं, हर unit can withstand a maximum peak voltage of 11 kV, ठीक है, मतलब 11 केवी इनकी रेटिंग है, समझिए 11 केवी इनकी रेटिंग है, तीन है, 1 2 3, और फिर यहाँ पर एक लाइन है। Capacitance of each joint and metal work is 20%। अगर ये सी है तो यहाँ पर जो कैपेसिटेंस बनता है वो इसका 20% यानी वो 0.2 सी है, ठीक है। द मैक्सिमम लाइन वोल्टेज जिसमें हम लोग स्ट्रिंग को यूज़ कर सकते हैं वो आपको बताना है। 86.5 के आसपास पह-, पहले वाले के आंसर ये आ रहा था। बताइए कैसे निकालोगे? यहाँ पर ये लाइन का वोल्टेज 11 के भी नहीं है, ध्यान रखिए, ये मैक्सिमम पीक वोल्टेज है जो कोई भी डिस्क बियर कर सकती है। आप बताइए सबसे ज़्यादा वोल्टेज आपको कहाँ पर मिलेगा, यहाँ पर मिलेगा या यहाँ पर मिलेगा? कंडक्टर के पास मिलता है या क्रॉस आर्म के पास में मिलता है? बताइए कहाँ पर मिलता है? सबसे हाईएस्ट वोल्टेज किस डिस्क के अक्रॉस मिलता है? वो डिस्क जो लाइन के पास में या वो डिस्क जो टावर के पास में है या जो क्रॉस आर्म के पास में है? लिख के बताइए एक बार कहाँ पर मिलता है? कंडक्टर के पास में। तो कंडक्टर के पास में जो वोल्टेज आपको सबसे मैक्सिमम रहेगा, ठीक है, इसका मतलब ये सब की सब डिस्क एक जैसी हैं, ये तो इनके अक्रॉस तो कम वोल्टेज मिलेगा, इसके अक्रॉस ज़्यादा वोल्टेज मिलेगा। और कितना ज़्यादा हम लोग ले सकते हैं, खाली 11 केवी तक, क्योंकि 11 केवी तक को बियर कर सकता है। तो यहाँ पर ये वोल्टेज दिया हुआ है, समझ रहे हैं आपको, ये, ये 11 केवी तक बियर कर सकता है, इससे ज़्यादा वोल्टेज इसके अक्रॉस मिल गया तब ये डैमेज हो जाएगा। बाकी को मैं क्यों नहीं लेके चल रहा हूँ, क्योंकि बाकी के अक्रॉस तो कम ही वोल्टेज मिलेगा। अब इसको आपने वी टू मान लीजिए, इसको आप वी थ्री मान लीजिए, बताइए यहाँ तक क्लियर है ना? तो यहाँ पर ये 11 केवी नहीं है, मैक्सिमम वोल्टेज जो एक डिस्क बियर कर सकता है वो यहाँ पर 11 केवी है। अब आप यहाँ पर सोचिए, देखिए इसको निकालने का फिर कैसे क-, आप करोगे। सपोज करिए ये मेरा कैपिटल आई वन है, this is capital I two and this is capital I three, this is small I one and this is small I two. तो I one is I two plus I one, ठीक है। सो आई वन की value I two plus small I one, I one J omega C into eleven K V, eleven K V peak voltage जो बियर कर रहा है, J omega C into eleven K V, K V में है, ध्यान रखिए, J omega C into V two, इसके अक्रॉस वोल्टेज यहाँ पर V two plus V three, J omega zero point two C V two plus V three, J omega C J omega C cancel out हो जाएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा V two one point two into V two plus zero point two into V three. बताइए क्लियर है ये? ये क्वेश्चन नंबर वन मिल गया आपको। अब आई टू की value I three plus I two, ये है J omega C into V two, J omega C into V three, small I two देखिए इसके अक्रॉस वोल्टेज वी थ्री है, J omega zero point two C V three, यानी जो वी टू की वैल्यू है वो आ रही है one point two into V three.
ठीक है, इनको सॉल्व कर दीजिए, कितना आ जाएगा। <clears throat> वी वन तो हमें पता ही है इलेवन के वी थी। इन इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर टू को सॉल्व कर दीजिए। जो आपने लिखा है सही है। साई तमा वी टू एट पॉइंट जीरो फोर और वी थ्री सिक्स पॉइंट सेवन और वी थ्री सिक्स पॉइंट सेवन। एक बार और कंफर्म कर दीजिए, बाकी लोग भी यही आ रहा है। ठीक है, चलिए अब लाइन वोल्टेज कितना होगा, V one plus V two plus V three. ये तो इलेवन के भी आपको दिया हुआ था, ये भी हमने निकाला है eight point zero four six point seven. Eleven plus eight point zero four plus six point seven, twenty five point seven four. क्या है ट्वेंटी फाइव पॉइंट सेवन फोर इसका आंसर है या और कुछ तरीके से करना पड़ेगा हमें? अगर आपको एग्जाम में दिया हुआ है तो आप यहाँ पर फेज वोल्टेज निकालते हो या लाइन वोल्टेज निकालते हो। बहुत से लोग इसका आंसर ये लिखाएंगे, जो आंसर यहाँ पर रॉन्ग है। क्यों? क्योंकि जब भी आपको कोई पूछता है ना थ्री फेज के अंदर, तो आपको हमेशा लाइन वोल्टेज देना होता है। ठीक है, लाइन वोल्टेज तो ट्वेंटी फाइव पॉइंट सेवन फोर इसलिए देखिए जानबूझ के इसने ऑप्शन भी दिया हुआ है, बट ट्वेंटी फाइव पॉइंट सेवन फोर इसका आंसर नहीं होगा, क्योंकि हमें हमेशा लिखना होता है लाइन वोल्टेज। ये आपका फेज वोल्टेज मिला है, तो ट्वेंटी फाइव पॉइंट सेवन फोर को आप मल्टीप्लाई कर दोगे रूट थ्री से, इसको आप रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये मिलेगा forty four point five eight, forty four point five eight K V, यानी रियल में आंसर आएगा forty four point five eight K V. B is the correct answer. ठीक है, देखिए ये बहुत छोटी-छोटी सी मिस्टेक है जो हम लोग जनरली कमिट करते हैं। हमेशा थ्री फेज के अंदर जब भी रेटिंग आपको दी होती है ना, वो हमेशा लाइन रेटिंग होती है, लाइन वोल्टेज लाइन करंट।
ठीक है, इसी के साथ हमारा Insulator वाला टॉपिक खत्म होता है। तो कोई डाउट है तो बताइए, Insulator वाले टॉपिक में कोई डाउट है या अब आपको एक कॉन्फिडेंस आ गया कि एग्जाम में जब भी Insulator के ऊपर कोई भी क्वेश्चन आएगा आप उसको 100% सॉल्व कर देंगे। कुछ भी नहीं है, सिर्फ किरचॉफ करंट लॉ लगाना है, थोड़ा ग्रेडिंग रिंग का ध्यान में रखना है कि ग्रेडिंग रिंग एक कैपेसिटेंस क्रिएट करता है लाइन के बीच में और मेटल जॉइंट के बीच में। स्ट्रे कैपेसिटेंस मेटल जॉइंट और टावर के बीच में कैपेसिटेंस क्रिएट करता है। बाकी किरचॉफ करंट लॉ लगाना है और कुछ नहीं देखना है, सिंपल थोड़ा बहुत आपको ध्यान में रखना है कि जब भी वोल्टेज दिया होता है वो आपका लाइन वोल्टेज दिया होता है। एग्जाम में अगर ऑप्शन में वोल्टेज पूछा है तो आपको हमेशा लाइन वोल्टेज बताना है। <clears throat> तो हम लोग अब आगे बढ़ें। Can we move forward to the next topic of underground cable? चलिए अब हम आते हैं अंडरग्राउंड केबल की तरफ। हमें पावर को ट्रांसमिट करना है और पावर को हमें डिस्ट्रीब्यूट भी करना है, ट्रांसमिशन लाइन और डिस्ट्रीब्यूशन लाइन जो मैंने आपको बताया था। तो हम लोग दो हमारे पास में ऑप्शन हो सकते हैं, एक तो ओवरहेड लाइन, ओवरहेड का मतलब ओवरहेड सिर के ऊपर से जो लाइन जा रही होती है। तो अभी तक हम लोग जो डिस्कस कर रहे थे वो ओवरहेड लाइन थी, सिर के ऊपर से बड़े-बड़े टावर के थ्रू ट्रांसमिशन लाइन जा रही है या पोल के थ्रू आपकी डिस्ट्रीब्यूशन लाइन जा रही है। ठीक है, एक और ऑप्शन हो सकता है, वो होता है अंडरग्राउंड केबल। ये सर के ऊपर है, वो आपकी ज़मीन के नीचे है। अंडरग्राउंड ज़मीन के नीचे आप केबल बिछा दीजिए। अब क्वेश्चन ये उठता है कि भैया जब ओवरहेड लाइन से हमारा काम चल रहा है तो मैं अंडरग्राउंड केबल क्यों लगाऊं? क्योंकि सबसे मेन चीज़ है जो केबल होगा ना वो लाइन से जनरली कॉस्टली होता है। तो जब आपका ओवरहेड लाइन से काम चल रहा है तो आप केबल क्यों बिछाओगे? सिंपल सा आंसर है, जहां पर आप ओवरहेड ट्रांसमिशन लाइन को नहीं यूज कर सकते, where I will use the underground cable. सबसे मेन आता है, कभी आप चांदनी चौक वगैरह गए दिल्ली के अंदर, या अपने किसी भी सिटी में जो सबसे पुरानी बस्ती होगी, ठीक है, जो एकदम डेंसली पॉपुलेटेड एरिया होगा, वहाँ पर आप कभी गए तो आप देखोगे कि वहाँ पर जो तार है ना, मतलब जो कंडक्टर हैं, हर तरफ आपको वायर वायर नजर आएंगे। कुछ आपको पावर लाइन नजर आएगी, कुछ आपको कम्युनिकेशन लाइन नजर आएगी। आ लेके चलूँ तुम तुझको तारों के शहर में, ऐसा लगता है वो तारों के शहर में आपको लेके जा रहा है। वो इतना गंदा दिखता है, ठीक है, इतना गंदा दिखता है। तो अगर आप उसको उसकी ब्यूटिफिकेशन करना है, क्या करोगे आप? केबल यूज़ करिए। तो सबसे पहला मेन यूज़ है, it is mainly use in the transmission and distribution, दोनों में यूज आता है, ध्यान रखिए।
ट्रांसमिशन में भी यूज़ करते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन में भी यूज़ करते हैं, स्पेशली डेंसली पॉपुलेटेड एरिया, ताकि देखने में ये सुंदर दिखे। वायर को अगर आप हटा दोगे, हटा दोगे गंदे तरह, तो एक बहुत अच्छा देखने लग जाएगा, केबल को यूज़ करेंगे। <clears throat> या सेकंड हो सकता है to connect the overhead line with the indoor sub station equipment. आपने देखा होगा ना, आप कभी सब स्टेशन गए हैं तो जो मेनली सब स्टेशन तो ओपन वाले होते हैं, लेकिन कुछ इंडोर सब स्टेशन भी होते हैं जिसको हम बोलते हैं जीआईएस। कभी आप दिल्ली के अंदर जाइए या मुंबई में जाइए, <clears throat> जो इंडोर सब स्टेशन होता है वो आउटडोर सब स्टेशन से बहुत ज़्यादा कॉस्टली होता है। लेकिन दिल्ली और मुंबई का जो मेन एरिया है वहाँ पर लैंड की जो कॉस्ट है बहुत हाई है। अगर मेन जगह पर आप सब स्टेशन बनाएँ तो लैंड की कॉस्ट इतनी ज़्यादा हाई हो जाती है कि ओवरऑल जो सब स्टेशन की कॉस्ट बहुत ज़्यादा हो जाएगी। तो वहाँ पर हम लोग इंडोर सब स्टेशन को यूज़ करते हैं। तो आपकी ट्रांसमिशन लाइन यहाँ पर आ रही है और सपोज करिए इंडोर सब स्टेशन के अंदर एक ट्रांसफार्मर है जिसमें मैंने मान लिया, तो इनको आपस में कनेक्ट करने के लिए हम लोग केबल का यूज़ करते हैं। ये क्यों यूज़ करते हैं, जिसको हम लोग Transient के टाइम पर डिस्कस करेंगे, <clears throat> क्योंकि अगर इसके ऊपर कोई सर्ज आ जाता है, सर्ज का मतलब हाई वोल्टेज आ जाता है, तो जैसे ये केबल के अंदर जाएगा सर्ज का वोल्टेज रिड्यूस हो जाता है, ध्यान रखिए, ठीक है। सर्ज का वोल्टेज क्या हो जाता है, रिड्यूस हो जाता है। अगर ये हाई वोल्टेज का सर्ज ट्रांसफार्मर में चला गया तो क्या हो जाएगा, ट्रांसफार्मर का इंसुलेशन फेल हो जाएगा। तो इसलिए हम लोग इन दोनों को कनेक्ट करते हैं केबल के थ्रू। दूसरा पॉइंट क्लियर हो गया। वाटर बॉडी के अंदर यूज होता है। आप सपोज करिए, जैसे अंडमान निकोबार की बात करिए, अंडमान निकोबार के अंदर आपको बिजली पहुंचानी है, अगर वहां पर प्रोडक्शन नहीं हो रहा, आप यहां से लेके जाना है, तो आप ट्रांसमिशन लाइन कैसे बिछाओगे भाई? समुद्र के अंदर ट्रांसमिशन लाइन तो जाएगी नहीं, ठीक है। जैसे आप यूरोप के अंदर कभी देखते हैं, एक सिटी से दूसरे, एक कंट्री से दूसरे कंट्री में, में आप लेके जा रहे हैं, तो आपको समुद्र के अंदर क्या लेके जाना पड़ता है, केबल। केबल के थ्रू आप ध्यान रखिए, केबल समुद्र के अंदर केबल है, आप देखोगे एक कंट्री से दूसरे कंट्री आपकी केबल होती है। आप केबल के थ्रू क्यों लेके जा रहे हैं, क्योंकि केबल के ऊपर क्या होता है, इंसुलेशन होता है, ध्यान रखिए। ऐसा नहीं होता कि पूरे वायर वाटर में करंट आना स्टार्ट हो जाएगा। तो केबल में कंडक्टर के ऊपर इंसुलेशन होता है, इससे वाटर के अंदर करंट नहीं आता। तो वाटर अगर दो जगह हैं, एक जगह से दूसरे जगह अगर समुद्र है, तो यहाँ से आपको पावर पहुंचाने के लिए we use the cable.
रेलवे की क्रॉसिंग के ऊपर अगर आप रेलवे क्रॉसिंग के ऊपर लाइन नहीं पहुंचाना चाह रहे हैं तो आप क्या करोगे, केबल के थ्रू ले जाइए, क्योंकि कभी क्या होता है ट्रैक भी हमारा इलेक्ट्रिक ट्रेन होता है, उसके ऊपर अगर आप पावर लाइन ले जाओगे तो फिर प्रॉब्लम क्रिएट करता है। कभी-कभी रोड की क्रॉसिंग पर, हाँ, इसलिए हमेशा लेते हैं क्योंकि आप रोड की क्रॉसिंग पर ओवरहेड लाइन देखते हो, बट रोड की क्रॉसिंग अगर कहीं पर प्रॉब्लम आ रही है तो आप अंडरग्राउंड केबल को यूज़ कर सकते हैं। बताइए यहाँ तक क्लियर है? केबल हम वहाँ पर यूज़ करते हैं जहाँ पर हम लोग ओवरहेड ट्रांसमिशन लाइन को यूज़ नहीं कर सकते। सिंपल सी बात है, ब्यूटिफिकेशन के लिए या फिर जहाँ हम उसको यूज़ नहीं कर सकते। अब देखिए, अगर आप देखें तो आप ओवरहेड लाइन को देखिए, ओ एच एल का मतलब ओवरहेड लाइन, सिर्फ तीन चीज़ें होती हैं। <clears throat> ओवरहेड लाइन में जो कंडक्टर होता है ना, वो नेकेड कंडक्टर होता है, उसके ऊपर कोई इंसुलेशन नहीं लगा होता, ध्यान रखिए, वो तो नंगा वायर है, मतलब आप उसको पकड़ोगे तो आपको करंट आएगा। तो आप वहाँ पर क्या यूज़ करते हैं, एक तो टावर होता है, सिंपल एक टावर होता है, टावर पर हम लोग इंसुलेशन स्ट्रिंग यूज़ करते हैं और वहाँ से ये आपका वायर जा रहा होता है, ऐसे वायर जा रहा होता है। क्लियर है? तो, तो ती-, तीन चीज़ें हैं, एक तो कंडक्टर है, टावर है और ये Insulator की स्ट्रिंग है। तीन चीज़ों से आपका ओवरहेड लाइन बन जाती है। बाकी हम लोग अभी प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट वगैरह की बातें नहीं कर रहे हैं। लेकिन अंडरग्राउंड केबल के अंदर, अंडरग्राउंड केबल में कंडक्टर होता है, कंडक्टर के ऊपर इंसुलेशन यूज़ करते हैं, फिर मेटेलिक सीथ यूज़ करेंगे, फिर बेडिंग यूज़ करेंगे, उसके ऊपर आर्मरिंग यूज़ करते हैं, उसके बाद सर्विंग यूज़ करते हैं। यानी बहुत सारे मेटल हम लोग यूज़ करते हैं केबल को बनाने के लिए। इसलिए हमेशा जो केबल की कॉस्ट होती है वो ओवरहेड लाइन की कॉस्ट से हमेशा ज़्यादा होती है। बताइए यहाँ तक क्लियर है? <clears throat> इस पॉइंट तक क्लियर है? देखिए ये आपका केबल है, केबल के अंदर कंडक्टर, जैसे यहाँ पर तीन कंडक्टर हैं क्योंकि ये थ्री फेज की केबल होगी, थ्री फेज की केबल। हर कंडक्टर के ऊपर हमने इंसुलेटिंग मेटल यूज कर रखा है, दिख रहा है आपको? हर कंडक्टर के ऊपर आपने इंसुलेटिंग मेटल यूज कर रखा है। इसका पर्पस क्या है मैं आपको बताऊंगा पहले। फिर इस Insulator के ऊपर आपने मेटेलिक सीथ यूज कर रखी है जो लीड की बनी हुई है, लेड की बनी हुई है यहाँ पर, ये ठीक है, ये मेटेलिक सीथ है।
इसके बाद ये बेडिंग है, बेडिंग के बाद आर्मरिंग है, आर्मरिंग के बाद सर्विंग है। ध्यान रखिए जितनी भी अंडरग्राउंड केबल है उसमें नहीं, जरूर नहीं कि सबके अंदर सब चीज़ हो, ये नहीं कि हर में सब चीज़ हो। ये हाई वोल्टेज की लाइन है, पावर केबल है, इसलिए हम लोग सब चीज़ यूज़ कर रहे हैं। कुछ में खाली कंडक्टर, Insulator और मेटेलिक सीट तक ही होता है। बेडिंग, आर्मरिंग, सर्विंग हम लोग नहीं यूज़ करते, बट ये, ये हम लोग मेटल यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अब हम आते हैं एक एक का यूज़ क्या है। सबसे पहले कंडक्टर का यूज़ क्या है। भाई कंडक्टर तो हमारे किस लिए काम में आ रहा है, कंडक्टर का एक ही यूज़ है। कौन सा कंडक्टर हम लोग यूज़ करते हैं? कॉपर कंडक्टर। कॉपर कंडक्टर हम लोग यूज़ करते हैं कंट्रोल केबल में, सिग्नलिंग केबल के अंदर, या कम्युनिकेशन की जो केबल होती है उसमें मेनली हम लोग कॉपर का कंडक्टर यूज़ करते हैं। ध्यान रखिए केबल हम लोग है ना कम्युनिकेशन में भी यूज़ करते हैं, जैसे आपके अंदर घर पे आता है ना कि केबल वाला आता है जो आप जैसे आप टीवी देखते हो, या जो पहले टेलीफोन की लाइन आती थी उसका टेलीफोन का केबल आ रहा है, तो कम्युनिकेशन का केबल भी होता है, <clears throat> कंफ्यूज मत होना। और पावर केबल भी होता है, पावर केबल के थ्रू आपकी इलेक्ट्रिसिटी आ रही है, कम्युनिकेशन केबल के थ्रू आपकी टेलीफोन लाइन आ रही है या आपका कोई सिग्नल आ रहा है। तो कम्युनिकेशन केबल के अंदर या कंट्रोल केबल के अंदर हम लोग कॉपर वायर यूज़ करते हैं, लेकिन पावर केबल के अंदर हम लोग क्या यूज़ करते हैं, स्ट्रैंडेड एल्युमिनियम कंडक्टर, क्योंकि आप कॉपर अगर आप यूज़ करोगे तो बहुत ज़्यादा कॉस्टली हो जाता है, तो मोस्टली कॉपर केबल की जगह हम लोग एल्युमिनियम का स्ट्रैंडेड कंडक्टर वहाँ पर यूज़ करते हैं। <clears throat> कंडक्टर का पर्पस करंट को फ्लो करवाना है, पावर केबल, वाईफाई, ठीक है। कंडक्टर के ऊपर इंसुलेशन, इंसुलेशन का पर्पस क्या है, ये लीकेज करंट को रोक रहा है फ्रॉम कंडक्टर टू ग्राउंड। अब ये लीकेज करंट क्या चीज़ होती है, सपोज करिए <clears throat> जैसे मैंने ओवरहेड लाइन तो डायरेक्ट ही लगा दी, उसके ऊपर तो इंसुलेशन लगाया नहीं था। अब आपने यहाँ पर अंडरग्राउंड केबल में खाली कंडक्टर ले लिया और कंडक्टर को आपने ज़मीन के अंदर गाड़ दिया, समझ रहे हैं, ज़मीन के अंदर आपने गाड़ दिया बिना कोई इंसुलेशन के। इसमें करंट कैसे फ्लो होना था, करंट आपका ऐसे फ्लो होना था। सपोज जयपुर से दिल्ली आपको इलेक्ट्रिसिटी पहुंचानी है, ऐसे ले जाना था, बट इसके आसपास आपने इसको ज़मीन में गाड़ दिया है तो आसपास के अर्थ है ना भाई, मिट्टी है, मिट्टी अर्थ है, और अर्थ आपकी इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्टर है, वो Insulator नहीं है। तो क्या हो जाएगा कि करंट कुछ अर्थ में फ्लो होना स्टार्ट हो जाएगा, ऐसे करंट फ्लो होना स्टार्ट हो जाएगा।
आ रहे समझ में? तो ये करंट तो आपका, ये तो मेरा इंटेंडेड डायरेक्शन ऑफ करंट है, but this is called the leakage current. जो करंट अपने डिजायर्ड पाथ को फॉलो नहीं कर रहा है, that is called the leakage current, वो लीकेज करंट है। तो कुछ करंट इस कंडक्टर से अर्थ की तरफ फ्लो होना स्टार्ट हो जाएगा। इसी को रोकने के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं, इंसुलेशन यूज करते हैं। <clears throat> ठीक है, ये चीज़ क्लियर है। अब सिंपल सी बात है, अगर ये इंसुलेशन है इसका मतलब इसका रेजिस्टेंस हाई होना चाहिए, क्योंकि अगर इंसुलेशन का रेजिस्टेंस अगर हाई होगा तभी करंट उसमें से पास नहीं हो पाएगी। ठीक है, बैच ला रहे हैं आईआरएमएस के लिए, ट्राई कर रहे हैं, मतलब आ जाएगा वो। इसका रेजिस्टेंस हाई होगा, सिंपल सी बात है। इंसुलेशन मटेरियल है तो इसकी डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ भी हाई होनी चाहिए। क्यों होनी चाहिए हाई? <clears throat> डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ मैंने आपको बताया था कि किस इलेक्ट्रिकल फील्ड के ऊपर इसका ब्रेकडाउन हो जाता है, ये बताता है डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ। जैसे अगर आपने 30 केवी पर सेंटीमीटर, ये डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ है एयर का, उससे ज़्यादा इलेक्ट्रिकल फील्ड एयर में आ गई तो इलेक्ट्रिकल जो एयर है वो आपका आयोनाइज हो जाता है। तो कोई भी इंसुलेटर मटेरियल है उसका डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ ज़्यादा होनी चाहिए, ई, ई की वैल्यू ज़्यादा होनी चाहिए। देखिए V equal to E D, ठीक है। डी की वैल्यू क्या है, वी अपॉन ई। अगर ई की वैल्यू हाई होगी तो डी आपको कम लेना पड़ेगा। यानी अगर आपने ऐसे मटेरियल का इंसुलेशन यूज़ किया हुआ है जिसकी डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ ज़्यादा है तो आपको कम थिकनेस का मटेरियल यूज़ करना पड़ेगा, वरना मोटा थिकनेस लगाना पड़ेगा ज़्यादा। तो कम थिकनेस का मटेरियल आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। <clears throat> नॉन हाइग्रोस्कोपिक का मतलब क्या होता है? हाइग्रोस्कोपिक, ये मॉइस्चर को एब्जॉर्ब नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर ये मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करेगा तो क्या होता है, डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ इसकी कम हो जाती है। केमिकली और इलेक्ट्रिकली इनर्ट होना चाहिए, मतलब इसका कोई भी केमिकल रिएक्शन नहीं होना चाहिए। इनर्ट मतलब कोई भी रिएक्शन नहीं करे, केमिकल और इलेक्ट्रिकली इनर्ट होना चाहिए। <clears throat> देखिए कोरोना यहाँ पर इसलिए होने के चांस नहीं है क्योंकि यहाँ पर जो कंडक्टर है ना वो ओपन नहीं है। ओवरहेड लाइन में तो कंडक्टर ओपन था और बीच में एयर थी, बट यहाँ पर तो हर कंडक्टर के ऊपर इंसुलेशन है, ठीक है। तो कोरोना वाला फिनोमेना आपको अंडरग्राउंड केबल पे नहीं मिलेगा जो अंदर की तरफ है। क्लियर है। इसके अलावा इम्प्योरिटी से फ्री होना चाहिए। ये मटेरियल है जो हम लोग इंसुलेशन के रूप में यूज़ करते हैं, vulcanise rubber, impregnated paper, PVC, polythene. अभी जो यूज़ करते हैं मोस्टली वो एक्सएलपी होता है, इसको बोलते हैं क्रॉस लिंक पॉलीथीन केबल, ठीक है।
अब आप यहाँ पर आइए, Insulator के बाद आती है सीथ, मेटेलिक सीथ, जो लेड या एल्युमिनियम की बनी होती है। अब सीथ का पर्पस क्या है? इसका मेन पर्पस होता है prevent the moisture from each of the insulation. अगर आपने सीथ नहीं यूज़ की, खाली इंसुलेशन है, आपने ज़मीन में इसको गाड़ दिया, तो ज़मीन में जो मिट्टी में जो मॉइस्चर होता है वो इस इंसुलेशन के ऊपर एंटर कर जाएगा, इससे इसकी डायलेक्ट्रिक प्रॉपर्टी डेटोरिएट हो जाएगी। तो इसलिए हम लोग मेटेलिक सीथ यूज़ कर रहे हैं ताकि मॉइस्चर इंसुलेशन तक नहीं पहुंचे। इसके अलावा ये इंसुलेशन को प्रोटेक्ट भी करती है डैमेज होने से। जनरली दो तरह की यूज़ करते हैं, एक होता है लेड और दूसरे होती है एल्युमिनियम। मेनली दो तरह की मेटेलिक सीथ यूज़ करते हैं, लेड एल्युमिनियम। एल्युमिनियम ज़्यादा मजबूत है एज़ कंपेयर टू लेड। इसके बाद आ जाइए <clears throat> सीथ हमने यूज़ कर ली। सीथ के ऊपर हम लोग यूज़ करें बेडिंग। बेडिंग का कोई पर्पज़ नहीं है, कुशन की तरह काम कर रहा है सीथ और आर्मरिंग के बीच में। आर्मरिंग मतलब उससे ऊपर, बेडिंग के ऊपर आर्मरिंग है, इसके नीचे सीथ, इसके बीच में कुशन की तरह काम करता है। ठीक है, कुशन की तरह काम करने का मतलब फाइबर वाला मटेरियल होना चाहिए। इसका मतलब जनरली हम लोग कॉटन या जूट का इसको बनाते हैं। इसके बाद नेक्स्ट आती है आपकी आर्मरिंग। आर्मर, आर्मर की हिंदी क्या होती है? कवच। कवच मतलब रक्षा करने के लिए। जैसे अगर आप पहले कवच पहनते थे राजा महाराजा, ताकि आपकी बॉडी को डैमेज नहीं हो, इसलिए ये क्या प्रोवाइड करता है, इसका मेन पर्पस है प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना केबल ड्यूरिंग ट्रांसपोर्टेशन और लेइंग। जब आप केबल को एक जगह से दूसरे जगह पे लेके जा रहे हैं तो ट्रांसपोर्टेशन पर ये डैमेज नहीं हो, या जब ज़मीन के ऊपर अंदर गाड़ रहे हो तो लेइंग के टाइम ज़मीन में जब ले कर रहे हो, गाड़ रहे हो, तब ये डैमेज नहीं हो। उसके लिए हम लोग स्टील का टैप या स्टील का गैल्वनाइज वायर यूज़ करते हैं। कभी-कभी किसी केबल में आपने देखा होगा ऊपर ऐसे ऐसे वायर स्टील का एक टेप टाइप का लगा रहता है। <clears throat> इसके बाद लास्ट में आता है सर्विंग। सर्विंग का पर्पज़ ये आर्मर को प्रोटेक्ट कर रहा है ताकि आर्मर के अंदर कोरोजन नहीं हो। ठीक है, फाइब्रस मेटल का हम लोग इसका यूज़ करते हैं। थोड़ी चीज़ आपको ध्यान में रखिए, थ्योरेटिकल चीज़ें हैं। अब देखिए जनरली जो सिंगल कोर की केबल होती है उसके अंदर हम लोग आर्मर नहीं यूज़ करते हैं क्योंकि ये पूरी लॉसेस को इंक्रीज़ कर देती है। एल्युमिनियम की जो सीथ होती है वहाँ पर भी हम लोग आर्मरिंग नहीं यूज़ करते हैं क्योंकि एल्युमिनियम जो खुद ही स्ट्रॉन्ग मटेरियल है तो आपको आर्मरिंग की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, लेड की अगर सीथ यूज़ करें तो हम लोग आर्मरिंग यूज़ करेंगे, बट एल्युमिनियम के ऊपर हम लोग आर्मरिंग नहीं यूज़ करेंगे। कोर का मतलब समझ में आ रहा है? कोर का मतलब क्या है? <clears throat> ना, आप तबीयत थोड़ी ठीक है, थोड़ा बस गला खराब है बस।
Junior engineer with UPSC aspirant की जगह आपने एस्पिरेंट लिख दिया, A S P R I N T होता है। अब आप देखिए, हाँ एल आई सी वाले मतलब सबका काम प्रोटेक्ट करना होता है। क्लासिफिकेशन, बहुत सारी केबल है, हम उसको कैसे कैसे क्लासीफाई करेंगे। तो वोल्टेज के अकॉर्डिंग क्लासीफाई कर सकते हैं। लो वोल्टेज की केबल वन के वी तक होती है, हाई वोल्टेज की केबल इलेवन के वी तक, सुपर वोल्टेज थर्टी थ्री के वी तक, एक्स्ट्रा हाई वोल्टेज सिक्सटी सिक्स के वी तक और extra super voltage one thirty two K V and above. High voltage, voltage के अकॉर्डिंग हम इसको क्लासीफाई कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। कोर का ध्यान रखिए, कोर का मतलब क्या होता है? देखिए हम इलेक्ट्रिकल इंजीनियर के मतलब में जब कोर हम लोग सुनते हैं ना, तो कोर हमें खाली ट्रांसफार्मर की कोर या रोटेटिंग मशीन की कोर याद में आती है, जिसमें मैग्नेटिक फ्लक्स बनता है, मतलब मैग्नेटिक फ्लक्स रहता है। बट यहाँ पर जो कोर का मतलब है, केबल में कोर का मतलब हमेशा होता है कंडक्टर, ध्यान रखिए, ये ध्यान में रखना। कितना कंडक्टर है जिसमें से करंट फ्लो हो रही है, उसको हम लोग यहाँ पर कोर बोलते हैं। तो सिंगल कोर की केबल मतलब ये सिंगल फेज में यूज आएगी, इसमें एक सिंगल कंडक्टर है, एक कंडक्टर है। थ्री कोर केबल जिसमें तीन कंडक्टर हैं, थ्री फेज में काम में आएगी। और थ्री एंड हाफ कोर ये कहाँ पर काम में आती है? डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर जो यूज़ करते हैं। डिस्ट्रीब्यूशन में हमको हाफ कोर क्यों यूज़ करना पड़ रहा है? हम लोग देखिए, मैंने आपको बताया था कि ट्रांसमिशन के अंदर हम लोग थ्री फेज थ्री वायर यूज़ करते हैं, न्यूट्रल वायर नहीं यूज़ करते। लेकिन सेकेंडरी डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर हम लोग न्यूट्रल वायर भी यूज़ करते हैं, क्योंकि एक फेज और एक न्यूट्रल से हम लोग हर घर में सप्लाई देते हैं। तो डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर हमें एक न्यूट्रल वायर भी चाहिए, वही न्यूट्रल वायर आपका हाफ है, तीन फेज हाफ का मतलब एक न्यूट्रल, न्यूट्रल कोर हम लोग यहाँ पर यूज कर रहे हैं। देखिए ये सिंगल कोर की वायर नहीं, सिंगल कोर का केबल है, एक कंडक्टर है, खाली एक कंडक्टर, इसके ऊपर इंसुलेशन लगा रखा है, एक सिंगल कंडक्टर है, सिंगल फेज में हम लोग यूज करते हैं। थ्री कोर, कोर का मतलब अगेन यहाँ पर कंडक्टर, तीन कंडक्टर हैं, one two three, A B C, three phase के लिए हम लोग यूज करते हैं। हर के ऊपर आपने यहाँ पर इंसुलेशन लगाया हुआ है।
Three and half core A B C, तीन फेज वायर के लिए, एक न्यूट्रल वायर के लिए। डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर हमको न्यूट्रल चाहिए होता है ताकि एक फेज और एक न्यूट्रल से आप घर को सप्लाई दो, ठीक है। और अगर जब आपके पास अनबैलेंस सप्लाई है तो न्यूट्रल के थ्रू भी करंट फ्लो होता है। तो थ्री एंड हाफ कोर, आधा कोर। अब देखिए आधा कोर क्यों लेके चल रहे हो आप, मेरे को बता सकते हो कि जो मेरा न्यूट्रल वायर है, जो न्यूट्रल का कंडक्टर है, उसका क्रॉस सेक्शन एरिया फेज के क्रॉस सेक्शन एरिया से कम क्यों लेके चल रहे हो, आधा क्यों लेके चल रहे हो, बताइए बताइए भाई, ऐसा क्या रीजन है कि इसका कंडक्टर का cross section area phase wire के क्रॉस सेक्शन एरिया से कम है, <clears throat> आधा ही है, हाफ का मतलब आधा ही है, बताइए। देखिए मोस्टली हमारी जो सप्लाई होती है ना, आपने कभी देखा होगा घ-, घर के बाद जो वायर है ना, आपने कभी ऐसा गौर किया है कि ए फेज है, ये बी फेज है, ये सी फेज है, इसके अलावा एक न्यूट्रल वायर होता है। तो सपोज करिए आपको उसने आपके घर को ए फेज से सप्लाई दी हुई है, ठीक है, आपके घर को ए फेज से सप्लाई दी हुई है, आपके पास वाले शर्मा जी का जो लड़का है उसको बी फेज से सप्लाई दे दी है, ठीक है, और आपके पास जो श्रीवास्तव अंकल रहते हैं उनको सी फेज से सप्लाई दे दी है। अलग-अलग फेज से सप्लाई दे के रखते हैं। कभी कहते हैं ना आप, आपके घर पे लाइट आ रही है, उसके घर पे लाइट नहीं आ रही, वो कहते हैं कि भैया आपका फेज नहीं आ रहा, मेरा फेज आ रहा है, क्योंकि मोस्टली एक फेज और एक न्यूट्रल वायर को सप्लाई दी है। और इस तरह सप्लाई दी जाती है कि ऑलमोस्ट ये जो लोड है वो बैलेंस हो जाए, न्यूट्रल हो जाए। अगर ये बैलेंस हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, ए फेज, बी फेज और सी फेज, <clears throat> ये आपका न्यूट्रल वाला करंट है। अगर ये बैलेंस हो जाएगा तो बिल्कुल न्यूट्रल के अंदर करंट की वैल्यू ज़ीरो होगी। और अगर बैलेंस नहीं भी हुआ, एग्जैक्टली बैलेंस नहीं हुआ, बट हमने बैलेंस करने का ट्राई किया हुआ है, तो न्यूट्रल में जो करंट फ्लो होगी वो कम मैग्नीट्यूड की करंट फ्लो होगी। और आप ध्यान रखिए जो कंडक्टर का क्रॉस सेक्शन एरिया होता है, कितना मोटा कंडक्टर यूज़ करना है या कितना पतला कंडक्टर यूज़ करना है, वो इसके ऊपर डिपेंड करता है कि कितना करंट इसमें फ्लो हो रहा है। घर के अंदर जो आपकी एसी की वायरिंग होती है वो मोटा वायर लगाना पड़ता है, फैन की वायरिंग करते हो पतला वायर लगाना पड़ता है, ठीक है। तो न्यूट्रल के अंदर जनरली कम मैग्नीट्यूड का करंट फ्लो होता है, इसलिए हम वहाँ उसका क्रॉस सेक्शन एरिया फेज के क्रॉस सेक्शन एरिया से कम रखते हैं। एग्जैक्टली बैलेंस सप्लाई होगी तो ज़ीरो करंट उसके अंदर फ्लो होगा, ज़ीरो नहीं हो रहा तब भी कम करंट फ्लो यहाँ पर होगा।
<laughs> अच्छा, ऐसे सिचुएशन में तुम फेज बदल लेते हो। ध्यान रखिए, आप अपने घर में भी जब थ्री फेज सप्लाई लेते हो ना, तो आप अपने इंस्ट्रू जो घर के जो इंस्ट्रूमेंट हैं उसको आप लाइन टू लाइन वोल्टेज से रन नहीं करते हो, आप उसको लाइन टू न्यूट्रल वोल्टेज से रन करते हो, चाहे वो अलग अलग फेज से ले रखे हो। जैसे मेरे घर पे थ्री फेज की सप्लाई है, तो कभी एक फेज चला गया तो कुछ जगह पर पावर नहीं आएगी, कुछ जगह पर पावर आएगी, कुछ जगह पर पावर किस किसी रूप में पावर आती है, किसी रूम के अंदर पावर नहीं आती। बट हमारे जो इक्विपमेंट है वो सिंगल फेज की सप्लाई पे ही रन करते हैं, चाहे वो लाइटिंग लोड हो, चाहे आप सिंगल फेज की मोटर को यूज़ कर रहे हो, कभी भी लाइन टू लाइन वोल्टेज नहीं यूज़ कर रहे होते हैं। इंडस्ट्री के अंदर हम लोग वहाँ पर यूज़ कर रहे होते हैं। <clears throat> थ्री फेज का ये होता है कि आपकी रिलायबिलिटी बढ़ जाती है। अगर आपके घर के अंदर लोड ज़्यादा होता है तो वो ये बोलते हैं कंज्यूमर कि आपको थ्री फेज की सप्लाई लेनी चाहिए, ठीक है। अब दूसरी तरीके से हम लोग क्लासीफाई कर सकते हैं इसको, सॉलिड टाइप का केबल और प्रेशर प्रेशराइज केबल। इसका मतलब होता है अगर केबल के अंदर का प्रेशर बाहर के प्रेशर से कम है तो उस तरह की केबल को बोलते हैं सॉलिड टाइप की केबल, जो जनरली 33 केवी तक हम लोग यूज़ करते हैं। प्रेशराइज केबल का मतलब होता है कि केबल के अंदर का जो प्रेशर है वो बाहर के प्रेशर से ज़्यादा है, एटमॉस्फेयर प्रेशर से ज़्यादा अंदर का प्रेशर है, ठीक है। अब ये अंदर प्रेशर कैसे बढ़ा सकते हैं? दो तरीके से, या तो आप गैस को फिल कर दीजिए, नाइट्रोजन फिल कर रखी है, या आप ऑयल को फिल कर दीजिए, मिनरल ऑयल फिल कर देते हैं। ये 275 केवी तक हम लोग यूज़ कर सकते हैं, ये आप इसको यूज़ कर सकते हो 500 केवी तक, ऑयल के थ्रू या फिर गैस के थ्रू आप अंदर का प्रेशर बाहर की प्रेशर से बढ़ ज़्यादा इंक्रीज कर रहे हैं, तो ये प्रेशराइज केबल हो जाती है। थ्री कोर की केबल को हम लोग फर्दर क्लासीफाई कर सकते हैं। थ्री कोर की केबल को, ये आपका बेल्टेड केबल हो सकती है, सील्डेड केबल हो सकती है, oil and gas filled cable हो सकती है। ये तो मैंने अभी आपको बता दिया, अंदर की तरफ ऑयल और गैस को फिल कर सकते हैं, सबसे हाई वोल्टेज पे इसको यूज़ करते हैं। बेल्टेड Cable 11 केवी तक हम लोग यूज़ करते हैं, सील्डेड Cable 66 केवी तक यूज़ करते हैं। इन दोनों में डिफरेंस क्या होता है, देखिए ये बेल्टेड केबल आपको नज़र आ रही है, बेल्टेड केबल, ये आपका कंडक्टर है, कंडक्टर के ऊपर आपने Insulator लगा रखा है। देखिए हर कोर के कंडक्टर, हर फेस के कंडक्टर के ऊपर आपने एक इंसुलेटिंग मेटल यूज किया हुआ है, दिख रहा है आपको?
तो सपोज करिए ए फेज है, ये बी फेज है, सी फेज है, सबके ऊपर आपने इंसुलेशन लगा रखा है। इस इंसुलेशन के बाद आपने इसके चारों ओर एक और एक्स्ट्रा इंसुलेशन लगा रखा है। यहाँ पर समझिए, बेल्टेड केबल के अंदर हर कंडक्टर इज इंसुलेटेड सेपरेटली, हर कंडक्टर के ऊपर आपने इंसुलेशन लगा रखा है। Then overall belt insulation use करते हैं, उसके बाद हम लोग मेटेलिक सीथ यूज करते हैं। पहले हर कोर के ऊपर इंसुलेशन, फिर एक पूरा का पूरा और इंसुलेशन। देखिए हर कोर के ऊपर इंसुलेशन लगा रखा है, इसके बाद ये बेल्ट इंसुलेशन आपने और लगा रखा है। समझ में आ रहा है? कोर के बाद इंसुलेशन इंडिविजुअल, फिर पूरा इंसुलेशन, फिर उसके बाद में आप मेटेलिक सीथ को यूज कर रहे हैं, फिर आपने यहाँ पर सीथ को यूज किया हुआ है, ठीक है। इसलिए हम इसको बोलते हैं बेल्टेड केबल, क्योंकि ये पूरा का पूरा इंसुलेशन को बोलते हैं बेल्टेड इंसुलेशन। ये आपको अभी मैं बता नहीं रहा हूँ, मैंने प्रूफ नहीं किया, पर ये, ये थोड़ा याद रखना है ऑब्जेक्टिव के एग्जाम के अंदर। इसमें क्या होता है <clears throat> बेल्टेड केबल के अंदर रेडियल इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस के साथ में टेंजेंशियल इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस भी एग्जिस्ट करता रहता है, which force the leakage current along the large of insulation which may lead to the breakdown. मतलब आप सोचिए ये आपका कोई भी के, केबल है, ठीक है, तो ये इसको तो हम बोलते हैं रेडियल, ये आपका रेडियल होता है रेडियस के अलोंग, और ये होता है टेंजेंशियल। तो यहाँ पर रेडियल इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस के साथ में टेंजेंशियल स्ट्रेस का स्ट्रेस भी लगता है। अभी मैं प्रूफ नहीं कर रहा हूँ क्योंकि अभी इसके लिए कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, इसलिए आप बस इतना सा समझ जाइए कि ये यहाँ पर ये होता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। बेल्टेड केबल के बाद दूसरी केबल थी सील्डेड केबल। दूसरी केबल क्या थी? सील्डेड केबल, जो उससे हाई वोल्टेज पे काम में आती है। सील्डेड केबल के अंदर क्या होता है, हर कंडक्टर को आप इंडिविजुअली इंसुलेट करते हैं, then cover with the metallic sheath, उसके बाद मेटेलिक सीथ लगा देते हैं, उसके बाद एडिशनल मेटेलिक सीथ लगाते हैं। मतलब हर इंसुलेशन, इंसुलेशन के बाद आप सबके अंदर मेटेलिक सीथ लगाएँगे, पहले सबके अंदर एक मेटेलिक सीथ अलग-अलग लगाएँगे, फिर एक और एक्स्ट्रा मेटेलिक सीथ लगाएँगे। समझ में आ गया? बाकी जबकि वहाँ पर एक ही मेटेलिक सीथ लग रही थी, यहाँ पर इंडिविजुअल भी लगेगी, उसके बाद एक ऊपर भी लगेगी।
चारों सीथ सेम पोटेंशियल पर होती है। यहाँ पर जो इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस होती है वो रेडियल होती है, ध्यान में रखना है। सील्डेड केबल के अंदर इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस खाली रेडियल होती है, लेकिन बेल्टेड केबल के अंदर ये टेंजेंशियल भी हो सकती है। बेल्ट, बेल्ट मतलब बेल्ट का मतलब है तीन इंसुलेशन के ऊपर एक बेल्ट की तरह एक आपने, और जैसे आप बेल्ट नहीं बाँध देते हो क्या अपने, आप पैंट पे अपने क्या कहते हैं अपने वेस्ट के ऊपर बेल्ट बांधते हो, ऐसे बेल्ट बाँध दी उसने पूरी तरफ चारों तरफ। चलिए ये सब थ्योरेटिकल बातें हैं। <clears throat> जैसे देखिए यहाँ पर ये कंडक्टर है, कंडक्टर के ऊपर आपने इंसुलेशन लगाया हुआ है, इसके बाद ये बेल्ट इंसुलेशन है, फिर बेल्ट की तरह लगा रखा है, फिर ये सीथ है, ये आपकी बेल्टेड केबल है। ये जस्ट मैं आपको दिखा रहा हूँ, आपको लगता है कि ऑयल और गैस कैसे फील्ड करते हैं, तो देखिए यहाँ पर इस तरह की डक्ट होती हैं, इस तरह की डक्ट है, ये आपका ऑयल फील्ड केबल है जहाँ पर ऑयल रहता है, मिनरल ऑयल का फ्लो करवाते हैं ताकि अंदर का टेम्परेचर बाहर के टेम्परेचर से ज़्यादा हो जाए। ठीक है। <clears throat> चलिए अब मेन आते हैं जो एग्जाम में बहुत ज़्यादा काम आ सकता है, GATE एग्जाम में। Electrostatic stress on the single core cable. Stress का मतलब समझते हैं, जैसे अगर मैं इस, ये है मेरा, मेरे पास में पेन है, मैं इसको एक ऐसे तोड़ रहा हूँ, इसका मतलब क्या लगाऊँगा, मैं एक स्ट्रेस लगा रहा हूँ इसके ऊपर। स्ट्रेस, स्ट्रेस का मतलब होता है मैकेनिक, ये मेरा जो स्ट्रेस है ये मैकेनिकल स्ट्रेस है। अगर एक, एक लिमिट से ज़्यादा मैं इसमें मैकेनिकल स्ट्रेस लगाऊँगा तो इसका ब्रेकडाउन हो जाएगा। ब्रेकडाउन का मतलब ये टूट जाएगा, पेन टूट जाएगा, ये मैकेनिकल स्ट्रेस है। अब इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टी कैसी होती है, इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस क्या होता है? इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस का मतलब होता है इलेक्ट्रिकल इंटेंसिटी, इसको हम लोग इलेक्ट्रिकल ग्रेडियंट भी बोलते हैं। Electrical stress, electrical gradient, electrical field intensity, ये एक ही बात है। गैस भी इसी तरह का होता है, ध्यान रखिए, इसी तरह के डक्ट होते हैं जिसके अंदर हम लोग गैस को फ्लो करवाते हैं। तो इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस को हम लोग पोटेंशियल ग्रेडियंट या इलेक्ट्रिकल ग्रेडियंट भी बोलते हैं, इसको इलेक्ट्रिकल फील्ड इंटेंसिटी भी बोलते हैं। ठीक है, इंटेंसिटी मतलब ई यही है, ई, ठीक है, ई, ई को ई और या हम कभी-कभी या तो कैपिटल ई यूज़ करते हैं, जनरली power system में हम लोग उसको जी की तरह यूज़ करते हैं। ये हमें पता है कोई भी कंडक्टर हो <clears throat> उसमें जब आप चार्ज को लगाओगे तो उसके सरफेस पे जाते हैं, यानी किसी भी कंडक्टर के अंदर इलेक्ट्रिकल फील्ड की वैल्यू ज़ीरो होती है। इसका मतलब इट इज़ ऑल्सो है zero at the, it is also zero at the conducting sheath. जो भी आपका कंडक्टर है उसमें इलेक्ट्रिकल फील्ड की वैल्यू हमेशा ज़ीरो होगी कंडक्टर के अंदर।
आप सोचिए, ये मेरा कंडक्टर है, ठीक है, इसके अंदर इलेक्ट्रिकल फील्ड की वैल्यू जीरो होगी। कंडक्टर के ऊपर हम लोग क्या यूज करते हैं? इंसुलेशन। कंडक्टर के ऊपर इंसुलेशन लगा दिया हमने, यहाँ पर इंसुलेशन लगा दिया। इसके ऊपर फिर आपने लगा दिया मेटेलिक सीथ, ये फिर मेटेलिक सीथ है, यही होता है ना आपका। पहले कंडक्टर, इंसुलेशन, मेटेलिक सीथ, ये भी मेटल का बना हुआ है, मेटल का मतलब ये भी कंडक्टर है, इसका मतलब यहाँ पर भी इलेक्ट्रिकल फील्ड जीरो है और यहाँ पर भी इलेक्ट्रिकल फील्ड जीरो है। आ रही है बात समझ में? इस मेन कंडक्टर में भी जीरो है, सीथ में भी जीरो है, क्योंकि सीथ मेटल है, मेटल का मतलब कंडक्टर है, ठीक है। तो यहाँ पर सीथ पर भी जीरो है, लेकिन इसके बीच में जो इंसुलेशन है, इसके बीच में जो इंसुलेशन है वहाँ पर इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस या इलेक्ट्रिकल फील्ड इंटेंसिटी एग्जिस्ट करती रहती है, ठीक है। ये इलेक्ट्रिकल फील्ड इंटेंसिटी अगर हम लोग एक्स डिस्टेंस पे निकालें तो ये इसका फॉर्मूला है, ये मैंने अभी प्रूफ नहीं किया है, ये कैपेसिटेंस वाले चैप्टर से आ जाता है। E equal to V X L N R upon R. R का मतलब, स्मॉल आर का मतलब कंडक्टर का रेडियस, देखिए ये स्मॉल आर है और ये मेरा कैपिटल आर है, समझ गए। इसके अंदर भी जीरो है, सीथ पर भी जीरो है, बट इंसुलेशन पर इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस एग्जिस्ट कर रहा होता है। इससे एक्स डिस्टेंस के ऊपर, एक्स डिस्टेंस के ऊपर ये इलेक्ट्रिकल फील्ड है, ठीक है। अब आप देखिए इसकी वैल्यू आर आपका फिक्स है, आर फिक्स है, कैपिटल आर फिक्स होने का मतलब आपने एक सेम साइज का केबल ले रखा है जिसमें कंडक्टर का साइज भी आपका से इक्वल फिक्स है। तो इलेक्ट्रिकल फील्ड की वैल्यू एक्स की वैल्यू के ऊपर डिपेंड करेगी, ठीक है। इसकी मैक्सिमम वैल्यू आपको कब मिलेगी? जब एक्स की वैल्यू मिनिमम हो। ई मैक्सिमम कब मिलेगा? जब एक्स की वैल्यू मिनिमम हो। तो कंडक्टर के ऊपर एक्स की मिनिमम वैल्यू कब होगी? ध्यान रखिए, सिर्फ इंसुलेशन के अंदर ही हो सकता है, मिनिमम वैल्यू होगी आर, अंदर तो जीरो ही होगा, खाली इसके अंदर हो सकता है। तो minimum value R, maximum value capital R. आ रहा है समझ में? Minimum value R, maximum value capital R, R. तो जब एक्स मिनिमम है, ई की वैल्यू मैक्सिमम होगी, ठीक है। Electrical field will be minimum at the line surface of the conductor. जब एक्स की वैल्यू आर हो गई तो ये मैक्सिमम हो गया, मतलब ये आपका कंडक्टर है, सपोज करिए, इसके बाद आपका Insulator लगा हुआ है, इसके ऊपर आपका ये मेटेलिक सीथ है, बीच में Insulator है।
तो इस जगह पर यानी कंडक्टर के सरफेस के ऊपर इलेक्ट्रिकल फील्ड की स्ट्रेंथ सबसे मैक्सिमम होती है, क्योंकि ये डिस्टेंस सबसे मिनिमम है, खाली यहीं पर होगा, ध्यान रखिए। और मैक्सिमम डिस्टेंस कितनी होगी? मैक्सिमम डिस्टेंस होगी कैपिटल आर, तो यहाँ पर इलेक्ट्रिकल फील्ड सबसे मिनिमम होगी। जब एक्स को आप कैपिटल आर कर दोगे तब ये मिनिमम हो जाएगी। यहाँ तक क्लियर है सबको? <clears throat> अब आप समझिए इस चीज़ को कि जो मेरा इंसुलेटिंग मटेरियल है कंडक्टर और शीथ के बीच में, इसके हर जगह पर जो इलेक्ट्रिकल फील्ड है या जो इलेक्ट्रिकल ग्रेडियंट है, ठीक है, इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस है, वो इक्वल नहीं है, वो इक्वल नहीं है। इस जगह पर मैक्सिमम है, इस जगह पर सबसे कम है, और ये ऐसे रिड्यूस होता जा रहा है। मतलब आप सोचिए अगर यहाँ पर ये थर्टी के वी है तो यहाँ पर ट्वेंटी एट हो जाएगा, यहाँ पर ट्वेंटी सिक्स हो जाएगा, यहाँ पर ट्वेंटी फोर हो जाएगा, ऐसा ऐसा है। ये चीज़ क्लियर हो गई आपको? बताइए, ये चीज़ क्लियर है कि कंडक्टर के ऊपर जो इंसुलेशन है उसके अं-, पूरी थिकनेस के अंदर, throughout the thickness electrical stress equal नहीं है, बल्कि कंडक्टर के सरफेस पर मैक्सिमम है, और जैसे ही कंडक्टर से मैं शीथ की तरफ जाता जाऊंगा इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस की वैल्यू कम होती जाएगी। क्लियर है? हाँ या ना बताइए। अब आप सोचिए भाई मेरे को एक मेटल यूज़ करना है, मेरे को इंसुलेटिंग मेटल यूज़ करना है, तो इंसुलेटेड मटेरियल हम लोग कहाँ पर यूज़ करेंगे? Dielectric strength of insulation material should be higher than the E max. जो मैक्सिमम इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस मिल रही है इंसुलेशन को, उससे ज़्यादा डायलेक्ट्रिकल स्ट्रेंथ होना चाहिए। ठीक है, एक बार और देखिए, मैंने आपको बताया ना ये एक्स के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, यानी एक्स की वैल्यू बढ़ती रहेगी, ई की वैल्यू कम होती जाएगी, एक्स बढ़ता जाएगा, ई की वैल्यू कम होती जाएगी। ठीक है, तो यहाँ से ये डिस्टेंस बढ़ती जा रही है। ध्यान रखिए इसके अंदर कोई इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस नहीं है, इसमें कोई इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस नहीं, कोई कंडक्टर है, खाली इंसुलेशन के अंदर होगा, तो डिस्टेंस बढ़ती जाएगी, इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस कम होती जा रही है। यहाँ पर थर्टी है, यहाँ पर twenty eight, twenty six, twenty four, तो कंडक्टर के सरफेस पर ये मैक्सिमम है और शीथ पर सबसे ये मिनिमम है, शीथ के ऊपर ये सबसे मिनिमम है। ठीक है, अब ये चीज समझ में आ रही है। अब मेरे को किस मटेरियल का इंसुलेशन यूज करना है, मेरे को उस मटेरियल का इंसुलेशन यूज करना है जो मैक्सिमम स्ट्रेस को भी बियर कर पाए। मतलब आपने कभी देखा है जब आप कभी एसी ले लेने जाते हो, ठीक है, तो एसी में सबसे अच्छे एसी आता है मित्सुबिशी का और वो कौन सा ओ, ओ जनरल का। तो ओ जनरल और मित्सुबिशी बोलते हैं कि हमारा 55 डिग्री टेम्परेचर पर भी ये काम करता है। सपोज करिए मैं राजस्थान में रहता हूँ और राजस्थान के अंदर मैक्सिमम टेम्परेचर 45 जाता है मैक्सिमम, ये नहीं हमेशा इतना जा रहा हो रहा है, कभी 41 भी होगा, कभी 42 भी होगा, कभी 43 भी होगा, वो 44 भी होगा, 45, ये मैक्सिमम जाता है, ठीक है। तो मेरे को ऐसा एसी चाहिए जो 45 में भी कूलिंग दे। मैं ये नहीं लेके आऊँगा कि जो 41 पे कूलिंग दे, मैं एक ऐसा एसी लेके जाऊँगा जो 45 पर भी आपको कूलिंग दे। या सपोज करिए अगर आप राजस्थान में नहीं रहकर आप हिमाचल प्रदेश में रह रहे हो और वहाँ पर जो टे-, टेम्परेचर मैक्सिमम 35 तक जाता है, तो वहाँ पर आपका एक ऐसे एसी से काम चल जाएगा जो 35 डिग्री के ऊपर कूल करे। हाँ, यहाँ पर मैं बताया था ना, यहाँ पर ये मैंने, ये मैंने प्रूफ नहीं किया है, ध्यान रखिए, ये मैंने प्रूफ नहीं किया, डायरेक्ट लिख दिया है ई और वी के अंदर रिलेशनशिप। तो जो भी आपको मेटल यूज़ करना पड़ता है वो मैक्सिमम को लेकर देखोगे ना, तो ऐसा मेटल यूज़ करोगे जिसकी ब्रेकडाउन स्ट्रेंथ जो ये बियर कर पा रहा है उससे भी ज़्यादा हो। मतलब मैक्सिमम अगर ये 30 सपोज करिए, मैंने यहाँ पर मान लिया है इसके अक्रॉस मैक्सिमम वोल्टेज 30 केवी पर सेंटीमीटर लगता है इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस, तो आप एक ऐसा इंसुलेटिंग मेटल यूज़ करोगे जिसका ब्रेकडाउन वोल्टेज 35 केवी पर सेंटीमीटर हो। इसका मतलब ये इतने वोल्टेज तक ब्रेकडाउन, इतने इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस तक ये ब्रेकडाउन नहीं होगा। अगर आपने 28 केवी पर सेंटीमीटर वाला यूज़ कर लिया तब तो 30 केवी पर यहाँ पर तो ब्रेकडाउन हो जाएगा, यहाँ पर खर-, खराब हो जाएगा। ठीक है, ये दोनों चीज़ें क्लियर हो गई। <clears throat> इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस इक्वल नहीं है। अब ये चीज़ समझिए, for a fix voltage application, एक पर्टिकुलर वोल्टेज एप्लीकेशन के अंदर overall size of the cable is fix, मतलब मेरे को इतने रेडियस का ही के-, केबल चाहिए। We will determine the radius of conductor for which electrical field of the surface of the conductor should be minimum. ठीक है, सेम सेम डायामीटर का आपका केबल है। मेरे को ये बताना, निकालना है <clears throat> कि आप कितनी रेडियस का कंडक्टर यूज़ करें, कम का यूज़ करें या ज़्यादा का यूज़ करें, कि सरफेस के ऊपर जो इलेक्ट्रिकल फील्ड होता है वो मिनिमम हो, क्योंकि इस सरफेस के ऊपर जो इलेक्ट्रिकल फील्ड है वो आपका मैक्सिमम हो रहा है। उस मैक्सिमम इलेक्ट्रिकल फील्ड की मिनिमम वैल्यू कब होगी ये हमें फाइंड आउट करना है। इससे क्या फ़ायदा होगा, ये इंसुलेशन की कॉस्ट को रिड्यूस कर देगा और ये सबसे इकोनॉमिकल रेडियस होगी। ठीक है, ये चीज़ समझ में आई? जैसे आप इसको समझिए, <clears throat> हम लोग मैक्सिमम को ही कंपेयर कर रहे हैं, यहाँ पर मैं मैक्सिमम मैक्सिमम को कंपेयर कर रहा हूँ, बट इसमें तो कौन सा मिनिमम है? हिमाचल प्रदेश का मैक्सिमम टेम्परेचर राजस्थान के मैक्सिमम टेम्परेचर से कम होता है। दोनों का मैक्सिमम की बात कर रहे हैं। हिमाचल का मैक्सिमम टेम्परेचर राजस्थान के मैक्सिमम टेम्परेचर से कम होता है। तो यहाँ पर भी मैं दो केबल को यूज़ कर रहा हूँ कि आप लोग कितने कंडक्टर का साइज यूज़ करें कि जो मैक्सिमम टेम्परेचर जो आपको इसके रेडियस पे मिलता है वो इसमें कम मिलेगा या इसमें कम मिलेगा। मैक्सिमम टेम्परेचर यहाँ पर मिलता है आपको सरफेस पर, ये इसकी मिनिमम वैल्यू आपको कम मिलेगी किस रेडियस के लिए वो हम लोग बात कर रहे हैं। तो देखिए आप क्या करोगे, ये आपका मैक्सिमम टेम्परेचर है, ये मैक्सिमम मिनिमम आप थ्योरम अप्लाई करोगे, ठीक है, इसको जीरो कर दोगे, मतलब कितने कंडक्टर की रेडियस के लिए ई मैक्स की वैल्यू मिनिमम होगी। कंडक्टर की रेडियस क्या हो कि ई मैक्स की वैल्यू क्या हो, मिनिमम हो। जब आप इसका वो डेरिवेशन करोगे तो ये आ जाता है R upon R is equal to one upon E, यानी जब आर की वैल्यू 0.367 ऑफ टोटल केबल के रेडियस के बराबर होगी तब कंडक्टर के सरफेस के ऊपर जो स्ट्रेस होगी वो सबसे मिनिमम आपको मिलेगी। ठीक है, ये कंडक्टर के सरफेस के ऊपर जो मैक्सिमम स्ट्रेस होता है वो सबसे मिनिमम इस रेडियस के लिए होगा जब आप इतने रेडियस का कंडक्टर यूज करोगे। सेम वोल्टेज, वोल्टेज को फिक्स रखा है, आर कैपिटल आर को फिक्स कर रखा है, आर को मैंने यहाँ पर वेरिएबल माना है, यानी ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिए। R upon R is equal to one upon E, या इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो R upon R is the E.
<clears throat> चलिए, अगर सरफेस के ऊपर इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस, सरफेस किसकी सरफेस के ऊपर, कंडक्टर की सरफेस के ऊपर इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस कितना होता है, अलग-अलग रेडियस के कंडक्टर के ऊपर, ये छोटी रेडियस है उससे बड़े रेडियस हो सकता है, ये उससे बड़ा हो सकता है, ठीक है। तो रेडियस को अगर मैं इंक्रीज करता जाऊँ, कंडक्टर का रेडियस, और इसकी सरफेस के ऊपर अगर मैं स्ट्रेस की वैल्यू, इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस की वैल्यू को देखूँ, तो पहले रेडियस को इंक्रीज करने पर ये डिक्रीज होता है, पहले डिक्रीज हो रहा है, उसके बाद ये वापस इंक्रीज होना स्टार्ट हो जाता है। सबसे मिनिमम आपको यहाँ पर मिलता है जब आर की वैल्यू 0.367 इंटू आर होती है, जो मैंने यहाँ पर दिखाया था, ठीक है। बताइए, जब आर की वैल्यू इसकी हो तब सबसे मिनिमम स्ट्रेस रखेगा, उससे आर अगर हम उससे छोटी साइज का ले लेंगे तो भी स्ट्रेस ज़्यादा है, उससे ज़्यादा की साइज का ले लोगे तब भी स्ट्रेस यहाँ पर ज़्यादा है। लेकिन यहाँ से लेकर यहाँ तक के रीजन को ये बोल रहा है ये तो स्टेबल रीजन है, और ये वाला रीजन क्या है, अनस्टेबल रीजन। अब ये स्टेबल रीजन और अनस्टेबल रीजन का फंडा क्या है, हम लोग अब इसको डिस्कस करते हैं। देखिए <clears throat> आप सपोज करिए आप केबल को मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, आपने पहले लिया है कंडक्टर, कंडक्टर के ऊपर आप लगाओगे इंसुलेशन, उसके ऊपर लगाओगे मेटेलिक शीथ। तो जब आप केबल को बना रहे हैं, कंडक्टर के ऊपर जब आप Insulator लगा रहे हो, तो कभी-कभी क्या होता है, बीच में इन दोनों के बीच में एयर ट्रैप हो जाती है, समझ ना, कंडक्टर और इंसुलेशन के बीच में एयर ट्रैप हो जाती है कभी-कभी, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पर कंडक्टर लिया है और ये आपका इंसुलेशन है, ठीक है, ये आपका इंसुलेशन है, ऐसे ही इसके बीच में एयर ट्रैप हो गई, ध्यान रखें ये बीच में एयर ट्रैप हो गई, इन दोनों के बीच में थोड़ा एयर ट्रैप हो गया है। अब आपको पता है कि एयर की जो ब्रेकडाउन स्ट्रेंथ होती है वो 30 केवी पर सेंटीमीटर होती है। जैसे ही एयर का इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस 30 केवी पर सेंटीमीटर से ज़्यादा हो जाएगा, ये अपनी इंसुलेटिंग प्रॉपर्टी को लूज कर देता है, ये आपको पता है, ठीक है। और नॉर्मली यहाँ पर जो इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस होता है, क्योंकि मेरे को नहीं पता था यहाँ पर एयर आ जाएगी, मैं तो ये मान के चल रहा था कि यहाँ पर पूरा का पूरा इंसुलेटिंग मटेरियल होगा, और जो इंसुलेटिंग मटेरियल पर जो इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस रहती है वो 40 टू 50 केवी पर सेंटीमीटर तक ही रहती है। लेकिन गलती से अगर यहाँ पर एयर आ गया तो क्या हो जाएगा, एयर का तो ब्रेकडाउन हो जाएगा, एयर का तो ब्रेकडाउन हो जाएगा, इसका मतलब एयर खुद कंडक्टर की तरह काम करने लग जाएगा। तो रियल में जो कंडक्टर का रेडियस आर नहीं होकर इतना हो गया, ज़्यादा हो गया, मतलब आप कह सकते हैं इतनी जगह पर करंट फ्लो होने की बजाय पूरी जगह पर करंट फ्लो हो रहा है, यहाँ से लेकर यहाँ तक करंट फ्लो हो रहा है।
यानी ये आर, आर प्लस ए हो गया, यानी इफेक्टिव रेडियस जहाँ पर करंट फ्लो हो रहा है वो आर की बजाय आर प्लस ए हो गया। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अब आप सोचिए, <clears throat> अगर मैंने इतने रेडियस का कंडक्टर बनाया था और मैं मान के चल रहा था कि उसको इतना इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस आना चाहिए, लेकिन आर की जगह अगर ये आर प्लस ए हो गया तो क्या हो जाएगा, इस वाले रीजन के अंदर इसका इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस ज़्यादा हो जाएगा। उस इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस के लिए तो आपने इंसुलेशन को, आपने उस, उसने इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस के लिए इंसुलेशन को डिज़ाइन ही नहीं किया, इसका मतलब इंसुलेशन आपका फेल हो जाएगा, इसलिए ये रीजन आपका अनस्टेबल रीजन है। लेकिन यहाँ पर देखिए, अगर आपने इतना रेडियस का कंडक्टर यूज़ कर रखा था, इतना इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस था, गलती से एयर ट्रैप होने पर क्या हो गया, रेडियस आर प्लस ए हो गया, तो इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस यहाँ पर रिड्यूस हो गया। रिड्यूस होने का मतलब कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि आपने तो ज़्यादा के लिए डिज़ाइन कर रखा था, कम मिल रहा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसलिए ये वाला रीजन स्टेबल रीजन है। जब भी आप कोर बनाओगे, कंडक्टर बनाओगे, उसका रेडियस हमेशा इससे कम ही होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर ये लेते हो तो सबसे बेस्ट है, बट उससे कम लोगे तब भी चलेगा। इसका मतलब स्टेबल रीजन में आर अपॉन आर की वैल्यू वन अपॉन ई से कम होनी चाहिए। बताइए यहाँ तक क्लियर है स्टेबल अनस्टेबल वाला पॉइंट? इसका मतलब आर की वैल्यू हमेशा आर अपॉन ई से कम होनी चाहिए स्टेबल के लिए, उससे ज़्यादा करोगे तो वो अनस्टेबल रीजन में चला जाएगा। <clears throat> अब ग्रेडिंग ऑफ केबल पर आते हैं। केबल की कैसे ग्रेडिंग करते हैं, इसके ऊपर ही मेनली क्वेश्चन बनता है, न्यूमेरिकल क्वेश्चन की अब मैं बात कर रहा हूँ। जैसे आपने वहाँ पर ग्रेडिंग की थी, स्टेटिक ग्रेडिंग, कैपेसिटेंस ग्रेडिंग, तो यहाँ पर भी आपको ग्रेडिंग करनी पड़ेगी। ग्रेडिंग का मतलब क्या है, आपने देखा grading means distribution of dielectric material such that the difference between maximum and minimum electrical field is reduced. अब आप सोचिए, देखिए ये आपका कोर है यानी कंडक्टर है, और ये मेटेलिक शीथ है, इन दोनों के बीच में क्या है, इंसुलेशन है। अब इंसुलेशन पर इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस सेम नहीं है, मैंने आपको बताया था अगर यहाँ पर थर्टी है तो यहाँ पर ट्वेंटी एट है, यहाँ पर ट्वेंटी सिक्स हो गया, यहाँ पर ट्वेंटी फोर हो जाएगा। इसकी सरफेस पर मैक्सिमम है और जैसे दूर जाते जाएँगे रिड्यूस होता जाएगा। आप ये चाह रहे हैं कि ऐसा नहीं हो, क्यों नहीं हो? आप सोचिए एक मिनट, समझिए क्यों नहीं हो। <clears throat> क्योंकि मैंने आपको बताया था कि अल्टीमेटली जो मेरे को Insulator यूज़ करना पड़ रहा है उसकी ब्रेकडाउन वोल्टेज, ब्रेकडाउन स्ट्रेंथ इससे तो ज़्यादा होनी चाहिए, थर्टी के we maximum से ज़्यादा होनी चाहिए ना। अब आप सोचिए मैक्सिमम के बराबर हो या उससे ज़्यादा हो, तो मैंने यहाँ पर एक ऐसा इंसुलेटिंग मेटल यूज़ किया हुआ है जिसकी ब्रेकडाउन स्ट्रेंथ थर्टी के वी पर सेंटीमीटर है। तो यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ तक तो थर्टी के वी का थर्टी के वी पर सेंटीमीटर ही लगा हुआ है। बट यहाँ पर आपने मेटल तो यूज़ कर रखा है जिसकी ब्रेकडाउन स्ट्रेंथ थर्टी के वी पर सेंटीमीटर हो, बट यहाँ पर जो इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस लग रहा है वो खाली ट्वेंटी फोर के वी पर सेंटीमीटर ही है। इसका मतलब क्या है, जो मैंने इंसुलेटिंग मेटल यूज़ कर रखा है उसको मैं पूरी तरीके से यूटिलाइज नहीं कर पा रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि मैंने मेटल तो ज़्यादा हाई कैपेसिटी का यूज़ कर लिया है, हाँ ज़्यादा हाई रेटिंग का यूज़ कर लिया है, लेकिन वहाँ पर तो इतनी इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस लगी नहीं रही है। इसका मतलब उसको आपका जो मटेरियल है वो अंडर यूटिलाइज्ड है, समझ गए, वो आपका मटेरियल अंडर यूटिलाइज है। अंडर यूटिलाइज होने से क्या हो जाएगा, <clears throat> हम चाह रहे हैं कि अंडर यूटिलाइज नहीं हो, क्योंकि अगर आपका अंडर यूटिलाइज नहीं होगा तो क्या होगा, सेम केबल हम लोग हाई वोल्टेज पे यूज़ कर सकते हैं या छोटी केबल आप वहाँ पर यूज़ कर सकते थे, <clears throat> ठीक है। आप इमेजिन करिए, एक सेकंड में आपको बता रहा हूँ, इसको एक एग्जांपल से समझिए, जैसे आप समझ रहे हैं। सपोज करिए मेरे पास एक रूम है, ठीक है, मेरे को एक, एक कोई भी मटेरियल उसके अंदर रखना है, उस रूम के अंदर मटेरियल रखना है। अगर मैं उसको पूरा का पूरा हंड्रेड परसेंट यूटिलाइज करता हूँ, सपोज करिए मेरे जो मटेरियल है, मटेरियल का वॉल्यूम मेरा हंड्रेड स्क्वायर फीट है, ठीक है, वो मेटल को मेरे को फिट करना है। तो अगर आप सपोज करिए हंड्रेड स्क्वायर फुट का ही रूम यूज़ कर लें और उसमें पूरा का पूरा मेटल मैं भ-, भर दूं, इसका मतलब इस रूम को मैंने पूरा का पूरा यूटिलाइज कर लिया, समझ रहे हैं, इस रूम को मैंने पूरा का पूरा यूटिलाइज कर लिया है कि पूरा का पूरा मेटल मैंने यहाँ पर भर दिया, तो आपको खाली हंड्रेड स्क्वायर फीट का ही मेटल यूज़ करना पड़ेगा। बट अगर आप पूरा का पूरा रूम नहीं यूटिलाइज कर पाते हैं, खाली उसका फिफ्टी परसेंट ही यूज़ कर पाते हैं, फिफ्टी परसेंट ही यूटिलाइज कर पा रहे हैं, इसका मतलब आपको रूम कितने साइज का लेना पड़ेगा, 200 स्क्वायर फीट का रूम लेना पड़ेगा अगर आप 50% यूज़ कर पा रहे हैं। तो अंडर यूटिलाइजेशन के केस में क्या हो जाता है, आपको ज़्यादा बड़ा साइज चाहिए होता है, ठीक है। अगर आप इसको यूटिलाइज नहीं कर पा रहे हैं तो इंसुलेशन आपको ज़्यादा थिकनेस का यूज़ करना पड़ रहा है, ज़्यादा इंसुलेशन यूज़ करना पड़ रहा है। अगर आप इसको पूरा यूटिलाइज करते हैं तो कम साइज का लेना पड़ता, समझ गए। अगर मैं पूरा का पूरा, अगर ये पूरा का पूरा यूनिफॉर्म होता ना तो मैं कम थिकनेस का मेटल भी यहाँ पर यूज़ कर सकता था। यही मैंने आपको बताया है। <clears throat> अगर आप मैक्सिमम और मिनिमम स्ट्रेस के बीच में डिफरेंस को कम कर दें, उसी को हम बोलते हैं ग्रेडिंग। उससे क्या हो जाएगा, स्मॉलर साइज की केबल हम लोग यूज़ कर सकते हैं। स्मॉलर साइज की केबल मैं यहाँ पर यूज़ कर सकता हूँ, या अगर मैं सेम साइज की केबल यूज़ करूँगा तो ज़्यादा वोल्टेज के लिए मैं यूज़ कर सकता हूँ। जैसे अगर मैं सेम इसको यूज़ करूँ तो मैं ज़्यादा मेटल रख सकता हूँ, 200 स्क्वायर फुट का मेटल रख सकता हूँ, ठीक है। आगे समझ में। तो ग्रेडिंग ऑफ केबल का मतलब है कि इंसुलेशन पर जो इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस यूनिफॉर्म नहीं है उसको किसी तरह यूनिफॉर्म बनाए, it is called the grading. बताइए यहाँ तक क्लियर हो रहा है नहीं आ रहा? अवेलेबल है, कल तक अवेलेबल हो जाएँगे। यहाँ तक क्लियर हो रहा है? ग्रेडिंग का मतलब क्या है? सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है ये केबल के अंदर। ग्रेडिंग का मतलब है कि इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस को आपको यूनिफॉर्म बनाना है, एकदम यूनिफॉर्म नहीं बन सकता, तो अभी हमें क्या करना है, इनके बीच का डिफरेंस कम करना है। जैसे अभी 30 और 24 है, अगर ये 30 और 28 भी हो जाए तब भी बेटर है। इससे आप साइज़ को कम कर लोगे या सेम साइज यूज़ करोगे तो आप ज़्यादा वोल्टेज तक इसको यूज़ कर पाओगे, ठीक है, क्लियर है। देखिए दो तरह की ग्रेडिंग हो सकती है, एक एक कैपेसिटेंस ग्रेडिंग और दूसरी है इंटरसीथ ग्रेडिंग। तो कैपेसिटेंस ग्रेडिंग के अंदर मैं आके चल रहा हूँ पहले। <clears throat> Electrical stress, electrical field intensity कैसे निकालते हैं? लैम्डा यानी अपॉन टू पाई एप्सिलॉन एक्स, ठीक है। ये आपका वो है चार्ज, चार्ज पर यूनिट। आप चाहते हैं, अभी आपने देखा कि ये एक्स के यहाँ पर लैम्डा कांस्टेंट है, टू पाई कांस्टेंट है, वेरिएबल क्या है ई एक्स। ये आपको कांस्टेंट बनाना है। अगर आप चाहते हैं कि ई एक्स की वैल्यू कांस्टेंट रहे, यानी हर डिस्टेंस के ऊपर इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस या इलेक्ट्रिकल फील्ड इंटेंसिटी कांस्टेंट रहे, ये दो तो कांस्टेंट ऑलरेडी हैं, तो आपको एप्सिलॉन एक्स को कांस्टेंट बनाना पड़ जाएगा।
सिंपल सी बात है ना, क्योंकि लैम्डा और टू पाई तो ऑलरेडी कांस्टेंट है, ये दोनों वेरिएबल हैं, क्योंकि आप अलग-अलग परमिटिविटी के मेटल यूज़ कर सकते हो। एक्स डिस्टेंस आपका चेंज हो रहा है, इसका मतलब क्या है कि जो आपका एप्सिलॉन है it should be K upon X, यानी जैसे जैसे आप डिस्टेंस से दूर जाते जाओगे आपको ऐसा मेटल यूज़ करना है जिसकी परमिटिविटी कम होती जाए। <clears throat> मतलब एक मेटल नहीं यूज़ करना है, इसके अकॉर्डिंग क्या करना है, ये आपका कोर है और ये सीथ है, तो आपको अलग-अलग तरह के मेटल यूज़ करने चाहिए इसके अकॉर्डिंग। यहाँ पर एक अलग, आपने अलग डायलेक्ट्रिक मेटल यूज़ कर लिया, यहाँ पर आपने एक अलग डायलेक्ट्रिक मेटल यूज़ कर लिया, फिर यहाँ पर आपने एक अलग डायलेक्ट्रिक मेटल यूज़ कर लिया, अलग-अलग। और जैसे जैसे आप दूर जाते जाओगे उसकी एप्सिलॉन यानी उसकी परमिटिविटी कम होती जानी चाहिए। ठीक है, ये चीज़ क्लियर है। बट अगर हम एग्जैक्टली इक्वल बनाएँ इसको, एकदम इसको मैं कांस्टेंट बना लूँ, तब तो भाई आपको इनफाइनाइट मेटल यूज़ करने पड़ेंगे, तब तो इनफाइनाइट मेटल यूज़ करने पड़ेंगे, जो रियल में प्रैक्टिकल सॉल्यूशन नहीं है। तो प्रैक्टिकल सॉल्यूशन क्या है, आप खाली दो तीन डायलेक्ट्रिक मेटल ही यूज़ करें जिसकी permittivity epsilon one, epsilon two, epsilon three, R one, R two, R three के अंदर हो जाए। दो तीन मेटल ही यूज़ करें, सिंपल सी बात है। एग्जैक्टली आपको कांस्टेंट चाहिए, ई की वैल्यू बिल्कुल कांस्टेंट चाहिए ऐसे, तब तो आपको इन्फिनाइट मेटल यहाँ पर यूज़ करेंगे। अब क्वेश्चन ये उठता है कि अगर आप तीन तरह के भी मेटल यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं जिसकी permittivity epsilon one, epsilon two, epsilon three है, तो किसको कोर के पास में लगाना है और किसको कोर से दूर लगाना है, वो हम हमें यहाँ पर फाइंड आउट करना है। ये आपका फाइंड आउट होता है कैपेसिटेंस ग्रेडिंग का। ठीक है, यहाँ तक चीज़ क्लियर है। अब आप आइए, इसमें दो केसेस हो सकते हैं। तो कैपेसिटेंस ग्रेडिंग के अंदर आप एक मेटल यूज़ नहीं कर रहे हैं, आप तीन या चार या दो तीन चार, आप अलग-अलग तरह की परमिटिविटी वाले इंसुलेटिंग मेटल यूज़ कर रहे हैं। आप उसके अंदर दो केसेस पॉसिबल हो सकते हैं। पहला केस है कि अगर हम लोग फैक्टर ऑफ सेफ्टी को इक्वल करें, सभी डायलेक्ट्रिक मेटल की फैक्टर ऑफ सेफ्टी को मैं अगर मैं सेम रखूं, फैक्टर ऑफ सेफ्टी क्या होता है, dielectric strength of the material divide by E at the surface of the conductor. Surface के ऊपर इलेक्ट्रिकल फील्ड मैक्सिमम होता है, उससे भी कितना ज़्यादा डायलेक्ट्रिक मेटल का मेटल आपने यूज़ कर रखा है, समझ रहे हैं। जैसे सपोज करिए एक आप मकान बना रहे हैं, <clears throat> उस मकान की छत को बनाने के लिए Civil Engineering के अकॉर्डिंग आपको 60 बैग ऑफ सीमेंट चाहिए हैं, ठीक है। Civil Engineering की कैलकुलेशन के अकॉर्डिंग आपको 60 बैग चाहिए सीमेंट के, लेकिन आपने 60 की जगह 120 बैग डाल दिए। इसका मतलब आप 2 टाइम्स फैक्टर ऑफ सेफ्टी लेके चल रहे हैं, जितने चाहिए थे उससे आपने डबल डाल दिया। ये फैक्टर ऑफ सेफ्टी है, डबल मैं सेफ्टी लेके चल रहा हूँ कि अगर अर्थक्वेक आ जाएगा तब भी मेरा मकान बचा रहे, ये आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो मैक्सिमम इलेक्ट्रिकल फील्ड है वो सरफेस के ऊपर सपोज करिए 30 केवी पर सेंटीमीटर है, लेकिन आपने ऐसा डायलेक्ट्रिक मेटल यूज कर लिया जिसकी स्ट्रेंथ 60 केवी पर सेंटीमीटर है, डबल। इसका मतलब आप डबल सेफ्टी लेके चल रहे हैं, डबल। कोई 30 भी लेके चलते तब भी काम चलता, लेकिन मैंने उसको डबल ले लिया, इसका मतलब आपने फैक्टर ऑफ सेफ्टी को डबल कर दिया है। समझ में आ गया फैक्टर ऑफ सेफ्टी? जो रियल में आप मेटल यूज कर रहे हैं उसकी डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ कितनी है और मैक्सिमम डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ जो आपको सरफेस पे मिलती है वो कितनी है। हमें अब यहाँ पर क्या करना है, फर्स्ट वाले केस में आपको अलग-अलग डायलेक्ट्रिक मेटल यूज कर रहे हैं, लेकिन सबका फैक्टर ऑफ सेफ्टी आप सेम लेके चलोगे, ये फैक्टर ऑफ सेफ्टी सेम लेके चलेंगे। तो ये इसकी डेरिवेशन मैं नहीं बता रहा हूँ, खाली मैं आपको ये बता रहा हूँ कि कैसे लेके चलते हैं। तीन मेटल मैंने यूज़ किए हैं, एप्सिलॉन 1, एप्सिलॉन 2, एप्सिलॉन 3। इनका डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ है जी वन, जी टू, जी थ्री। ये इसकी स्ट्रेंथ है जी वन, जी टू, जी थ्री। जब आप इसको निकालते हो तो देखो ये ऐसा आता है, देखिए epsilon 1 G one into R, epsilon 2 G two into R one, epsilon 3 G three into R two. इसकी डेरिवेशन मैं नहीं कर रहा हूँ, जस्ट मैं आपको बता रहा हूँ। ये आपका आर है, ये आर वन है और ये are to है, ठीक है। जब इसकी डेरिवेशन करोगे तो ये आएगा। <clears throat> अब देखिए आर सबसे छोटा है, आर वन उससे बड़ा है, are to उससे भी बड़ा है, आर छोटा है, आर वन उससे बड़ा है, are to उससे भी बड़ा है, ठीक है। लेकिन ये सब कांस्टेंट है। आर सबसे, सबसे छोटा है, इसका मतलब क्या हो जाएगा, एप्सिलॉन जी वन सबसे ज़्यादा हो जाएगा, क्योंकि ये कम है, सबसे कम है, उसके बाद कम ये है तो ये उससे बड़ा हो जाएगा।
एप्सिलॉन थ्री जी थ्री उससे कम बड़ा हो जाएगा। ये समझ में आ रहा है ना? मैथमेटिक्स से आप करके देख लीजिए, अगर आप नहीं कर पा रहे हैं कोई भी वैल्यू पुट करके देख लीजिए, क्योंकि इसकी वैल्यू सबसे सब इक्वल है, इसकी वैल्यू कम है मतलब सबसे ज़्यादा होगा, ठीक है। ये तो यहाँ पर हम लोग ग्रेडिंग कैसे करेंगे, <clears throat> जिस इंसुलेटिंग मेटल की dielectrical strength multiply by permittivity का प्रोडक्ट सबसे ज़्यादा होगा वो आप कंडक्टर के पास में लगाते हैं। समझ में आ गया? जिस भी मेटल की permittivity multiply by dielectric strength, G one G two G three क्या है, डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ है। ये आपको याद में रखना है। जिस इंसुलेटिंग मेटल का permittivity multiply by dielectric strength सबसे ज़्यादा होगा वो आप कंडक्टर के पास में लगाओगे और उसके बाद ऐसे ऐसे दूर जाते जाओगे। ये आपका केस वन है। राम राम गुजर जी, क्लियर है चीज़? ये मैंने प्रूफ नहीं किया है, खाली लिख दिया है, ध्यान रखिए। <clears throat> डिटेल, डिटेल क्लास होगी उसमें हम लोग इसको प्रूफ करेंगे। So material with highest epsilon into G should be placed near to the conductor and outer layer should be in the descending order of the product of epsilon into G. Clear हो गया? जिसकी परमिटिविटी और डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ का प्रोडक्ट सबसे हाई है वो आप कंडक्टर के पास में लगाओगे। अब सेकंड केस पे आ रहे हैं। <clears throat> वहाँ पर मैंने फैक्टर ऑफ सेफ्टी सेम लिया था, ठीक है। अब यहाँ पर मैं फैक्टर ऑफ सेफ्टी सेम नहीं ले रहा हूँ, क्या सेम ले रहा हूँ? Maximum value of electrical field is same. Again ध्यान रखिए, ये है कैपेसिटेंस ग्रेडिंग, जहाँ पर आप अलग-अलग डायलेक्ट्रिक मेटेरियल यूज कर रहे हैं, एक मेटेरियल नहीं यूज कर रहे, अलग-अलग डायलेक्ट्रिक मटेरियल यूज कर रहे हैं। एक की परमिटिविटी एप्सिलॉन वन है, दूसरे की एप्सिलॉन टू है, तीसरे की एप्सिलॉन थ्री है। बट आप ये करके चलेंगे कि तीनों के अक्रॉस जो मैक्सिमम इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस लगेगा वो सेम होना चाहिए, ठीक है। देखिए इसको जब आप लेके चलोगे तो ये ऐसा आता है, epsilon one into R, epsilon two into R one plus F, sorry, अगेन इसको मैंने भी प्रूफ नहीं किया है, खाली लिख रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है। यही सेम चीज़ है, ये आपका आर है, ये आर वन है और ये are to है। आर सबसे सबसे छोटा है, फिर आर वन, फिर आर थ्री, <clears throat> are small है, फिर आर वन, फिर are to. ये सबसे कम है, इसका मतलब एप्सिलॉन वन सबसे ज़्यादा होगा, उसके बाद ये है तो एप्सिलॉन टू उससे ज़्यादा होगा, ये सबसे सॉरी are to, epsilon three उससे भी कम होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप मेटल को कैसे प्लेस करोगे? जिस मेटल की परमिटिविटी सबसे हाईएस्ट है वो आप कंडक्टर के पास में लगाओगे, उसके बाद ऐसे डिसेंडिंग ऑर्डर में जाते जाओगे। वहाँ पर हम ले रहे थे एप्सिलॉन और जी का प्रोडक्ट जब फैक्टर ऑफ सेफ्टी सेम हो, लेकिन अगर इलेक्ट्रिकल फील्ड स्ट्रेंथ सेम हो तो जो सबसे हाईएस्ट है कोर पे लगाओगे, फिर इससे डिसेंडिंग ऑर्डर के अंदर जाते जाओगे। इसका मतलब समझना, ये हमने माना है कि इलेक्ट्रिकल फील्ड स्ट्रेंथ आपका सेम है, मतलब इसके लिए भी देखिए इस जगह पर मैक्सिमम होगा, इसके लिए ये भी जी मैक्स होगा, इस इंसुलेटिंग मेटल के लिए यहाँ पर हाईएस्ट होगा तो वो जी मैक्स हो जाएगा, तीसरे वाले इंसुलेटिंग मेटल के लिए यहाँ पर हाईएस्ट होगा तो वो जी मैक्स हो जाएगा। यानी तीनों इंसुलेटिंग मेटल के लिए जो इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस है वो मैक्सिमम होगा, ठीक है। सरफेस के ऊपर ध्यान रखिए, डिस्टेंस के ऊपर ये रिड्यूस होता जाता है। <clears throat> क्लियर है चीज? ऐसे सेम ई मैक्स हमने सेम लिया हुआ है। अगर maximum working stress G max हो तो ऑपरेटिंग वोल्टेज यहाँ पर कितना हो जाएगा, ये हमें निकालना है। ऑपरेटिंग वोल्टेज देखिए, ये आपका एक पर्टिकुलर वोल्टेज पर होगा, ये आपका कंडक्टर है, ये मैंने को मान लिया रेफरेंस यानी ग्राउंड पोटेंशियल पर सबसे लास्ट वाला। तो पूरा का पूरा वोल्टेज हम लोग कैसे निकाल लेंगे भाई, ये वाला वोल्टेज, ये वाला वोल्टेज और ये वाला वोल्टेज, तीनों वोल्टेज का सम होगा ना, ये वोल्टेज, ये वोल्टेज, ये वोल्टेज, ठीक है। ये वाला वोल्टेज G max R R R one upon R, ये आ गया। ये मैंने उसी से निकाला, ये जो फॉर्मूला मैंने निकाला था ना, जी मैक्स का जो मैंने फॉर्मूला निकाल रहा था, जी मैक्स का फॉर्मूला, ये आपका V upon small R L N R upon R, उसी से निकाला है। अब ये तीन अलग अलग वोल्टेज लेके चल रहे हैं, ये हो गया वी वन, ये हो गया वी टू और ये हो गया वी थ्री। अगर आप इसको वी वन ले रहे हो, ये वी टू ले रहे हो, इसको वी थ्री ले रहे हो, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा वोल्टेज आप यहाँ पर फाइंड आउट कर दोगे। इसके ऊपर न्यूमेरिकल आता है, वो मैं करके बता रहा हूँ, उससे आपको ये भी क्लियर हो जाएगा कि कैपेसिटेंस ग्रेडिंग करने के ऊपर आप मेटल की कॉस्ट को कैसे कम कर सकते हो। कैपेसिटेंस ग्रेडिंग के अंदर हम लोग डिफरेंट डिफरेंट मेटल के डायलेक्ट्रिक मेटल यूज़ कर रहे हैं। देखिए, एक डायलेक्ट्रिक मेटल नहीं यूज़ कर रहे हैं, आप नंबर ऑफ डायलेक्ट्रिक मेटल को यूज़ कर रहे हो। <clears throat> चलिए, ये मैं आपको बता रहा हूँ कैसे निकालोगे। इसको तो आप खुद कर लेना, ये मैं आपको बता दूँ, ये मैं सेकंड वाला करके बता देता हूँ मैं, ये वाला। The conductor and the overall diameter of a single core cable is the 3 centimeter and the 8.5 centimeter. ये डायमीटर है, कोर का डायमीटर, ठीक है, 3, रेडियस कितनी हो जाएगी 1.5, इसका आधा कर दोगे 1.5, ये हो जाएगा 4.25, ठीक है। देखिए मैं यहाँ पर एक बार बना देता हूँ, समझना इस चीज़ को, बहुत इंटरेस्टिंग है, इससे ये चीज़ पूरी क्लियर हो जाएगी। देखिए <clears throat> सिंगल कोर की केबल है, ये डायमीटर है आपका, रेडियस मान लीजिए 1.5 सेंटीमीटर और ओवरऑल है 4.25, ठीक है। रेडियस निकाल दी मैंने डायमीटर को हाफ करके।
आप यहाँ पर दो डायलेक्ट्रिक मेटल यूज कर रहे हैं, यानी कंडक्टर और सीथ के बीच में जो इंसुलेटिंग मटेरियल है ना, डायलेक्ट्रिक मटेरियल, ये सिंगल नहीं यूज कर रहे हैं, कितने यूज कर रहे हैं आप, दो यूज कर रहे हो, जिसकी परमिटिविटी है, एक की परमिटिविटी है फाइव और दूसरे की है नाइन, ठीक है। दो मेटल आपने यूज कर लिया है। आप मैंने आपको बताया था जिसकी परमिटिविटी हाई होती है वो कंडक्टर के पास में होता है, तो यहाँ पर इसकी परमिटिविटी जो नाइन वाला है वो हम लोग इसके पास में रखेंगे और जिसकी परमिटिविटी कम है उसको दूर रखोगे, ठीक है। ये अभी हम लोग प्रूफ कर चुके हैं, जो कोर के पास में होगा उसकी परमिटिविटी हाई होनी चाहिए। तो दो मेटेरियल हम लोग यूज़ कर रहे हैं, ये और ये, ठीक है। वर्किंग स्ट्रेस थर्टी केवी पर सेंटीमीटर है। आपको thickness of each layer of dielectric material बतानी है, ठीक है। थर्टी केवी पर सेंटीमीटर इसकी वर्किंग स्ट्रेस है। आपको थिकनेस ऑफ हर डायलेक्ट्रिक मटेरियल की थिकनेस आपको यहाँ पर फाइंड आउट करनी है। ये मेरे को पता है वन पॉइंट फाइव, ये मेरे को पता है फोर पॉइंट फाइव, ये मेरे को नहीं पता, ये रेडियस मेरे को नहीं पता, ठीक है। इसको आप मान लीजिए, इसको मैंने मान लिया आर वन, इसको मैंने मान लिया आर वन, ठीक है। अभी मैंने आपको बताया था epsilon one into R, epsilon two into R one, ठीक है। ये चीज़ क्लियर है। ये आपका है नाइन आर, रेडियस कितना है वन पॉइंट फाइव, ये है फाइव, इसका आर वन हमें यहाँ पर फाइंड आउट कर लेंगे, तो हो जाएगा nine into one point five divide by five, ठीक है। निकालिए कितना आता है, nine into one point five divide by five, ये आ जाएगा टू पॉइंट सेवन, ठीक है। ये आपका टू पॉइंट सेवन आ गया, ठीक है। यहाँ पर आपको थिकनेस निकालनी थी, थिकनेस, इसकी थिकनेस पहले वाले की आपने टी वन मान ली, टी वन कैसे निकाल लोगे ये आपको पता है, ये आर वन निकाला मैंने टू पॉइंट सेवन और ये वन पॉइंट फाइव, तो two point seven minus one point five thickness का है ये, यानी कितना हो जाएगा वन पॉइंट टू सेंटीमीटर का। और जो दूसरा है, दूसरा इंसुलेटिंग मेटल की थिकनेस आपने मान लिया टी टू, ये हो जाएगा four point two five minus R one, four point two five minus two point seven.
ये आ जाएगा 1.55 सेंटीमीटर। बताइए <clears throat> यहाँ तक किसी को कोई डाउट है? क्लियर है यहाँ तक? अब इसका दूसरा पार्ट देखिए। In the previous question find out the operating voltage. अगर आपने दो डायलेक्ट्रिक मेटल यूज कर रखे हैं तो इस केबल को मैं कितनी वोल्टेज तक यूज कर लूँगा, ये हम लोग डिस्कस करेंगे। एक बार ये पूरे कंप्लीट करते हैं, ठीक है। तो वोल्टेज मैंने आपको बताया था, वोल्टेज निकालने का फॉर्मूला, ये आपका वोल्टेज निकालने का फॉर्मूला था, ठीक है। तो वोल्टेज निकालने का फॉर्मूला देखिए, वी ये हो जाएगा G max R L N R one upon R plus G max R one L N R two upon R, ठीक है। आर का मतलब यहाँ पर कैपिटल आर मान लीजिए, पूरी जो है आर अपॉन, ठीक है। जी मैक्स की वैल्यू देखिए क्या है, जी मैक्स की वैल्यू थर्टी के वी पर सेंटीमीटर, ये आपका थर्टी के वी पर सेंटीमीटर है। कोर का रेडियस था वन पॉइंट टू फाइव और आर वन निकला आपका टू पॉइंट सेवन, ठीक है। थर्टी, आर वन हमने निकाला one point two point seven और ओवरऑल रेडियस था हमारा फोर पॉइंट टू फाइव। कितनी वोल्टेज के अंदर हम लोग इसको यूज़ कर सकते हैं ये निकाल रहे हैं। टू पॉइंट सेवन को मैंने डिवाइड किया वन पॉइंट फाइव से, वन पॉइंट एट, ये आ जाएगा eighty one. Four point two five divide by two point seven, इसका आप नेचुरल लॉग लीजिए, into thirty into two point seven, thirty six point seven four, hundred seventeen point seven four आ रहा है के वी। बताइए एक सौ सत्रह पॉइंट सेवन फोर के वी तक आप इसको यूज़ कर सकते हो, ठीक है। ध्यान रखिए, ये मेरा, मैंने इसको आप आर एम एस माना हुआ है तो आर एम एस को लेकर ही मैं इसको आर एम एस ही लेकर चल रहा हूँ। अगर पीक होगा तो ये पीक हो जाएगा। <clears throat> अब आप इसको समझिए, जो भी मैं अभी आपको थ्योरी समझा रहा था ना, जैसे दो डायलेक्ट्रिक मेटल को यूज़ करने का एडवांटेज क्या है जो मैं आपको बता रहा था। अगर आप एक सिंगल डायलेक्ट्रिक मेटल यूज़ करते हैं, क्या हुआ, कुछ चेंज आ रहा है क्या, अलग आ रहा है क्या? अच्छा सॉरी, एक मिनट, मैंने गलत कर दिया यहाँ पर। ये 26.45 है, 36.74, 63.19, सही है, 63.19 के भी तक हम लोग यूज़ कर सकते हैं। इसका सेकंड वाला पार्ट देखिए, what will be the operating voltage. अगर आप दो डायलेक्ट्रिक मेटेरियल नहीं यूज़ करें, यानी हम कैपेसिटेंस ग्रेडिंग नहीं करते हैं और एक ही मेटेरियल को यूज़ करें, ठीक है, जिसकी परमिटिविटी 5 हो, तो उसको कितने वोल्टेज तक हम लोग यूज़ कर सकते हैं, उसको हम लोग कितने वोल्टेज तक यूज़ कर सकते हैं। अगर आप कैपेसिटेंस ग्रेडिंग को नहीं करते हो तो कितने वोल्टेज तक आप इसको यूज़ कर सकते हो। देखिए ये हमने बता रहा हूँ, इसका मतलब क्या हो जाएगा, आप एक ही मेटल को यूज़ कर रहे हो, ये मेरा कोर हो गया और उसके बाद एक सिंगल डायलेक्ट्रिक मेटल को आप यहाँ पर यूज़ करोगे जिसकी परमिटिविटी कितनी है, 5। ये रेडियस 1.5 और ये पूरी की पूरी 4.25, यही है ना, 1.5 और 4.25। अब यहाँ पर आपके पास में एक ही मटेरियल है, तो वोल्टेज देखिए कैसे निकालोगे, जी मैक्स सेकंड वाले का, आर एक ही मेटल है, L N R upon R, R upon R, एक ही मेटल है, thirty K V into one point five L N four point two five upon one point five, ये आ रहा है forty six point eight four K V, यही आ रहा है, कंफर्म कर दीजिए। अब ये आपको एडवांटेज समझ में आ गया होगा। अगर आप कैपेसिटेंस ग्रेडिंग नहीं करते, ठीक है, बिल्कुल सेम साइज का केबल की भी लेके चल रहा हूँ, वही 4.25 आउटर रेडियस है, ठीक है, तो सेम साइज के केबल को आप खाली 46.84 केवी तक ही यूज़ कर सकते थे, लेकिन आपने कैपेसिटेंस ग्रेडिंग की तो आप उसको हाई वोल्टेज तक पर भी यूज़ कर सकते हैं। हो गया क्लियर? आपने कैपेसिटेंस ग्रेडिंग की इसलिए आप उसको हाई वोल्टेज तक यूज़ कर सकते हैं, अदरवाइज अगर आप नहीं करते तो खाली आप 46.84 केवी तक ही उसको यूज़ कर सकते थे। जो मैंने आपको यहाँ पर स्टार्टिंग में लिखवाया था ग्रेडिंग का एडवांटेज क्या होता है, ये चीज़ यहाँ पर एक बार दोबारा आपको बता देता हूँ। So same size cable can be use for the high voltage, दिख रहा है? So same size cable can be use for the high voltage. तो आप हाई वोल्टेज पर आप यूज़ कर सकते हो, पहले इतनी वोल्टेज पे नहीं यूज़ कर सकते थे। कैपेसिटेंस ग्रेडिंग के अंदर हम लोग क्या करते हैं, नंबर ऑफ डायलेक्ट्रिक मेटल को यूज़ करते हैं, ठीक है। ये आप एक बार खुद करके देख लेना, ये वाला क्वेश्चन नहीं होगा तो हम लोग फिर बाद में डिस्कस करेंगे। अब दो तरह की ग्रेडिंग होती है। <clears throat> ग्रेडिंग का पर्पस मैंने आपको बताया था कि जो इंसुलेटिंग मेटल है उस पर इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस को आपको यूनिफॉर्म बनाना है, मैक्सिमम और मिनिमम के बीच का डिफरेंस आपको कम करना है। एक हो गई कैपेसिटेंस ग्रेडिंग, दूसरी होती है इंटरसीथ ग्रेडिंग। कैपेसिटेंस ग्रेडिंग के अंदर हम लोग number of dielectric metal use करते हैं, बट यहाँ पर हम लोग एक ही मेटल यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर हम लोग सिंगल डायलेक्ट्रिक मेटल यूज़ करेंगे, अलग-अलग नहीं यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। बट यहाँ पर नंबर ऑफ सीथ ज़्यादा लोगे, सीथ एक नहीं ले रहे हैं बल्कि सीथ आप ज़्यादा यहाँ पर यूज़ कर रहे हो, सिंगल सीथ की जगह ज़्यादा सीथ यूज़ कर रहे हो जो मेटल की बनी होती है। अब आप क्या करोगे, एक ट्रांसफार्मर को यूज़ करोगे, To maintain the potential of sheath at a particular voltage value. आप ट्रांसफार्मर को यूज करके शीथ के वोल्टेज को कांस्टेंट बनाओगे, आप बना रहे हो, ठीक है, ऑक्सिलरी ट्रांसफार्मर को यूज करके, so that the maximum stress at the surface of each sheath is remain same. वहां पर आपने अलग-अलग मेटल को यूज करके मैक्सिमम स्ट्रेस को सेम रखा था, यहाँ पर आप एक ही मेटल को यूज करके मैक्सिमम स्ट्रेस को सेम बनाओगे, लेकिन उसके लिए आपको बहुत ज़्यादा शीथ यूज करनी पड़ेगी, ऑक्सिलरी ट्रांसफार्मर यूज करना पड़ेगा। देखिए ये कोर है, यहाँ से लेकर यहाँ तक ध्यान रखें, ये जितने भी इंसुलेटिंग मेटल है ना सब सेम है, बट बीच में हमने शीथ यूज कर ली है मेटल की। ये शीथ है, ये शीथ है, यही मेटल इसके बीच में भी सेम मेटल है, यहाँ पर भी सेम मेटल है, यहाँ पर भी सेम मेटल है, ये शीथ आपने यूज कर ली है। ये ट्रांसफार्मर है, देखिए इसको अगर आपने रेफरेंस मान लिया तो इसके वोल्टेज को आपने मेंटेन कर लिया वी के ऊपर, ये सबसे हाईएस्ट वोल्टेज होगा ना जो इसके पास में है, इसको आप मेंटेन कर रहे हो वी टू के ऊपर, इसको मेंटेन कर रहे हो वी वन के ऊपर, <clears throat> ठीक है। जो भी कोर के पास में होगा उसका वोल्टेज ज़्यादा होगा, फिर वोल्टेज यहाँ पर इसको लास्ट वाले को हम लोग जीरो मान लेते हैं जो रेफरेंस है। तो जब हम लोग जी मैक्स निकालते हैं, अगेन डेरिवेशन में नहीं कर रहा, वो ये आता है V upon R L N alpha, alpha square plus alpha plus one. यहाँ पर अल्फा का मतलब इनका रेशो है, ध्यान रखिए, आर वन अपॉन आर, ये हमने एक सेम रखा है, R two upon R one, R upon R two, ठीक है। मतलब इनके बीच का जो रेशियो हमने सेम लेके चलना है, R one upon R O, R two upon R O, R upon R O, तो ये वैल्यू यहाँ पर आपको मिल रही है। अब आप देखिए इंटरशीथ से मैं प्रूफ कर रहा हूँ कि इसको करने का एडवांटेज क्या है, ये एक बार आप देखिए, ये चीज़ क्लियर है। अल्फा दैट मत ध्यान रखिए, आर वन हमेशा आर से ज़्यादा है, आर टू आर वन से ज़्यादा है, तो अल्फा की वैल्यू हमेशा क्या है, it is always greater than one, यानी alpha is always greater than one. Alpha की वैल्यू हमेशा वन से ज़्यादा है। अब देखिए <clears throat> सोचिए अगर मैं यहाँ पर ऐसा नहीं करता, मल्टीपल सीथ नहीं यूज़ करता और मैं खाली एक सिंगल सीथ यहाँ पर यूज़ कर लेता, मतलब ये ऐसा होता, सपोज करिए ये मेरा स्मॉल आर का था और ये कैपिटल आर। नॉर्मल अगर मैं ग्रेडिंग नहीं करता तो ऐसे ही करता, तो इस तरह की केबल होती, ये आर होता और ये आपका आर होता, कैपिटल आर होता। अगर आप ग्रेडिंग नहीं करते, विदाउट ग्रेडिंग की बात कर रहे हैं, जब आप ग्रेडिंग नहीं करते तब आप जी मैक्स कैसे निकालते हैं? V upon small R L N R upon R, ठीक है, क्योंकि ये तो आर है, डायरेक्ट जो फॉर्मूला मैंने यहाँ पर लगा दिया। इसको आप ऐसे करोगे, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ R upon R two, R two upon R one, R one upon R, ऐसे लिख सकते हैं ना, क्योंकि alpha R one R one cancel हो जाएगा, R two R two cancel हो जाएगा, तो कैपिटल आर अपॉन आर ही बचेगा ये, ठीक है। ये आपने अल्फा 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 माना है, ध्यान रखा है ना, वहाँ पर मैंने इसको क्या माना है, अल्फा, ये आपने अल्फा माना है ये सब, तो ये सब अल्फा है। So V upon R L N alpha alpha alpha, क्या हो जाएगा, अल्फा का क्यूब, तो ये हो जाएगा three R, three R L N alpha, G max आ गया, ठीक है। अब आप देखिए, जब आपने ग्रेडिंग कर रखी है तब ये है, और ग्रेडिंग नहीं करने पर ये है, दोनों के बीच का रेशो हम लोग निकाल लेते हैं ताकि हमें पता लग जाए कि ग्रेडिंग का एडवांटेज क्या मिलेगा। देखिए यहाँ पर मैं निकाल के बता रहा हूँ, जी मैक्स ग्रेडिंग के साथ में, जी मैक्स विदाउट ग्रेडिंग, ठीक है। ग्रेडिंग के साथ में क्या है, V R N alpha, alpha square plus alpha plus one, वो ये है।
R L N alpha, alpha square plus alpha plus one, ठीक है, ग्रेडिंग के साथ वाला ये मैं बता दिया। इसको मैं दूसरे पेन से लिख देता हूँ। विदाउट वाला कितना आ रहा था, V upon three R L N alpha, ठीक है। अब आप देखिए वी से वी यहाँ पर कैंसिल आउट हो जाएगा, आर से आर यहाँ पर कैंसिल आउट हो जाएगा, यानी यहाँ पर बचा three L N alpha L N alpha alpha square plus alpha plus one, ठीक है। अब अल्फा की वैल्यू वन से ज़्यादा है, अल्फा की वैल्यू वन से ज़्यादा है, ठीक है। इसका मतलब इसकी जो वैल्यू है इससे ज़्यादा होगी, अल्फा वन से ज़्यादा है तो वन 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 थ्री से ज़्यादा ही मिलेगा ये आपको, थ्री से आपको ये ज़्यादा ही मिलेगा, ठीक है। इसका मतलब it is less than one, तो जी मैक्स, जी मैक्स विदाउट, क्योंकि डिनोमिनेटर की वैल्यू न्यूमरेटर से ज़्यादा है, अल्फा वन से ज़्यादा है, इससे ज़्यादा हो जाएगा थ्री अल्फा से, कि वन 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 से भी ज़्यादा आपको मिलेगा, थ्री से भी ज़्यादा मिलेगा ये, समझ रहे हो। अगर ये वन होता तभी three into L N alpha होता, थ्री इंटू एल एन अल्फा, अगर ये वन होता, लेकिन वन से ज़्यादा है, इसका मतलब इसकी वैल्यू इससे ज़्यादा होगी, ठीक है। ये ऐसे अलग अलग समझ गया। अगर ये वन होता तो three into L N alpha हो जाता। <clears throat> तो यहाँ पर ये हमने प्रूफ कर दिया, वी कैन से अगर हम लोग मल्टीपल इंटरशीथ को यूज़ करेंगे तो इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस यहाँ पर रिड्यूस हो जाएगी। इसको बोलते हैं इंटरशीथ ग्रेडिंग, कैपेसिटेंस ग्रेडिंग और इंटरशीथ ग्रेडिंग दो अलग-अलग चीज़ हो गई, ठीक है। अगर आपको वोल्टेज निकालना है, वही देखिए यहाँ पर वो आपको फॉर्मूला वही है, आर वन अपॉन आर, वो अल्फा कर दिया, R two upon R one को अल्फा कर दिया, capital R upon R two उसको अल्फा कर दिया। तो ये आप इस वाले फॉर्मूले को यूज़ करके वोल्टेज निकाल सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर देखिए जो मैंने यहाँ पर लिखा है, जो ग्रेडिंग थ्योरी है वो मोस्टली थ्योरेटिकल है, ठीक है, मतलब इसका कोई प्रैक्टिकल यूज़ नहीं है।
हमने बना लिया कि हम लोग तीन चार तरीके के डायलेक्ट्रिक मटेरियल को यूज़ कर लेंगे या इस तरह का ऑक्सिलरी ट्रांसफार्मर यूज़ करके हम लोग इलेक्ट्रिकल स्ट्रेस को यूनिफॉर्म बना लेंगे, बट ये सब का सब थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट है, प्रैक्टिकली रियल में ऐसा कुछ भी पॉसिबल नहीं होता है, ठीक है। तो प्रैक्टिकल पॉसिबल नहीं है, खाली एक थ्योरेटिकल हम इसको यूज़ कर सकते हैं, प्रैक्टिकली इसका कोई भी यूज़ नहीं है। चलिए थ्री आवर से ऊपर हो गए, बताइए कंटिन्यू करूँ या इसको फिर कल के लिए आगे पोस्टपोन कर दें, क्योंकि अभी तो बहुत आधी स्लाइड भी नहीं हुई, अभी तो केबल में भी बहुत सारा पार्ट रह गया, फिर उसके बाद वो भी है। केबल के अंदर कैपेसिटेंस वाला पार्ट है, मॉर्निंग में एनालॉग की क्लास है। चलिए तो फिर कल कंप्लीट कर देंगे ये वाला पोर्शन वो, और इसके बाद जो Transient वाला, और कल वाला फिर हम लोग फिर बाद में चेंज करते हैं, ठीक है। <clears throat> आज की क्लास में कोई डाउट हो तो, क्योंकि आपको मॉर्निंग में क्लास लेनी है आठ बजे, सुबह सोकर उठना भी है, तो फिर ठीक नहीं रहेगा आपके लिए। एक्स्ट्रा क्लास तो करनी ही पड़ेगी, उसमें तो कोई डाउट ही नहीं है, एक्स्ट्रा क्लास तो करनी ही पड़ेगी। आप तैयार हैं, बाकी लोग तैयार नहीं हो रहे, क्योंकि इसके बाद जो कैपेसिटेंस वाला पार्ट है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं चाह रहा था कि वो लाइव आप देखें, ज़्यादा बेटर है। ठीक है, कोई डाउट है आज वाले सेक्शन में? तो इसको हम लोग कल कंप्लीट करेंगे।
ये आपको याद रखना है, केबल के जो फॉर्मूला है ना, जी मैक्स वाला फॉर्मूला, ग्रेडिंग वाला फॉर्मूला, वोल्टेज निकालने वाला फॉर्मूला, ये एग्जाम में आता है, क्योंकि इसके ऊपर जो क्वेश्चन आते हैं या तो इंसुलेशन रेजिस्टेंस के ऊपर आता है, या कैपेसिटेंस के ऊपर आता है, या फिर ये ग्रेडिंग के ऊपर आता है, कैपेसिटेंस ग्रेडिंग और इंटरशीथ ग्रेडिंग के ऊपर, ठीक है। चलिए बच्चों फिर कल मिलते हैं, कल हम इसको, इसको कंप्लीट करेंगे, क्योंकि मॉर्निंग में आपको फिर सुबह भी क्लास करनी है, तो ठीक है अभी मैं आपको ब्रेक देता हूँ। मोर देन थ्री आवर्स हो चुके हैं, अगर मॉर्निंग में क्लास नहीं होती तो हम लोग थोड़ा आगे और कंटिन्यू कर सकते थे। Okay then, thank you everybody, कल मिलते हैं सेम टॉपिक के साथ में, केबल कंप्लीट करेंगे, Transient को कंप्लीट करेंगे, और अगर टाइम परमिट करेगा तो वोल्टेज कंट्रोल को भी कंप्लीट करेंगे। तब तक गुड नाइट एवरीवन।